Hello everyone, my name is Hitendra Chaudhary and I welcome to all of you to this session, जहां पे हम लोग करने वाले हैं 11th स्टैंडर्ड की Geography की NCERT का 7th चैप्टर, जिसका टाइटल है Landforms and their evolution। दोस्तों 6th चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस के बारे में, और जहां पे सबसे ज्यादा जो हमारा फोकस था वो किसके ऊपर था, वेदरिंग के ऊपर था। और वेदरिंग में हमने बहुत सारी चीजें पढ़ी। हम लोगों ने यहाँ पे मास मूवमेंट के बारे में पढ़ा, वेदरिंग के मतलब एज अ एक्सोजेनिक प्रोसेस जो है हमने वेदरिंग के बारे में पढ़ा, ट्रांसपोर्टेशन, इरोजन, डिपोजिशन, उन सब सारी चीजों के बारे में पढ़ा। लेकिन आज इस चैप्टर में हम लोग उससे एक स्टेप आगे जाने वाले हैं, जहां पे we will talk about the landforms and their evolution. देखिए एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बता देता हूं, इसमें एक टॉपिक ऐसा है जो आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से कुछ इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन जिस तरह के UPSC में आजकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं उतना नहीं इंपॉर्टेंट है, लेकिन स्टिल अगर आप ओवरऑल चैप्टर में से निकालो तो एक टॉपिक यहाँ पे मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो सकता है। बाकी के जो टॉपिक है, हालांकि UPSC में पिछले 8-10 सालों में यहाँ से क्वेश्चन पूछा नहीं गया है टू बी ऑनेस्ट, तो उस हिसाब से हम लोग नहीं कह सकते बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन UPSC में कोई भी चीज ये छोड़ के जाना कि यार ये इंपॉर्टेंट नहीं है, शायद इस बार नहीं आएगी, ये बहुत बड़ी मिस्टेक होती है। हाँ, आप ये कर सकते हो कि जहां पे ट्रेंड के अकॉर्डिंग पिछले सालों में ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं उस पर थोड़ा सा ज्यादा फोकस करें, और जहां से क्वेश्चन कम पूछे गए हैं या बिल्कुल भी नहीं पूछे गए उसको थोड़ा सा कम समय दो, वो हो सकता है। तो इस चैप्टर के लिए आपको मैं सजेशन देना चाहूंगा कि UPSC जब तैयारी करते हो, पहली बात इसको सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स के लिए फोकस करना है, मेंस के पर्सपेक्टिव से इस चैप्टर को आपने नहीं पढ़ना है। दूसरी बात, इस पे बहुत समय देने की भी आपको जरूरत नहीं है। प्रीलिम्स से हफ्ता 10 दिन पहले आप इसको पढ़ लोगे तो that would be sufficient for us. अब आप उसको चाहे NCERT से पढ़ लीजिए या फिर आपको उसको जीसी लियोंग से पढ़ लीजिए, वो आपकी मर्जी है, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा चीजें ओवरलैप ही करती हैं। अगर आप इस चैप्टर को NCERT से पढ़ रहे हो तो उसके बाद आपको जीसी लियोंग से पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप यहीं से उसको कवर करिए। और हमेशा की तरह मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे इससे पहले आपने NCERT की पीडीएफ अपने आप से पढ़ लिया होगा। हो सकता है कि वहां पे आपको बहुत सारी चीजों की क्लैरिटी ना हो, लेकिन वो क्लैरिटी हम लोग आज क्लास में कर लेंगे। तो बेस्ट अगर आपको आउटपुट लेना है इन क्लासेस से तो आप उसी तरीके से लेते हो, पहले आप उसको खुद से पढ़िए, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिए, और नोटबुक लेके साथ बैठना है सबने, है ना, ऐसे कोई सत्संग नहीं है ये, ठीक है। तो नोटबुक लेके बैठा करो, कुछ एक्स्ट्रा डिटेल अगर आपको नजर आती है तो वो डिटेलिंग आप जरूर कर लिया करें, ठीक है। चलिए, और मैं कोशिश करूंगा कि ये जो चैप्टर है इसको डायग्राम को, डायग्राम्स को थोड़ा ज्यादा सा इंक्लूड करूं मैं, और पिछले चैप्टर की तरह यहाँ पे भी, अ, इंटरप्रिटेशन पे, रिलैबोरेशन पे मैं काफी फोकस करूंगा। तो बहुत बार आपको देखने को मिलेगा कि मैं डायरेक्ट NCERT की ही लाइन पढ़ रहा हूँ, उसके बाद आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि, अ, इंपॉर्टेंट कम है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, लेकिन डिटेलिंग बहुत ज्यादा है। अ, लेकिन जस्ट बिकॉज हम लोग NCERT कर ही रहे हैं तो हम इसको एकदम ने अच्छे तरीके से कोशिश करेंगे कि हर, अ, पैराग्राफ को आपको एक प्रॉपर तरीके से, अ, कवर करवाया जाए। खैर, शुरुआत करते हैं।
तो now we need to talk about the now we need to talk about the landforms and their evolution. Evolution का मतलब दोस्तों क्या होता है? evolution का मतलब होता है, जैसे हम लोग किसकी बात करते हैं आजकल, वायरस की बात करते हैं ना, कोरोना वायरस की बात करते हैं। हम कहते हैं कि वायरस म्यूटेट हो गया है, हम कहते हैं कि वायरस जो है इवोल्व हो रहा है। इवोल्व मतलब उसका चेंज होना, उसकी करैक्टरिस्टिक्स चेंज होना, उसकी प्रॉपर्टीज चेंज होना। Over a period of time हर चीज इवोल्व होती है, इसी को तो कहते हैं evolution. डार्विन ने यही तो थ्योरी दी थी, थ्योरी ऑफ evolution. मतलब इंसान भी आज अगर यहाँ पे आए हैं, ये हमारा फाइनल स्टेज है, अगर डेफिनेटली ये फाइनल स्टेज नहीं है, फ्यूचर में और भी ज्यादा इवॉल्व होंगे हम लोग, लेकिन हम लोग देखो कहाँ से इवॉल्व होके आए थे। पूरी अर्थ के ऊपर जो लाइफ है वो कहाँ से स्टार्ट हुई थी? एक सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट हुई थी, और आज देख लो कितनी ज्यादा डाइवर्सिटी है। इसे कहते हैं evolution. मतलब over a long period of time किसी भी चीज की प्रॉपर्टी, कैरेक्टरिस्टिक्स को चेंज होने को evolution कहते हैं। इसी तरह से हमारी जो Landforms होती हैं ना, वो भी इवॉल्व होती हैं, ठीक है। आपके जो माउंटेन्स हैं, जो लेक्स हैं, जो रिवर्स हैं, प्लेटूज हैं, कॉन्टिनेंट्स हैं, फॉरेस्ट हैं, हर चीज आपकी इवॉल्व होती है। अगर आपको हिमालय यहाँ पे इस तरह से आज नजर आता है तो हमेशा हिमालय इतना ऊंचा नहीं था। अगर आप 20-30 मिलियन ईयर्स पहले जाओ तो हिमालय कितनी हाइट नहीं थी, और अगर आप 70-80 मिलियन ईयर्स पहले जाओ तो वहां पे हिमालय था ही नहीं, वहां पे टेथिस सी हुआ करता था। तो इसी तरह से आपके Landforms इवॉल्व होते हैं। हम भी तो इवॉल्व होते हैं ना। बचपन में जब हम पैदा हुए हम छोटे से थे, हमारा नेचर कुछ और था, फिर हम लोग थोड़े टीन एज में पहुंचे, फिर हम जवानी में पहुंचे, कुछ लोग बुढ़ापे में भी पहुंच जाते हैं, फिर बाद में फिर उनकी डेथ हो जाती है। ये हमारी जर्नी है दोस्तों। इसी तरह से आपकी Landforms की भी जर्नी होती है, आपकी रिवर्स की भी जर्नी होती है, हर चीज की आपकी एक जर्नी होती है। और देखिए, मतलब भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि कोई भी दुनिया इस, में कोई चीज आई है तो अजर अमर नहीं है ना, एक दिन उसका विनाश होना ही होना है। तो वो चीज इवॉल्व होती है, अपनी फाइनल स्टेज तक जाती है, मैच्योरिटी तक जाती है, सैचुरेशन तक जाती है, उसके बाद वो चीज डाई डाउन हो जाती है। ये तो संसार का नियम है और यह नियम हर चीज के ऊपर लागू होता है। इवन ये हमारी ओवरऑल अर्थ के ऊपर भी लागू होता है, है ना। अर्थ किस तरह से बनी, उसके बाद उसका evolution हुआ, उसके अंदर चेंजेस आए, आज अर्थ की ये फाइनल स्टेज है, फ्यूचर में अर्थ की स्टेज कुछ और हो जाएगी। एवरीथिंग इवॉल्व्स। हमारी पर्सनैलिटी भी इवॉल्व करती है। जब आप तैयारी करने आए थे यूपीएससी की, आपकी सोच कुछ और होगी। जब यूपीएससी की तैयारी करने आते हो तो आप इवॉल्व हो जाते हो, आपकी बहुत सारी चीज़ों का पता चल जाता है, आपका सोचने का तरीका बदल जाता है, लोगों से बिहेव करने का वे चेंज हो जाता है, because you evolve, your personality evolves. This is how our landforms also evolve. ठीक है, ज्ञान बहुत हो गया, अब बात करते हैं सीधा NCERT की। कहता है, शुरुआत से शुरू करते हैं, सभी अपनी NCERT अपने साथ ओपन कर लीजिए। कहता है इट इज ऑलरेडी नोन, मतलब ये हमें पहले से ही पता है, that erosion causes changes on the surface of the earth. कि इरोजन की वजह से हमारी अर्थ की सरफेस के ऊपर चेंजेस होते हैं, इसे हमें पहले ही पता है। फिर कहता है डिपोजिशन फॉलोज इरोजन।
इरोजन का मतलब क्या होता है? इरोजन में जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, जो मटेरियल एक जगह से दूसरी जगह पे जाता है, तो भैया कहीं तो डिपॉजिट होगा ना वो। एक रिवर्स जब अपने रास्ते से सेडिमेंट लेके आती है, पहाड़ों से सेडिमेंट लेके आती है as a result of erosion, तो उसको कहीं तो जाके डिपॉजिट करेगी ना, किसी लेक में डिपॉजिट करेगी, डेल्टा में डिपॉजिट करेगी। उस वही इसको बात बोल रहा है, कहता है and because of the deposition too changes occur. Deposition की वजह से भी चेंज होते हैं, इरोजन की वजह से भी चेंज होते हैं, क्योंकि ये दोनों प्रोसेस एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। इरोजन होगा तो डिपोजिशन होगा, और अगर कोई लैंडफॉर्म है तो इरोजन उसका होना ही होना है, राइट। तो ये चीज हम ऑलरेडी पहले कर चुके हैं। अब कहता है, अब हमारे सामने एक प्राइमरी क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन ये है कि जब हम लोग लैंडफॉर्म की बात करते हैं, लैंडफॉर्म एक्चुअली होता क्या है, व्हाट इज अ लैंडफॉर्म, ये बड़ा क्वेश्चन है। अब इसकी डेफिनेशन इसने देखिए बहुत सिंपल वर्ड में बताई गई है। कहता है स्मॉल टू मीडियम, मतलब छोटा और मीडियम साइज का ट्रैक्ट और पार्शियल ऑफ अर्थ सरफेस, मतलब जमीन का कोई भी टुकड़े की बात कर रहा है वो, मीडियम साइज और small size are called landform. ठीक है, स्मॉल और मीडियम ट्रैक्ट और area, region, parcel of the earth is called landform. लेकिन अब ये तो सब चलिए ठीक है, समझ में आ गया सर। अब हम एक दूसरी टर्म भी यूज करते हैं, वो टर्म कौन सी होती है, लैंडस्केप। अब ये लैंडस्केप क्या होता है, लैंडफॉर्म तो समझ में आ गया। देखिए लैंडस्केप जो होता है ना दोस्तों, ये बड़ा टुकड़ा होता है। लैंडफॉर्म छोटा और मीडियम होता है, लैंडस्केप बड़ा टुकड़ा होता है। एक लैंडस्केप के अंदर कई सारे लैंडफॉर्म्स आ सकते हैं और आते भी हैं। कहता है several related landforms together make up the landscapes. Large tract, देखिए लार्ज ट्रैक्ट की बात कर रहा है। Each landform has its own physical shape, size and material and is a result of the action of the certain geomorphic processes and the agents. कहता है हर लैंडफॉर्म की एक अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, उसका एक अपना नेचर होता है, और ये नेचर कौन डिसाइड करता है? ये नेचर डिसाइड किया जाता है जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस के द्वारा। और जियोमॉर्फिक प्रोसेस तो ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं। विंड की बात कर रहा है, एयर की बात कर रहा है, ग्लेशियर्स की बात कर रहा है, वेव्स की बात कर रहा है, अंडरग्राउंड वाटर की बात कर रहा है, यही तो सब होते हैं। तो ये लोग सब डिसाइड करते हैं कि आपकी लैंडफॉर्म का करेक्टर कैसा होगा। ठीक है, किस तरह से डिसाइड करते हैं देखिए, actions of the most of the geomorphic process and the agents are slow. ये हमें पहले से ही पता है कि ये बहुत स्लोली स्लोली प्रोसेस करते हैं। ऐसा नहीं होता कि हिमालय को जो है वो 10-20 साल में ही काट के बिल्कुल प्लेन कर देंगे, no, it will take millions of years. तो स्लो प्रोसेस होती है। Every landform has a beginning, जैसे हमारी बिगिनिंग हुई थी, हम भी पैदा हुए थे, इसी तरह से लैंडफॉर्म भी कहीं ना कहीं से उनकी शुरुआत होती है। जैसे जब आप किसी माउंटेन पीक की बात करते हो या मतलब किसी जैसे क्रस्ट की ही बात कर लीजिए, तो जैसे आपने आपको पता ही है कि क्रस्ट की शुरुआत कहाँ से होती है, कहाँ से क्रस्ट जो है ओरिजिनेट होती है, आपके जो मिड ओशियानिक रिज होते हैं, है ना, वहीं से तो शुरुआत हुई है। खैर, कहता है landform once formed may change in their shape, size and the nature slowly और fast due to the continuous action of the geomorphic process. एक बार जब ये लैंडफॉर्म पैदा हो जाते हैं तो उनके ऊपर लगातार चेंजेस होते रहते हैं because of the actions of the geomorphic process. जैसे हम लोग जब पैदा होते हैं तो हम भी चेंज होते हैं over a period of time due to our food habits, due to our culture, due to our society, due to our school, college, friends and all that, climate, हर चीज की वजह से हम भी चेंज होते हैं, इसीलिए लैंडफॉर्म्स भी चेंज होते हैं। ठीक है, कहता है due to the change in the climatic conditions and the vertical and the horizontal movement of the land mass, either the intensity of the process और the process themselves might change the leading to the new modification of the landforms. तो वो भी बार-बार वही बात कर रहा है, अ, मतलब जियोमॉर्फिक प्रोसेस की बात कर रहा है, है ना, एंडोजेनिक और एक्सोजेनिक। जो एक्सोजेनिक होती हैं वो तो हमने बता दिया आपके, जो, जो विंड वगैरह होती हैं ये सब एक्सोजेनिक हैं। इसी तरह से एंडोजेनिक एक्टिविटी होती है, जैसे आपकी जो टेक्टोनिक एक्टिविटीज होती हैं, अर्थक्वेक होता है, वोल्केनिक इरप्शंस होता है, वो सब हमारी एंडोजेनिक एक्टिविटीज होती है ना, तो वो उसको चेंज करती रहती हैं। तो कहता है एवोल्यूशन हेयर इंप्लाइज, इंप्लाई का मतलब होता है कि इसका मतलब ये है stages of the transformation of either part of the earth surface from one landform to another or the transformation of the individual from one landform. देखिए इसका क्या कहता है, मैं मतलब हर लाइन तो मैं नहीं पढ़ सकता, मुझे बहुत समय लग जाएगा। कहता है कि एक लैंडफॉर्म दूसरे लैंडफॉर्म में भी चेंज हो सकता है और एक लैंडफॉर्म की खुद की प्रॉपर्टी भी चेंज हो सकती है। ठीक है, क्या मतलब है इसका? कहता है कि जो बड़ा माउंटेन होता है वो माउंटेन किसी प्लेन में भी चेंज हो सकता है, तो from one landform to another landform. फिर कहता है कि एक लैंडफॉर्म खुद की शेप भी चेंज कर सकता है। Just take an example of Aravalli. Aravalli was once one of the highest fold mountain of the world, but now this is not the highest. लेकिन माउंटेन तो अभी भी है और फ्यूचर में ये प्लेन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो उसका मतलब यही था। तो कहता है इंसानों की तरह हर लैंडफॉर्म की भी एक स्टेज होती है, एक यूथ स्टेज होती है, मैच्योर स्टेज होती है और ओल्ड एज होती है। बुढ़ापा आता है तो बुढ़ापे जाके मर जाता है। ठीक है, उसके बारे में बात कर रहा है। कहता है geomorphology deals with the reconstruction of the history of the surface of the earth through a study of the forms and all that. तो जियोमॉर्फोलॉजी का मतलब क्या होता है? जियो का मतलब होता है अर्थ, है ना, और मॉर्फ का मतलब होता है चेंज। ठीक है, ये ऑलरेडी हम लोगों को पता है। तो साइंस का वो पार्ट या फिर Geography का पार्ट भी है वो, तो साइंस का वो पार्ट जो अर्थ की चेंजिंग पोजीशन को स्टडी करता है with the help of material, with the help of forces, उसे हम लोग जियोमॉर्फोलॉजी कहते हैं। ठीक है, इसके बारे में बेसिकली वो बात कर रहा है। कहता है अर्थ के सरफेस के ऊपर जो भी चेंजेस होते हैं ये ज्यादातर इरोजन की वजह से होते हैं, डिपोजिशन की वजह से भी होते हैं, लेकिन उतने ज्यादा नहीं जितने इरोजन की वजह से होते हैं, बिकॉज इरोजन बहुत प्राइमरी फोर्स है यार, है ना। वेदरिंग होना, इरोजन होना, मास मूवमेंट होना, इरोजन एक बहुत प्राइमरी फोर्स है। डिपोजिशन की वजह से भी होता है लेकिन उतना नहीं होता, ठीक है। तो ये रनिंग वाटर, ग्राउंड वाटर, ये सब हमें पता है कि इसकी वजह से चेंजेस होते हैं। तो बेसिकली, अ, NCERT में कई बार ऐसा होता है कि वो एक ही चीज को बार-बार घुमा फिरा के रिपीट करता रहता है, तो उसको करने का कोई ऐसा मतलब नहीं है। तो वेदरिंग के बारे में बात कर रहा है, मास मूवमेंट के बारे में बात कर रहा है, ये सारे के सारे आपके जियोमॉर्फिक एजेंट हैं जिसकी वजह से हमारी अर्थ जो है वो चेंज हो जाती है, ठीक है। और बहुत स्लो प्रोसेस होती है, इसलिए हम इसको, अ, इसको ऑब्जर्व करने में बहुत समय लगता है, तो इम्परसेप्टिबल होता है, मतलब इम्परसेप्टिबल का मतलब यही है कि जो चेंजेस होते हैं बहुत स्लो स्लो होते हैं, ठीक है, उसके बारे में बात कर रहा है। तो जब हम लोगों ने जियोमॉर्फिक प्रोसेस पढ़ा था उसमें हम लोगों ने यही पढ़ा था कि जो हमारी एंडोजेनिक फोर्सेस होते हैं, ठीक है, एंडोजेनिक फोर्सेस और एक्सोजेनिक फोर्सेस में डिफरेंस हम लोगों ने पढ़ा था कि जो एक्सोजेनिक फोर्सेस होते हैं वो डिस्ट्रक्टिव फोर्सेस होते हैं और जो एंडोजेनिक फोर्सेस होते हैं वो कंस्ट्रक्टिव फोर्सेस होते हैं, कंस्ट्रक्टिव प्रोसेस होती है बिकॉज उसकी वजह से हमारा क्रस्ट बनता है, ठीक है। इसी तरह से आपकी जो जियोमॉर्फिक प्रोसेस होती है, आपकी जो एक्सोजेनिक प्रोसेस होती है, यहाँ पे एक प्रोसेस होती है इरोजनल और एक होती है डिपोजिशनल। तो जो आपकी इरोजनल प्रोसेस होती है वो डिस्ट्रक्चरल होती है ना, वो डिस्ट्रक्शन करती है, तो इट इज डिस्ट्रक्शनल। इरोजन की वजह से क्योंकि आपका लैंडफॉर्म की हाइट कम होती है, लेकिन जो डिपोजिशनल फीचर होता है वो कंस्ट्रक्शनल फीचर होता है ना, बस ये थोड़ा सा आपने ध्यान रखना एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। और ये क्या करते हैं, ये हमारे लैंडफॉर्म के स्ट्रक्चर को चेंज करते हैं। अब कुछ बोलोगे सर आप स्ट्रक्चर वर्ड का बहुत यूज करते हो, क्या मतलब होता है एक्चुअली स्ट्रक्चर का, ठीक है। देखिए क्या होता है, स्ट्रक्चर का मतलब होता है fold, fault, joint, fracture, hardness, softness, permeability. Permeability मतलब समझ गए होंगे आप कि कोई, अ, जो सोइल होती है, जो रॉक होती है, उसमें से कितना पानी निकल सकता है बेसिकली ना, परमिएबिलिटी। इम्परमिएबिलिटी, वो कितनी सॉफ्ट हार्ड होती है, उसके अंदर से पानी नहीं पास कर सकता। वो सारी की सारी चीजें हमारे स्ट्रक्चर को बनाती हैं। तो हमारा जो जियोमॉर्फिक प्रोसेस होती हैं ये सब हमारे स्ट्रक्चर को चेंज करती हैं। उसके अलावा कुछ और भी प्रोसेस होती हैं, जैसे स्टेबिलिटी ऑफ सी लेवल, इसके ऊपर भी डिपेंड करता है स्ट्रक्चर। अगर सी लेवल, अ, ज्यादा हो जाएगा तो जो कोस्टल एरिया है वो सबमर्ज हो जाते हैं, तो वहां पे लैंडफॉर्म का स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है। उसी तरह से जो आपकी टेक्टोनिक स्टेबिलिटी होती है लैंड मास की, उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। एग्जांपल दूं आपको, जैसे हिमालय की हम लोग बात करते हैं, हिमालय जो है टेक्टोनिकली काफी एक्टिव होता है, इसलिए यहाँ पे लैंडफॉर्म्स काफी फास्ट चेंज होते हैं एज कंपेयर टू दैट जो हमारा इंडियन पेनिनसुला होता है वो काफी स्टेबल है, टेक्टोनिकली काफी स्टेबल है, इसलिए वहां पे लैंडफॉर्म्स, अ, हिमालय के कंपैरिजन में थोड़े से स्लो चेंज होते हैं। उसके अलावा क्लाइमेट भी काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस करता है, टेम्परेचर एंड ऑल दैट। वो तो हम लोगों ने वेदरिंग वाले चैप्टर में पढ़ ही लिया था कि कैसे टेम्परेचर जो है वो एक्सफोलिएट करता है, हमारी रॉक्स को तोड़ता है ना, वो सारी चीजें हम लोग वहां पे कर चुके हैं। खैर, तो उसके बारे में ही है। अब देखिए इस पूरे चैप्टर में हम लोग क्या करने वाले हैं, तो डेफिनेटली एक चीज तो हमें पता लग गया कि हम लोग Landforms और उसके evolution की बात करने वाले हैं। लेकिन कौन कौन से एजेंट के बारे में पढ़ेंगे, हम यहाँ पे पढ़ेंगे वाटर के बारे में, ठीक है, वाटर के बारे में पढ़ेंगे। हम इन लोग यहाँ पे विंड के बारे में भी पढ़ेंगे कि विंड कैसे Landforms को चेंज करती है। हम यहाँ पे जो कोस्टल एरिया में जो वेव्स होती हैं, वेव्स के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो ज्यादातर फोकस हमारा इन तीन एजेंट के ऊपर ही रहने वाला है, ठीक है। तो पहले बात करते हैं भैया वाटर की। वाटर कैसे हमारे Landforms को चेंज करता है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वाटर की जब आप बात करते हो तो अर्थ के ऊपर जो है 71% के आसपास जो है वो वाटर से ही तो कवर्ड है, और वाटर में आपका सब कुछ आ जाता है, ठीक है। वाटर में आपका ओशंस भी आ जाता है, सीज भी आ जाते हैं, आपके रिवर्स भी आ जाती हैं, अंडरग्राउंड वाटर भी आ जाता है, सब कुछ आ जाता है। इवन एटमॉस्फेयर के अंदर जो वाटर होता है उसको भी कह सकते हो, अगर आपको क्वांटिटी वाइज उसको मेजर करना है तो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रनिंग वाटर के बारे में बात कर रहा है। रनिंग वाटर का मतलब हम लोग यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रिवर्स के बारे में ही बात करेंगे कि जो रिवर्स होती हैं वो कैसे हमारे लैंडफॉर्म को चेंज करती हैं, रिवर्स की वजह से किस तरह हमारा लैंडफॉर्म इवॉल्व होता है, वो हम पहले सेक्शन में देखने वाले हैं, ठीक है। तो are you getting this point? चलिए थोड़ा कुछ दिखा देता हूं आपको आगे बढ़ने से पहले। देखिए कहाँ गया भैया, देखिए हमारी जो रिवर होती है ना दोस्तों, रिवर भी कुछ कुछ ना हमारे इंसानों के जैसी होती है। जैसे इंसानों की तीन स्टेज होती हैं, यंग स्टेज, मैच्योर स्टेज और ओल्ड स्टेज, उसी तरह से हमारे रिवर की भी अलग अलग स्टेज होती हैं। रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है, मतलब हम लोग वैसे तो रिवर किसी लेक से भी ओरिजिनेट हो सकती है, लेकिन हम यहाँ पे आ, अपनी इजीनेस के लिए मेजर करेंगे कि और आ, हमारी जो रिवर है वो किसी ग्लेशियर से ओरिजिनेट हो रही है, मतलब किसी पहाड़ी एरिया से ओरिजिनेट हो रही है। जैसे आप गंगा की बात कर सकते हो ना, टिपिकल एग्जांपल आप गंगा का ले सकते हो। तो गंगा जब हिमालय गंगोत्री से ओरिजिनेट होती है, जब अलकनंदा और भागीरथी जब देवप्रयाग में मिलती हैं तो उसके बाद इसको गंगा कहा जाता है। तो गंगा जब हरिद्वार में एंट्री करती है तो बेसिकली वो पहाड़ों से प्लेन में एंट्री करती है। उसके बाद गंगा जो है वो उत्तराखंड, आपका उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल से होते हुए वो बे ऑफ बंगाल में जाके ड्रेन हो जाती है, जहां पे वो डेल्टा बनाती है, है ना। उसे सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है, जो कि आपका गंगा और ब्रह्मपुत्रा की वजह से बनता है, वन ऑफ द लार्जेस्ट, मतलब the largest delta of the world. अब ये इसके हम लोग ना रिवर की जर्नी की बात करते हैं, because we are going to talk about the running water, तो रिवर का एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। तो बीच में थोड़ा सा आप डायग्राम देखते रहोगे, बीच में थोड़ा सा आपको मैं you know NCERT वाला कंटेंट भी कराता रहूंगा, तो वो सारी की सारी चीजें हैं।
देखते हैं क्या कहता है। यहाँ पे ना चीजें रिपीटेड हैं। एक बार ना इसने क्या किया NCERT ने, I know I don't know ये कैसा क्यों करते हैं, ये सीधा भी बता सकते हैं। एक बार इन्होंने ना पूरी चीज यहाँ पे समझाई, वही फिर पूरी चीज आगे भी समझाई, बिल्कुल सेम लैंग्वेज, नथिंग, कुछ भी चेंज नहीं है। तो इसने पहले एक समरी दिया, NCERT में क्या किया, पहले एक समरी दिया, समरी के बाद उसको एक्सप्लेन किया, ठीक है। तो क्योंकि हम लोग NCERT ही कर रहे हैं तो हम भी पहले ऐसे ही कर लेते हैं। तो ये किसके बारे में बात कर रहा है, ये बात कर रहा है यहाँ पे रनिंग वाटर के बारे में। अब कहता है रनिंग वाटर के बेसिकली दो कंपोनेंट हो सकते हैं, दो कंपोनेंट हो सकते हैं। देखिए, एक रनिंग वाटर का जो कंपोनेंट होता है वो होता है शीट। आप जब, जब बारिश होती है, अगर आप कभी खेत वेत में जाके देखना या किसी प्लेन एरिया में जाके देखना, जब बारिश होती है तो पूरे जो खेत होते हैं ना आपके, खेतों पे से पानी ऐसे बहता है, मतलब वहां पे पानी के बहने का कोई पर्टिकुलर चैनल नहीं होता है, कोई पर्टिकुलर रास्ता नहीं होता है कि इस रास्ते से पानी जाएगा, वो एकदम पूरा कई सौ कई सौ एकड़ का एक साथ ही बहता है। तो आपके जो खेत होते हैं, मान लीजिए कोई खेत है और इस तरह से आपका पूरा पानी बहता है, मतलब कोई चैनल फिक्स नहीं है, ठीक है, इसे कहते हैं शीट। लेकिन जब पानी किसी चैनल के थ्रू जाता है, मतलब पर्टिकुलर रास्ते से जाता है, इसे कहते हैं लीनियर फ्लो, ठीक है, क्योंकि वो एक रास्ते से जा रहा है। तो बेसिकली अब ये भी रनिंग वाटर है और ये भी रनिंग वाटर है, है तो दोनों रनिंग वाटर, लेकिन थोड़ा सा करेक्टर चेंज है। तो इसकी वजह से क्या होता है, शीट इरोजन होता है, जिसको हम लोगों ने इरोजन वाले चैप्टर में कर लिया था। तो ये बेसिकली रनिंग वाटर के दो करेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं, लेकिन जो हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे वो हम लोग सिर्फ लीनियर फ्लो के बारे में ही पढ़ेंगे, शीट इरोजन के बारे में हमें पढ़ने की जरूरत यहाँ पे है नहीं, ठीक है। तो उसके बारे में ही वो बात कर रहा है। आगे कहता है कि जब रिवर यंग होती है, जब वो पहाड़ों से निकलती है तो वो काफी फास्ट होती है, ठीक है। देखिए, मान लो आपने कि, मान लो आपने किसी चीज को तोड़ना है, तो उसके तोड़ने के दो तरीके हो सकते हैं। या तो उसके ऊपर कोई भारी चीज देके आप मारिए, वो टूट जाएगा, या फिर हल्की चीज भी मार सकते हो लेकिन उसकी स्पीड बहुत ज्यादा होनी चाहिए ताकि उसका इंपैक्ट ज्यादा आए, है ना। तो E is equal to M C square आपको पता ही है कि जितनी ज्यादा स्पीड होगी उतनी ज्यादा एनर्जी होती है। E is equal to M C square तो पता है ना आपको, ये तो आइंस्टाइन भैया बता गए थे हम लोगों को बहुत साल पहले, है ना। E is equal to M square, अरे मेरा पूरा कहाँ निकल के चला गया, हाँ ये रहा। हम्म, तो E is equal to M C square मतलब इसका सीधा सीधा सही है, ये हमारी एनर्जी होती है और ये हमारी स्पीड होती है, ये हमारा मास होता है। या तो उस चीज़ का मास, साइज, डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है तो उसके अंदर एनर्जी होती है, जितना ज़्यादा मास होगा उतनी ज़्यादा एनर्जी होगी, और जितना ज़्यादा स्पीड होगी उतनी ही ज़्यादा एनर्जी होगी, और जितनी ज़्यादा रिवर की एनर्जी होगी उतनी ही ज़्यादा वो इरोजन करेगी, उतनी पावरफुल होती है ना एनर्जी, मतलब पावरफुल। तो यंग स्टेज में क्या होता है दोस्तों, यंग स्टेज में आपकी रिवर बहुत फास्ट होती है, हिमालय की मैं बात कर रहा हूं। एक तो फास्ट होती है, क्यों क्यों फास्ट होती है? क्योंकि वहां का जो स्लोप होता है, जो ग्रेडियंट होता है, वो काफी स्टीप होता है, तो एकदम तीखे रास्ते से आपकी रिवर फ्लो करती है, जिसकी वजह से उसकी स्पीड ज्यादा होती है। स्पीड ज्यादा होगी तो इरोजन भी ज्यादा होगा, है ना, और इरोजन ज्यादा होगा, ठीक है, मतलब वो ज्यादा मटेरियल को कलेक्ट करेगी, ज्यादा सेडिमेंट्स को कलेक्ट करेगी। लेकिन जब रिवर थोड़ा सा आगे बढ़ती है और जेंटल स्लोप पे जाती है, मतलब जहां पे स्लोप जो है थोड़ा सा इस तरह से स्मूथ होता है, तो जब जब जेंटल स्लोप मतलब जैसे जब यूपी के अंदर एंट्री करती है, Bihar, Jharkhand and all that, उसकी मैं बात कर रहा हूं, तो उसकी वेलोसिटी कम हो जाती है। और वेलोसिटी कम होने का सीधा सीधा सा मतलब यह है कि हमारी रिवर की एनर्जी कम हो गई है, उसकी पावर कम हो गई है, इसी वजह से वो ज्यादा इरोजन नहीं करती है और क्या शुरू करती है, डिपोजिशन शुरू करती है। तो जब रिवर की स्पीड वेलोसिटी कम होती है तो डिपोजिशन होता है, जब रिवर की वेलोसिटी ज्यादा होती है तो इरोजन होता है, ठीक है। लेकिन टर्म्स एंड कंडीशंस हैं यहां पे, इसका मतलब ये कतई नहीं कि सर हायर स्लोप्स के ऊपर डिपोजिशन होता ही नहीं, होता है। पहाड़ी रीजन में भी गंगा रिवर डिपोजिशन करती है, लेकिन वहां पे डिपोजिशन का रेट इरोजन के कंपैरिजन में काफी कम होता है। लेकिन अब जब जेंटल स्लोप की बात करते हो, जेंटल स्लोप में क्या इरोजन नहीं होता है? डेफिनेटली होता है, लेकिन जेंटल स्लोप्स पे इरोजन की रेट डेपोजिशन से कम होती है। होते दोनों साइमल्टेनियसली, ऐसा नहीं होता कि एक बार इरोजन होगा अगली बार डिपोजिशन होगा, नहीं, सब चीजें साइमल्टेनियसली ही काम करती हैं, ठीक है। उसके बारे में ये बात कर रहा है। तो कहता है कि जब रिवर यंग होती है तो वो डाउनवर्ड कटिंग करती है, ठीक है। डाउनवर्ड कटिंग को समझ रहे हो आप, मतलब जैसे मान लो कि ये सरफेस है और यहाँ पे रिवर फ्लो करती है तो वो इस तरह से डाउनवर्ड कटिंग करती है, ठीक है, डाउनवर्ड कटिंग करती है, नीचे की तरफ कटिंग करती है। लेकिन जब रिवर जेंटल स्लोप के ऊपर जाती है तो वो लेटरल इरोजन करती है, लेटरल मतलब हॉरिजॉन्टल। तो धीरे धीरे जैसे ही वो इस तरह से, तो इसे आप डाउनवर्ड मूवमेंट कह सकते हो इरोजन, और इसे आप लेटरल इरोजन कह सकते हो। तो धीरे धीरे जैसे जैसे रिवर की स्पीड कम होने लगती है तो उसका डाउनवर्ड इरोजन कम होने लगता है और लेटरल इरोजन मतलब हॉरिजॉन्टल इरोजन ज्यादा होने लगता है। तो धीरे धीरे आप इस तरह से देखोगे कि उसका साइज इंक्रीज होने लगता है, उसकी विड्थ इंक्रीज होने लगती है ना, और वो इस तरह से वो वैली के अंदर फ्लो करती है। तो इसके बारे में ही उसने यहाँ पे छोटी सी बात बता रखी है। आगे भी आएगा ये पूरे का पूरा इशू रिपीटेड में, तब उसको देखेंगे। कहता है overland flow causes sheet erosion. Sheet erosion के बारे में हम लोगों ने पहले कर लिया, जब लैंड के ऊपर इरोजन होता है तो, ठीक है। और उसके बाद जो रिवर जो है वो नैरो नैरो पाथ में से फ्लो करती है, नैरो के बाद वो पाथ वाइड हो जाता है जैसे जैसे वो जेंटल, देखिए यहाँ पे हमने दिखाया ना ये वाला, तो इसके बारे में ही ये पूरी बात कर रहा है। तो छोटी छोटी चीजें हैं। तो कहता है शुरुआत में जब बारिश होती है या फिर हमारा जो ग्लेशियर है वो मेल्ट होता है तो वो छोटी छोटी नालियां बनाता है, एकदम छोटी छोटी नालियां, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, रिल्स कहते हैं। जैसे जैसे पानी की मात्रा बढ़ने लगती है तो वो जो रील्स होती हैं वो थोड़ी सी ब्रॉड होने लगती हैं, जिसे हम लोग कहते हैं गली, है ना। गली तो सबको पता होगा। और जैसे जैसे गली थोड़ी सी और ज्यादा उसके अंदर पानी आता है तो उसे कहते हैं स्ट्रीम। और कई सारी जब स्ट्रीम मिल जाती हैं तो वो क्या बनाती हैं, वो बनाती हैं ट्रिब्यूटरीज। और जब कई सारी ट्रिब्यूटरी आपस में मिल जाती हैं तो बनाती हैं रिवर, है ना। इस तरह से पूरा खेल चलता है। तो और वो कहाँ से फ्लो करती हैं, वैली के अंदर से फ्लो करती हैं। मेरे पास डायग्राम था शायद एक, आपको मैं दिखा देता हूँ। हम्म, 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 हम्म। ये रहा, ठीक है। देखिए तो ये हमारी छोटी छोटी ना इस तरह से, ये देखो यहाँ पे बिल्कुल छोटा छोटा, एकदम बिल्कुल छोटी छोटी नालियां टाइप की होती हैं, एकदम जैसे गांव में छोटी मोटी नालियां होती हैं। फिर ये हो जाती है थोड़ी सी चौड़ी, ऐसे गली का टाइप की हो जाती हैं। लेकिन जैसे जैसे पानी की मात्रा बढ़ने लगती है तो फिर ये स्ट्रीम का रूप धारण कर लेती हैं। Stream is nothing but a small river, ठीक है। इस तरह से आप इसको कह सकते हो। फिर बाद में जो है वो स्ट्रीम जब दो तीन चार स्ट्रीम आपस में मिल जाती हैं तो वो एक ट्रिब्यूटरी बनाती हैं, और जब कई सारी ट्रिब्यूटरी आपस में मिल जाती हैं तो एक बड़ी रिवर बनाती हैं जो हमारी मेन रिवर होती है, है ना। इस तरह से पूरा खेल चलता है। तो उसके बारे में ये इसने यहाँ पे पूरा बात किया है, ठीक है। तो वही वैली और डाउन कटिंग वगैरह के बारे में बात कर रहा है। तो कहता है कि जब रिवर आपकी यंग स्टेज में होती है तो वहाँ पे आपको वाटरफॉल भी देखने को मिलते हैं। वाटरफॉल तो यू वेरी वेल नो ना, जो झरने होते हैं पहाड़ी में। अगर आप कभी हिमालय, उत्तराखंड या नॉर्थ ईस्ट में जाते हो तो वहाँ पे आपको वाटरफॉल वगैरह देखने को मिलते हैं, ठीक है। लेकिन जब वो लोअर स्टेज में आती है तो लेटर इरोजन होता है, वो चीज़ मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो ये सारी सारी चीज़ें हैं, ठीक है। आ, कहता है कि जैसे जैसे जो रिवर जो है वो जेंटल होने लगती है, जैसे आप यहाँ पे उत्तर प्रदेश की बात करते हो तो वो पूरा प्लेन हो जाता है, है ना, प्लेन प्लेन एरिया हो जाता है। तो यूपी और झारखंड का आप देखोगे पूरा प्लेन एरिया है, बिल्कुल भी वहाँ पे पहाड़ी वहाड़ी बहुत कम देखने को मिलेंगी आपको, मतलब जितने हिमालय में आपको देखने को मिलेगी। लेकिन बीच बीच में उस प्लेन एरिया में कहीं कहीं बीच बीच में आपको थोड़ा सा एक उठा हुआ लैंडफॉर्म देखने को मिलता है, जिसे आप लोग कहते हो मोनेडनॉक्स, ठीक है। याद रहेगा ये ना, मोनेडनॉक्स, इसका नाम आपको दिखा देता हूँ। देखिए मेरे पास डायग्राम सारे हैं, बस कई बार थोड़ा सा फाइंड आउट करने में कॉम्प्लेक्सिटी हो जाती है। देखिए ये पूरे का पूरा प्लेन एरिया है, मतलब ये पूरा लो लैंड है, ठीक है। लो लैंड मतलब ये है कि जब यहाँ पे रिवर फ्लो करती है तो बहुत ही कम स्पीड में फ्लो करती है, और डाउनवर्ड इरोजन बिल्कुल ना के बराबर होता है, ज्यादातर इरोजन लेटरल होता है, मतलब हॉरिजॉन्टल होता है। लेकिन बीच बीच में कई जगह आपको इस तरह की छोटे मोटे यू नो पठार से टाइप का देखने को मिलता है, जिसे आप लोग मोनेडलॉक्स कहते हो, ठीक है। उसके बारे में ये पूरा बात कर रहा है। लेकिन जैसे जैसे रिवर आगे बढ़ने लगती है आपको पेनी प्लेन देखने को मिलते हैं। पेनी प्लेन का मतलब पूरा प्लेन एरिया ही होता है, इसमें तो कुछ ज़्यादा है नहीं। पेनी प्लेन का मतलब ये होता है कि जो आपका सी लेवल होता है उससे बहुत ही कम इसकी you know altitude होता है, that is called peneplain.
चलिए अब बात करते हैं हमारी रिवर की जर्नी की बात करते हैं, ठीक है। रिवर की करते हैं शुरुआत। तो दोस्तों रिवर जहां से पैदा होती है, मतलब किसी ग्लेशियर से या किसी लेक से या फिर you know रेनफॉल से भी हो सकता है ना, ये रेनफॉल से भी जो है रिवर हमारी बन सकती है। खैर जैसे भी हो उसकी बात नहीं करते हैं, बात करते हैं कि रिवर के यूथ स्टेज की बात करते हैं कि जब रिवर एकदम यंग होती है तो वहां पे आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। देखिए इसके अंदर जो है थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में बताया गया है, मैं थोड़ा सा आपको you know थोड़ा सा डिटेलिंग में यहाँ पे लेके जाऊंगा, तो उसी डायग्राम को मैं दोबारा से रेफर करूंगा जो भी थोड़ी देर पहले किया था। देखिए तो ये हमारी स्टेज होती हैं, एक हमारी ये जो होती है ना दोस्तों यहाँ पे, ये है हमारा यूथ स्टेज, ठीक है। ये जो मिडल है ये आपका आ जाता है मैच्योर स्टेज, और जो लास्ट वाला है इसको आप कह सकते हो ओल्ड, ओल्ड स्टेज, ठीक है। तो रिवर की ये तीन स्टेज होती हैं। यूथ स्टेज का मतलब यह है कि यूथ स्टेज में आपकी जो रिवर है वो पहाड़ों के अंदर से फ्लो करती है, मैच्योर स्टेज में वो मिडल एरिया से फ्लो करती है, और फिर ओल्डर स्टेज में मतलब वो डेल्टा वाले रीजन की वहां की बात कर रहा है जो बिल्कुल ही प्लेन होता है, पैनी प्लेन की बात कर रहा है। तो जब रिवर हायर you know flow करती है, हायर you know जो आपके लैंड Landforms होते हैं, मतलब पहाड़ियां वगैरह की बात कर रहा है वो, वहां से जब फ्लो करती है तो वहां पे आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। देखिए कई चीजें हमें वहां पे देखने को मिलेंगी। पहली बात तो वहां पे जो रिवर की जो स्पीड है, एक्सेलरेशन मतलब वेलोसिटी है, वो बहुत ज्यादा होती है। उसकी वजह से इरोजन कौन सा होगा, डाउनवर्ड इरोजन होता है, ठीक है, नीचे की तरफ इरोजन होता है, मतलब इस तरह से इरोजन होता है। तो यहाँ पे क्या जी रिवर फ्लो करती है, ठीक है, आप यहाँ पे भी देख सकते हो कि पहाड़ों में जो रिवर आपकी फ्लो कर रही है वो इस तरह से यहाँ पे डाउनवर्ड इरोजन करती है, ठीक है। ये समझ गए आप। तो दो चीजें आपको ये समझने की जरूरत है। दूसरी बात, क्योंकि वहां पे वर्टिकल इरोजन होता है, वर्टिकल इरोजन होता है, डाउनवर्ड इरोजन होता है, तो जिसकी वजह से वहां पे वैलीज आपको देखने को मिलती हैं। और ये वैलीज कई तरह की हो सकती हैं, आई शेप वैली होती है, वी शेप वैली होती है, यू शेप वैली भी होती है, ठीक है। इसका मतलब यह है कि वहां पे आपको ये जो मैं वैलीज की बात कर रहा हूं ना, तो you can say gorge वहां पे आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, कैनियन्स आपको वहां पे देखने को मिल सकते हैं। इन सारी चीजों के बारे में वो बात कर रहा है। तो ये फीचर्स जो है, वाटरफॉल आपको देखने को मिलेंगे, है ना, यूथ स्टेज में पहाड़ों में अगर आप जाओगे तो आपको वाटरफॉल भी देखने को मिलते हैं। तो ये सारी की सारी चीजें आपको वहां पे देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पे इरोजन डोमिनेट करता है, डिपोजिशन उतना डोमिनेट नहीं करता है, ये आपको थोड़ा देखने की जरूरत है। एक दो फीचर और हैं, वो भी यहाँ पे आएंगे तो वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो यंग स्टेज में वी शेप वैली की बात कर रहा है, ठीक है, और कहता है no flood plains, flood plains नहीं होते, अगर होते भी हैं तो बहुत नैरो फ्लड प्लेन होते हैं। अब यहां पे जो है यूपीएससी ट्रिकी क्वेश्चन पूछता है, इसी तरह की स्टेटमेंट से यूपीएससी आपको कंफ्यूज करता है। यूपीएससी कहता है which of the following statements are true about the you youth और young stage of the river. तो वो कहेगा कि in youth stage, in young stage flood plains do not exist. ये स्टेटमेंट आपसे पूछेगा और ज्यादातर बच्चे यही लिखेंगे यार कि पहाड़ों में कहां से फ्लड प्लेन आ गए। लेकिन NCERT क्या कहती है? NCERT कहती है कि फ्लड प्लेन होते तो हैं लेकिन कम होते हैं और नैरो होते हैं। इसका मतलब ये कभी मत समझिए कि यूथ स्टेज में फ्लड प्लेन नहीं होते, ठीक है। वहां पे आपको लेक्स भी देखने को मिलेंगी, स्वॉम्प्स भी देखने को मिलेगा, इवन आपको वहां पे मिएंडर्स भी देखने को मिलते हैं। तो पहाड़ी एरिया में भैया मिएंडरिंग भी होती है। मिएंडरिंग का मतलब ये होता है कि जब आपकी रिवर जो है वो इस तरह से चलती है रादर देन स्ट्रेट लाइन, तो रिवर कभी स्ट्रेट लाइन में नहीं चलती, इस तरह से घुमाव करके चलती है। तो यूथ स्टेज में मिएंडर भी मिल सकते हैं, चांसेस काफी कम होते हैं बट हो सकते हैं, ठीक है। ये आपको थोड़ा दिखाऊंगा मैं आगे आपको एक डायग्राम से कि किस तरह से, चलो मान लो देख सकते हो, देखो ये है ना, ये क्या है, ये मिएंडर ही तो है, है ना। तो वहां पे भी आपको मिएंडर देखने को मिल सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो ये भी स्टेटमेंट आपको यहाँ पे एकदम स्टार लगा लेना इस स्टेटमेंट के ऊपर। उसके अलावा वाटरफॉल्स आपको देखने को मिलते हैं, रैपिड्स आपको देखने को मिलते हैं ना, ठीक है। तो you know you very well know कि वाटरफॉल क्या होता है, रैपिड भी वही होता है। अगर आप देखिए इस तरह से होता है कुछ, तो यहाँ से जो है इस तरह से पानी जो है वो फ्लो करता है, इन्हें आप रैपिड्स कहते हो। अगर कभी आप ऋषिकेश वगैरह गए हो तो वहाँ पे यू नो अगर गंगा वंगा में जो है आप जा सकते हो, तो वहाँ पे आप वो बोटिंग वगैरह कर सकते हो, वहाँ पे आपको रैपिड देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए फिर ये बात करता है किसके बारे में, मैच्योर स्टेज के बारे में बात करता है। और ठीक है, मैच्योर स्टेज के बारे में बात करता है। तो मैच्योर स्टेज मतलब वो बीच वाली स्टेज आती है। तो कहता है कि the valleys are still V shape but deep. Mature stage के अंदर भी आपकी वैलीज होती हैं और डीप होती हैं। यूथ स्टेज में जो वैलीज होती हैं वो ज्यादा डीप नहीं होती, लेकिन मैच्योर स्टेज में काफी डीप चली जाती हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा कहता है कि यहाँ के जो फ्लड प्लेन्स होते हैं यूथ स्टेज में वो कंपैरेटिवली वाइड होते हैं, ज्यादा चौड़े होते हैं as compare to youth stage, ठीक है। उसके बाद कहते हैं कि भैया यहाँ मिएंडर भी मिलते हैं, लेकिन वो मिएंडर जो है वैलीज के बीच में ही रहते हैं, वैली से बाहर नहीं जाते हैं। वाटरफॉल्स भी आपको देखने को मिलते हैं और रैपिड्स जो है वो देखने को मिल सकते हैं, चांस काफी कम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पूरी तरह से एब्सेंट होते हैं। हालांकि इसने लिखा है waterfalls and the rapids disappear, लेकिन इसका कहने का मतलब ये है, कॉन्टेक्स्ट ये है कि कहीं कहीं कुछ ना कुछ एक्सेप्शंस तो आपको मिल ही सकती हैं। एक्सेप्शन तो हर जगह ही होती हैं, तो यहाँ पे भी है। फिर बात करता है ओल्ड स्टेज के बारे में, तो कहता है ओल्ड स्टेज में जो है small, smaller tributaries during old stage are few with the gentle gradients, है ना। तो जेंटल ग्रेडियंट होता है, स्लोप बहुत ज्यादा नहीं होता है, तो उसके बारे में ये बात कर रहा है, ठीक है।
तो जेंटल स्टेज होती है। अब ये कहता है कि ओल्ड स्टेज में आपको और क्या देखने को मिलता है? ओल्ड स्टेज में आपको नेचुरल लेवीज देखने को मिलती हैं। लेवीज क्या होता है मैं थोड़ा सा आगे आपको बताऊंगा। ऑक्सबो लेक आपको देखने को मिलती है and you find also some other areas as well like very peneplain. अब इसके बारे में एक एक फीचर के बारे में आपको मैं you know थोड़ी देर में बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पे जो इरोजनल लैंडफॉर्म पढ़ेंगे तब इसके बारे में पढ़ेंगे। सो, ये थोड़ा सा briefly now we have seen कि हमारी जो रिवर का जो जर्नी होती है वो कैसी होती है। तो हमारी रिवर की तीन स्टेजेस होती हैं। One is the youth stage, then mature stage and then the old stage. और इसके लिए हमें थोड़े थोड़े इनके फीचर्स के बारे में भी पता होना चाहिए। Now let's talk about the evolve, है ना, evolution कैसे होता है। evolution का मतलब है वहां पे कौन कौन से फीचर्स पाए जाते हैं जो कि हमारे रनिंग वाटर की वजह से चेंज हो जाते हैं। Now let's talk about these features. पहले हम लोग करेंगे इरोजनल फीचर्स के बारे में जो इरोजन की वजह से पैदा हुए हैं, ठीक है। तो इरोजनल फीचर में जो सबसे पहला फीचर होता है दोस्तों वो होता है वैली। वैली आपको बताने की मुझे जरूरत नहीं है, you very well know कि वैली क्या होता है, ठीक है। वैली एक रिवर का नैरो एक एक जो है बड़ी जो माउंटेन्स के बीच में एक लोलैंड होती है, ठीक है, दो जो दोनों तरफ से हायर माउंटेन से कवर्ड होती है, that is your valley, ठीक है। वैली की फोटो देखती आप पहचान जाते हो कि वैली किस तरह से होती है, ठीक है। अब वैली जो है आपको ऐसे तो कोई बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देखिए ये देख सकते हो आप यहाँ पे, ये भी एक वैली है ना, इस वैली के अंदर से आपकी जो है रिवर वो फ्लो कर रही है, तो this is your valley, है ना। तो यहाँ पे आपकी जो है रिवर फ्लो करती है और ये साइड में जो है आपके माउंटेन्स होती हैं, this is your valley. Now अब ये कहता है, कह वही जो पहले हम लोगों ने बात बताया था कि पहले जो आपकी रिवर्स होती है वो छोटी छोटी रील्स होती हैं, रील के बाद वो गली बनती हैं, गली के बाद वो जो है वो स्ट्रीम बनती हैं, स्ट्रीम के बाद ट्रिब्यूटरीज बनती हैं, ट्रिब्यूटरीज के बाद जो है रिवर्स बनती हैं और वैली के अंदर से फ्लो करता है। तो कहता है कि वैली जो है आपकी वी शेप भी हो सकती है, गोर्ज और कैनियन। देखिए गोर्ज और कैनियन में क्या फर्क होता है, ये जो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है ना, ये होता है आपका गोर्ज। गोर्ज जो है वो काफी डीप होता है और गोर्ज के चारों तरफ ऑलमोस्ट वर्टिकल वॉल्स होती हैं, ठीक है, और यहाँ बीच में से जो है आपकी रिवर फ्लो करती है, this is your gorge, ठीक है। डीप होता है, इसे कई लोग आई शेप वैली भी कहते हैं, आप इसे आई शेप वैली भी कह सकते हो, ठीक है। पहले वैली आपकी वी शेप होती है इस तरह से, जब इरोजन की वजह से कंटिन्यूसली इसकी जो लाइक जो डाउनवर्ड इरोजन होता है वो कम होने लगता है और धीरे धीरे हॉरिजॉन्टल इरोजन होना शुरू होता है, तो इस इस वैली की शेप जो है वो आई शेप वैली हो जाती है, जिसे हम लोग गोर्ज कहते हैं।
ठीक है, गोर्ज, अब ऐसा तो नहीं है कि एक बार गोर्ज बन जाएगा तो आपका इरोजन खत्म हो जाएगा, वो तो गोर्ज बनने के बाद भी होता रहता है। तो उसके बाद आपका जो अगला स्टेज आता है वो आता है कैनियन। ठीक है, ये होता है आपका कैनियन। कैनियन जो है इस तरह से स्टेप वाइज होता है। तो यहाँ पे आपकी रिवर फ्लो करती है। तो जब आपकी ऑलरेडी जो गोर्ज होता है, गोर्ज के अंदर जब फर्दर इरोजन होता है तो this is called your canyon. ठीक है, इतना फर्क होता है, बस थोड़ा सा आपको यही जानना है कि जो कैनियन होता है, कैनियन जो है वो बॉटम में, अब ये पूरा कैनियन है, कैनियन जो है बॉटम में नैरो होता है लेकिन टॉप के ऊपर जो है वाइड होता है, लेकिन जो आपकी गोर्ज होता है वो ऑलमोस्ट बॉटम से लेके टॉप तक इक्वल ही उसकी विड्थ होती है। तो ये थोड़ा सा इसके अंदर फर्क होता है, थोड़ा ये आपको जान लेना यहाँ पे चाहिए। कहता है canyons commonly form in horizontal bedded sedimentary rocks and the gorge form in the hard rocks. ठीक है, ये पॉइंट आपने यहाँ पे अलग से याद कर लेना है कि जो हॉरिजॉन्टली जो बेडेड सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं वहां पे आपको जनरली कैनियन देखने को मिलते हैं, और जहां पे हार्ड रॉक्स होती हैं वहां पे आपको गोर्ज देखने को मिलते हैं। ठीक है, ये पॉइंट आपने यहाँ पे याद कर लेना है। तो पहला इरोजनल फीचर तो हो गया आपकी valleys. Now let's talk about the another erosional feature which is your potholes and your plunge pools. अगर आपने कभी पहाड़ों में किसी रिवर के उस पे गए हों, घाट वाट पे गए हों, तो इस तरह के आपको कुछ you know गड्ढे से देखने को मिलते हैं। ये देखिए, है ना, गड्ढे देखने को मिलते हैं। ये कोई ऐसी कोई आसमानी चीज नहीं है कि आपको पता नहीं है, ठीक है, सबको पता है, सबने देखा हुआ है। ये इन्हें कहते हैं पोर्ट होल्स। होता क्या है, अब ये शुरू में ऐसे तो नहीं थे, पहले तो ये जो रॉक थी एकदम पूरा स्मूथ रही होगी, धीरे धीरे क्या होता है यहाँ पे कुछ जो अब जो हमारी रिवर्स होती है उसके अंदर क्या होता है, रिवर्स के अंदर आपके सैंड पार्टिकल होते हैं, रॉक्स होती हैं, पेबल्स होते हैं, ग्रेवल्स होते हैं, वो आपके जो रिवर का जो बॉटम होता है, जो फ्लोर होता है, उसको कंटिन्यूसली हिट करता रहता है। और उसको हिट करने की वजह से, जैसे मान लो ये हमारा रिवर बॉटम था और ये यहाँ पे जो है आपके लगातार जो है ग्रेवल्स और वो सब आते रहते हैं, तो ये कहीं पे हिट करते रहते हैं। तो लगातार इसमें जब हिट करते रहते हैं तो यहाँ पे आपको ऐसे पोर्ट होल्स गड्ढे से बन जाते हैं। ठीक है, इनके अंदर जो है कंकड़ वंकड़ जमा हो जाते हैं, और क्योंकि ऊपर से पानी लगातार फ्लो करता रहता है तो वो इसके अंदर रोलिंग होती रहती है, तो रोलिंग की वजह से वो इरोजन फर्दर होता रहता है, और इसकी वजह से धीरे धीरे ये जो आपके जो है गड्ढे जो है बड़े होते चले जाते हैं। So these are called your pot holes. ठीक है, तो उसके बारे में बात कर रहा है, वही pebbles, gravels and all that. तो इसको आप पढ़ोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। फुट ऑफ द वाटरफॉल जो है आपको मिलता है बड़ा पोर्ट होल। देखिए ये थोड़ा सा अलग है। तो प्लंज पूल क्या होता है, पोर्ट होल समझ में आ गया। Let's talk about the plunge pool. Plunge का मतलब दोस्तों है दोस्तों डुबकी मारना। अगर आप हिंदी अनुवाद समझोगे प्लंज का, तो प्लंज का मतलब होता है कि कोई जहां पे डुबकी मारते हो आप, एक वो यू नो पानी इकट्ठा होता है जहां पे। तो जैसे यहाँ पे ऊपर ये जो है आपका वाटरफॉल है, तो रिवर यहाँ से आ रही है आराम से, और यहाँ पे वाटरफॉल होता है।
अब, अब रिवर के अंदर क्या है, रिवर के अंदर आपको पत्थर तो देखने को मिलेंगे ना, छोटे बड़े पत्थर, सैंड वगैरह सब देखने को मिलता है। तो ये जब नीचे वाटर के साथ आते हैं तो यहाँ पे स्ट्राइक करते हैं, है ना, और इसके अंदर काफी फोर्स होता है। इवन जो रिवर का वाटर होता है, खुद वाटर के अंदर भी काफी फोर्स होता है, है ना, जिसकी वजह से यहाँ पे नीचे एक गड्ढा सा बन जाता है। वो लगातार फोर्स होता रहेगा भैया सालों, हजारों, करोड़ों सालों तक, तो डेफिनेटली होगा ही। तो ये जो गड्ढा होता है ना, यहाँ पे बाद में जो है पानी और ये कंकड़ वंकड़ इकट्ठे हो जाते हैं। This is called your plunge pool, ठीक है। और इसमें कुछ ज्यादा है नहीं करने लायक, तो यही है आपका प्लंज पूल, आप इसको क्लियरली देख सकते हो। फिर अगला जो हमारा इरोजनल जो फीचर आता है, ठीक है, वो आपका इरोजनल फीचर होता है जिसे कहते हैं इंसाइज्ड और एंट्रेंच्ड मिएंडर्स। देखिए, ज्यादातर जो स्टूडेंट हैं या ज्यादातर जो लोग हैं, जब उनको मिएंडर के बारे में बात करते हैं तो जनरली एक ऐसा परसेप्शन है, लोग ये कहते हैं कि जो मिएंडर है ना वो सिर्फ और सिर्फ आपको प्लेन एरिया में देखने को मिलता है, लो लैंड्स पे देखने को मिलता है, लेकिन ऐसा नहीं है। मिएंडर आपको हार्ड रॉक्स में भी देखने को मिलता है, हार्ड रॉक्स में भी देखने को मिलता है, लेकिन वहां पे उसको हम लोग नॉर्मल मिएंडर नहीं कहते, वहां पे हम उसको इंसाइज्ड या फिर एंट्रेंच्ड मिएंडर कहते हैं। ट्रेंच तो आपको पता ही है ना, तो एक ट्रेंच वहां पे भी बनती है। देखिए अभी तो दिखाया था आपको थोड़ी देर पहले, तो ये जो आपके सामने है, ये देखिए ये क्या है, ये एक मिएंडर है, ठीक है। और यहाँ पे ये रिवर क्या, देखिए गोर्ज बना रखा है ना इसने, गोर्ज कैनियन कुछ भी कह लीजिए आप। और ये कहाँ पे है, ये हार्ड रॉक्स के अंदर बना हुआ है, और ये सेडिमेंट्री रॉक्स नहीं है, ये हार्ड रॉक्स हैं। तो इस तरह का मिएंडर जब हार्ड रॉक्स के ऊपर बनता है, हायर एलिवेशंस के ऊपर बनता है, इसे हम लोग एंट्रेंच्ड मिएंडर कहते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको ये समझना पड़ेगा यहाँ पे। तो कहता है जो स्ट्रीम्स होती हैं, जो रिवर्स होती हैं, that flow rapidly over the steep gradient. Steep gradient होने की वजह से वो बॉटम जो है इरोजन लगातार होता रहता है। बाद में जो है वो लेटर इरोजन भी होना शुरू हो जाता है, लेकिन कंपैरेटिवली लेटर इरोजन काफी कम होता है। तो धीरे धीरे क्या होता है, आपको मिएंडरिंग वहां पे नजर आने लगती है over a period of time. भैया रिवर में देखिए सीधी सी बात है, आप एक चीज समझिए कि जैसे मान लो गंगा रिवर है, अब गंगा रिवर जो है वो हिमालय को पार करके निकलती है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि गंगा रिवर हिमालय से पहले ही यहाँ पे एग्जिस्ट करती थी। अब हिमालय जब धीरे धीरे इंक्रीज होने लगा तो हिमालय की जो रेट ऑफ इंक्रीज था वो काफी कम था, लेकिन उसके कंपैरिजन में हमारी जो रिवर की वेलोसिटी थी वो काफी ज्यादा थी। तो साइड से धीरे धीरे हिमालय इंक्रीज होने लगा, लेकिन नदी ने अपना रास्ता चेंज नहीं किया। तो नदी जो रिवर जो बह रही थी उसने लगातार हिमालय का इरोजन करना शुरू किया और आज आपको जो है गोर्ज नजर आते हैं वहां पे, है ना, दोनों तरफ हिमालय की दीवारें नजर आती हैं और बीच में से आपकी गंगा फ्लो करती है। तो जो गंगा का रास्ता था वो रास्ता उसने चेंज नहीं किया, लेकिन साइड वाली जो रॉक्स थी, जो माउंटेन्स थी, वो इंक्रीज होती गई और बाद में आपको क्या मिलता है, आपको मिलता है एंट्रेंस्ड मीएंडर्स। काफी डीप होता है और वाइड भी होता है, ठीक है, उसके बारे में ही इसने यहाँ पे बताया हुआ है, ठीक है। तो कहता है they widen and the deepen over the time and can be found in the deep gorges canyon in the hard rock area. तो हार्ड रॉक एरिया में भी आपको देखने को मिल सकते हैं and they are called entrenched meanders, ठीक है। तो ये हो गया आपका इरोजनल फीचर। अगला जो हमारा इरोजनल फीचर होता है that is called your river terrace. अब ये रिवर टेरेस क्या होता है? टेरेस तो आप समझ ही गए होंगे, आपका यहाँ पे पिक्चर में आपको क्लियरली नजर आ रहा होगा, है ना। तो ये टेरेस है, ठीक है, इस तरह से ये देखिए, मतलब लैडर टाइप का होता है। तो ये कैसे बनता है, ये देखिए एग्जाम में ये आपसे कभी नहीं पूछेगा कि ये जो है टेरेस कैसे बनता है। बस एग्जाम में आपसे क्या पूछ सकता है, वो ये पूछेगा कि जो भैया रिवर टेरेस होता है ये इरोजनल फीचर है या डिपोजिशनल फीचर है। ये आपको पता होना चाहिए कि ये इरोजनल फीचर है, डिपोजिशनल फीचर नहीं है। कैसे होता है, देखिए इसके अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। जो ओल्ड वैली होती हैं, ठीक है, ओल्ड वैलीज में आपको टेरेस देखने को मिलते हैं। अब अभी इमेजिन करिए कि पहले आपकी रिवर का फ्लो ये हुआ करता था, तो this was the path of the river, लेकिन over a period of time अगर रिवर का वाटर कम हो जाता है उसके अंदर, तो फिर वो यहाँ से बहने लगती है, फिर और कम हो जाता है तो यहाँ से फ्लो करने लगती है, फिर यहाँ से फ्लो करने लगती है। इसे हम लोग ट्रेंच, इसे हम, इससे टेरेस बन जाता है। या फिर एक और तरीका यहाँ पे हो सकता है कि पहले रिवर का फ्लो काफी कम था तो वो सिर्फ इस एरिया में ही इरोजन कर रही थी, लेकिन जब रिवर का फ्लो बढ़ने लगा, उसके अंदर पानी बढ़ने लगा, तो वो इरोजन जो है ऊपर जाके करने लगी, फिर थोड़ा सा और ऊपर जाके करने लगी, और फिर थोड़ा और ऊपर जाके करने लगी। इससे जो है आपको नंबर ऑफ टेरेस देखने को मिलते हैं, जिसे आप लोग रिवर टेरेस कहते हो, ठीक है। तो ये आपका जो वर्टिकल इरोजन होता है टाइम टू टाइम, उसकी वजह से आपको टेरेस देखने को मिलते हैं। अब ये टेरेस यहाँ पे दो तरह का हो सकता है। एक टेरेस होता है आपका पेयर्ड टेरेस होता है, ठीक है, जैसे ये आपको नजर आ रहा है यहाँ पे, तो ये पेयर्ड टेरेस है, मतलब दोनों तरफ बराबर है, यहाँ पे 1 2 3 4 और यहाँ पे भी 1 2 3 4, पेयर्ड टेरेस। एक होता है आपका जो अनपेयर्ड टेरेस होता है, तो एक तरफ इसके स्टेप जो है ज्यादा होते हैं, दूसरी तरफ स्टेप कम होते हैं। ये क्यों होता है? ये जनरली तब होता है जब रिवर्स अपना रास्ता चेंज कर देती हैं over a period of time. देखिए रिवर भी अपना कोर्स चेंज करती है ना, तो जहां पे रिवर फ्रीक्वेंटली अपना कोर्स चेंज करती हैं वहां पे आपको अनपेयर्ड टेरेस देखने को मिलते हैं, ठीक है, और बाकी जगह आपको पेयर्ड टेरेस देखने को मिलते हैं, उसके बारे में बात कर रहा है। उसके अलावा कुछ और छोटे मोटे रीजन भी हो सकते हैं, जैसे Receding water after the peak flow, है ना, पहले भैया बहुत ज्यादा पानी फ्लो कर रहा था, अभी कम कर रहा है, सो उस वजह से हो सकता है। दूसरा होता है कि हाइड्रोलॉजिकल रिजीम, अगर क्लाइमेट चेंज की वजह से पानी कम हो गया, ज्यादा हो गया, है ना, कोर्स चेंज हो गया, वो सारी चीजें। और फिर जो है आपका सी लेवल की वजह से भी हो सकता है ना, समंदर का पानी ऊपर चला गया, नीचे चला गया, वो भी होता रहता है, उसकी वजह से भी आपको ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो that these are the your erosional features, ठीक है। तो आपके पोर्ट होल्स हो गए, प्लंज पूल्स हो गए, ठीक है, आपकी जो है आ, आ, जो ये आपके मिएंडर्स हो गए, आपके जो टेरेस हो गए, ठीक है, all of these are your erosional features. अब रिवर ने इरोजन तो कर दिया, फीचर्स भी उसने बना दिए, लेकिन वो डिपोजिशन भी तो करती है। Now let's talk about the deposition landforms created by the rivers. सबसे पहले आपका आता है अलूवियल फैंस। फैन क्या होता है? देखिए फैन के बारे में आपको बताने की जरूरत नहीं, ठीक है। जैसा हाथ के अंदर जो फैन होता है ना, जैसे फैन क्या होता है, इस तरह से होता है फैन, ये देखिए ये फैन होता है। तो गर्मी में जो गांव आजकल तो फैन को यूज़ करता नहीं है इस तरह से, ठीक है, तो इसको हाथ से पकड़ के आप इसको ऐसे हिलाते हो, है ना, तो उसको फैन बोलते हैं। आ, आजकल इसका कोई यूज़ नहीं करता क्योंकि आजकल तो पंखे आ गए हैं भैया, बिजली सबके पास है, लेकिन पहले पुराने लोग इसको फैन का यूज़ करते थे हाथ में पकड़ के। फिल्मों विल्मों भी आपने देखा होगा, चाइना वाइना में बहुत यूज़ होता है। तो ये जो अलूवियल फैन होते हैं, एक्चुअली इसकी शेप जो है वो इस फैन जैसी ही होती है और इसीलिए इसको अलूवियल फैन कहते हैं। अलूवियल का मतलब क्या होता है? अलूवियल का मतलब होता है कि जो जो सेडिमेंट्स होते हैं बेसिकली, इसके अंदर सैंड होता है, क्ले होता है, पेबल्स है ना, वो सारी चीजें, रॉक्स, वो सब होता है, इसे हम लोग अलूवियल कहते हैं। तो आप इमेजिन करिए कि जो आपकी रिवर होती है, तो जब वो पहाड़ों के ऊपर से फ्लो करते हैं यहाँ से, ठीक है, तो अपने साथ जो है बहुत सारा अलूवियम्स लेके आती है। लेकिन जैसे ही वो इस जगह पे पहुंचती है और एकदम से प्लेन एरिया में पहुंचती है, तो क्या करेगी, क्या होता है फिर? देखिए जब वो पहाड़ों में थी उसकी तो वेलोसिटी ज्यादा थी, तो उसके अंदर एनर्जी ज्यादा थी, तो वो अलूवियम को आसानी से धकेल सकती थी। लेकिन जैसे ही वो प्लेन एरिया में एंट्री करती है, जेंटल एरिया में एंट्री करती है, तो उसकी वेलोसिटी हो जाती है कम। वेलोसिटी कम होने का मतलब उसकी पावर कम हो जाती है, और जब पावर कम हो जाती है तो वो अलूवियल्स को, सेडिमेंट्स को और ज्यादा होल्ड नहीं कर पाती, अपने अलूवियल्स को यहीं पे जाके डिपॉजिट कर देती है। और जहां पे वो डिपॉजिट करती है, यहां की जो शेप होती है वो आपको फैन जैसी नजर आती है ना, तो इसीलिए तो इसका नाम फैन रखा हुआ है। देखिए आप क्लियरली देख सकते हो, है ना, that is why it is called fan. देखिए फैन जैसी शेप होती है और कुछ भी नहीं है इसमें, इतना छोटे छोटे टॉपिक हैं आपके पास, ठीक है। So this is your fan. किससे बना है? अलूवियम से बना है, इसलिए इसको अलूवियम फैन बोलते हैं, ठीक है। बस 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 इतना ही है और इसमें कुछ ज्यादा होता नहीं। तो होता क्या है, over a period of time ये जो अलूवियल फैंस होते हैं थोड़े से सॉलिड टाइप के हो जाते हैं। तो आपकी जो रिवर होती है वो कभी तो यहाँ से फ्लो करती है, कभी यहाँ से फ्लो करती है, कभी यहाँ से फ्लो करती है, कभी यहाँ से फ्लो करती है। तो इस तरह से छोटी छोटी डिस्ट्रीब्यूटरी टाइप की बन जाती है आपकी रिवर्स की, ठीक है, वो इस तरह से फ्लो करती है। अब देखिए एक चीज आपको पहले ही बता देता हूं मैं, कि जो अलूवियल फैंस होते हैं, ये आपको देखने में ऐसा लगता है सर ये सारी चीजें तो डेल्टा में भी होती हैं, डेल्टा में भी तो डिपोजिशन होता है। हाँ, अलूवियल फैन और डेल्टा दोनों लगभग एक जैसे होते हैं, फर्क होता है उनकी लोकेशन का। ठीक है, अलूवियल फैन बनते हैं एकदम on the bottom of the और फुटहिल्स ऑफ द माउंटेन्स, वहां पे आपको अलूवियल फैन देखने को मिलते हैं। लेकिन जो डेल्टा होते हैं वो आपको कोस्टल एरियाज में देखने को मिलते हैं जब आपकी रिवर ओशन के अंदर एंट्री करती है, तो वो थोड़ा सा फर्क होता है। तो उसके बारे में बस यही बात बोल रहा है कि जब आपकी रिवर जो है वो हायर लेवल से लेके जो है लो लेवल पे जाती है, तो लो ग्रेडियंट में जाती है, तो वहां पे जो कोर्स लोड होता है, मतलब जो भारी पत्थर टाइप के होते हैं, वो वहां पे जाके डिपॉजिट हो जाते हैं because they are too heavy and river is not able to carry them any more. तो वो वहां पे डंप हो जाते हैं, डंप का मतलब वहीं पे जाके जमा हो जाते हैं। और वो एक कोन, कोन मतलब अब वो तो आपने खाया ही होगा ना कोन, तो सॉफ्टी आपने खाया होगा कोन, कुल्फी वाले से आइसक्रीम लेके ना, तो वो कोन जैसी शेप का वहां पे बनाता है, है ना, और जिसे हम लोग अलूवियल फैन कहते हैं। अलूवियल फैन की वजह से आपकी जो रिवर का रास्ता है वो कम धीरे धीरे चेंज होता रहता है, जिसे हम लोग डिस्ट्रीब्यूटरीज कहते हैं। ठीक है, उसके बारे में बात कर रहा है। और फिर कहता है कि जो ह्यूमिड रीजन्स होते हैं जहाँ पे बारिश वारिश ज्यादा होती है, वहां पे अलूवियल फैन जो है वो थोड़े से जेंटल होते हैं, मतलब उनका स्लोप बहुत ज्यादा नहीं होता। लेकिन जो ड्राई एरियाज होते हैं, ठीक है, ड्राई एरियाज होते हैं, वहां पे आपके अलूवियल फैन की जो स्लोप होता है वो थोड़ा सा ज्यादा स्टीप होता है as compare to the humid regions. ठीक है, उसके बारे में बात कर रहा है। तो ये था आपका डिपोजिशनल फीचर। अगला जो डिपोजिशनल फीचर हमारे पास आता है वो आता है flood plains, natural levees and the point bars. अब ये तीन चीजें हैं यहाँ पे, ठीक है, तीन छोटे छोटे टॉपिक हैं। ये क्या होता है? फ्लड प्लेन तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फ्लड प्लेन बेसिकली वो प्लेन होता है जहां से रिवर का जो फ्लड वाटर होता है वो फ्लो करता है। उसको रिवर जो है हजारों लाखों साल में बनाती है। जैसे जैसे रिवर का फ्लड आता रहता है तो उसकी जो फ्लड प्लेन है वो बड़ा होता रहता है। तो जब आपकी रिवर माउंटेनियस रीजन में जाती है, यूथ स्टेज में होती है या थोड़ा मैच्योर स्टेज में होती है, वहां पे आपके फ्लड प्लेन काफी नैरो होते हैं, क्योंकि वहां पे रिवर के अंदर जो पानी का जो वॉल्यूम है वो कम होता है। लेकिन जैसे जैसे वो मैच्योर और ओल्ड स्टेज में आती है, उस रिवर के अंदर बहुत सारी डिस्ट्रीब्यूटरीज मिलने लगती हैं, ट्रिब्यूटरीज मिलने लगती हैं। तो ट्रिब्यूटरीज मिलने की वजह से आपकी रिवर का जो वॉल्यूम होता है वाटर का, वो काफी इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से अंदर फ्लडिंग आती है। और जब वो फ्लडिंग आती है तो क्या करती है फिर फ्लड? फ्लड तो जो रिवर के जो बैंक्स होते हैं, किनारे होते हैं, उनको तोड़ के पानी बहने लगता है, और जहां तक वो पानी बहता है वो आपके फ्लड प्लेन का पार्ट आसानी से हो जाता है। सो इसको ही हम लोग क्या कहते हैं, फ्लड प्लेन्स कहते हैं। थोड़ा डायग्राम आपको दिखा देता हूं, फिर वो देखेंगे NCERT के अंदर क्या लिखा हुआ है।
देखिए तो ये पिक्चर में आप क्लियरली देख सकते हो कि ये जो आपका ये जो लेफ्ट वाले में नजर आ रहा है और यहाँ पे जो ब्लूइश टाइप का ये नजर आ रहा है, ये हमारी रिवर है, ठीक है। तो this is our normal path of the river, normal condition है। लेकिन जब रिवर के अंदर पानी ओवरफ्लो हो जाता है, अब ये ओवरफ्लो किसी चीज की वजह से भी हो सकता है, ज्यादा पानी वानी वहां पे हो गया कुछ भी, तो रिवर का जो वाटर होता है वो अपने किनारों को तोड़ के बाहर निकल जाता है, ठीक है, और ये हो जाता है आपका फ्लड प्लेन। तो उस समय पानी यहाँ से फ्लो करता है। बाई चांस मान लो आपका कोई गांव है, यहाँ पे कोई सिटी है, और तो वो तो पूरा डूब ही जाता है। तो आसाम के अंदर ही तो होता है ना, तो रिवर के आसपास जो गांव होते हैं, जो खेत होते हैं, सिटीज वगैरह होते हैं, वहां पे भैया आ जाती है फ्लडिंग। तो this is called your flood plain, ठीक है। तो और फ्लड प्लेन में क्या होता है, देखिए जो रिवर आपकी जो है वहां से, अब रिवर तो कैरी करेगी ना सेडिमेंट्स को। अब सेडिमेंट तो अलग-अलग होते हैं, कुछ कोर्स सेडिमेंट्स होते हैं जो थोड़े, जिनका साइज बड़ा होता है, हैवी होते हैं, कुछ जो है वो आपकी सैंड होती है, फिर आपकी जो है सिल्ट होती है, क्ले होती है, तो डिपेंड करता है। तो जो हैवी, जो हैवी वाले जो सेडिमेंट्स होते हैं वो आपकी रिवर के आसपास ही डिपॉजिट हो जाते हैं, लेकिन जो दूसरे होते हैं, है ना, वो आपके दूर तक चले जा सकते हैं, यहां तक ट्रेवल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए उसके बारे में पूरी बात कर रहे हैं। तो वही है सारा कुछ। डिपोजिशन अब develop on the flood plains just as the erosion makes valley. तो लार्ज साइज जो मटेरियल होते हैं वो डिपॉजिट हो जाते हैं कहाँ पे, स्ट्रीम के बिल्कुल आसपास में ही हो जाते हैं। तो कहते हैं जो फाइन साइज मटेरियल होते हैं जैसे सैंड, सिल्ट और जो क्ले होता है वो कंपैरेटिवली दूर तक जाते हैं, ठीक है, और धीरे धीरे जो है वो डिपोजिशन होता रहता है और जिसे हम लोग फ्लड प्लेन कहते हैं, ठीक है, फ्लड प्लेन कहते हैं। अब कह रहा है फ्लड प्लेन भी दो तरह के हो सकते हैं। एक होता है आपका फ्लड, फ्लड डिपो, ये जो फ्लड प्लेन के अंदर डिपोजिशन होता है ये दो तरह के डिपॉजिट हो सकते हैं, फ्लड डिपॉजिट्स और the channel deposit. Flood deposit की पिक्चर अभी आपको दिखाई थी, है ना, वो फ्लड डिपॉजिट होता है। चैनल डिपॉजिट क्या होता है, कई बार जब रिवर जब अपना कोर्स चेंज कर देती है, अपना रास्ता ही चेंज कर देती है, तो भैया उसके मटेरियल भी दूसरी रास्ते में जाकर डिपॉजिट होंगे ना, तो उसको कहते हैं चैनल डिपॉजिट। चैनल मतलब उसका पूरा रास्ता ही चेंज हो जाता है, उसे कहते हैं। तो उसके बारे में बात करता है, कहता है the flood deposits of the spilled water carry relatively finer materials like the silt and clay. The flood plains in a delta are called delta plains. ठीक है, तो डेल्टा में इसको डेल्टा प्लेन कहते हैं। अब बात करते हैं नेचुरल लेवीज के बारे में। नेचुरल लेवीज की पिक्चर दिखाता हूं आपको, थोड़ा ज्यादा क्लियरली समझ में आएगा, फिर NCERT पढ़ेंगे ना। देखिए, हाँ, तो ये हो गया। अब ये जो पहला सबसे आपको नजर आ रहा है ये फ्लड से पहले का सीन है। तो रिवर जो है आराम से अपने रास्ते में आराम से फ्लो करती रहती है, कोई रोक टोक नहीं है, भैया आप अपनी शांति से रहिए, हम अपनी शांति से रहेंगे। लेकिन फिर आ गया फ्लड। अब आ गया फ्लड, तो फ्लड आने से क्या होगा, वाटर क्या करेगा, वो रास्तों को, उसके रिवर के नॉर्मल जो, जो रास्ता होता है उसको तोड़ के क्या करेगा, बाहर निकल जाएगा। तो अब ये जो सेकंड वाला है ये है ड्यूरिंग फ्लड, ठीक है, ड्यूरिंग फ्लड। अब फ्लड के दौरान जब पानी ऊपर बहने लगता है, किनारे से ऊपर बहने लगता है, तो उस पानी के साथ तो सेडिमेंट्स भी जाएंगे। तो सेडिमेंट जो है वो इस तरह से किनारे पे यहाँ पे जाके डिपॉजिट हो जाते हैं, तो जो हैवी वाले होते हैं वो यहाँ पे डिपॉजिट हो जाएंगे और जो थोड़े लाइट वाले होते हैं, हल्के होते हैं, वो थोड़ा दूर तक चले जाते हैं। और मिलियंस ऑफ ईयर्स तक जब ये प्रोसेस लगातार चलती रहती है तो रिवर अपने आप को खुद ही एक नैरो चैनल में जो है फिक्स कर लेती है। तो over a period of time ये जो रिवर के किनारे हैं आपको इस तरह से ये जो रेज्ड प्लेटफॉर्म नजर आता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, लेवीज कहते हैं, और ये नेचुरल लेवीज होते हैं, ठीक है, नेचुरल लेवीज होते हैं। तो अगली बार जब फ्लड आएगा तो ज्यादा प्रोटेक्शन होती है। तो सोच के देखिए, रिवर फ्लड क्रिएट करती है, लेकिन उस फ्लड की वजह से एक नेचुरल प्रोटेक्शन भी मिलता है आने वाली फ्यूचर में फ्लड से। तो खुद ही रिवर डिस्ट्रक्शन करती है as a result of flood और खुद ही सॉल्यूशन भी कर देती है by creating the natural levees. अब ये लेवीज जो है वो मैन मेड भी हो सकती हैं, जैसे आसाम वगैरह में ऐसे रीजन में जहां पे रेगुलरली फ्लड आता है, तो जहां पे नेचुरल लेवीज इतनी स्ट्रोंग नहीं होती हैं तो वहां पे हम लोग आर्टिफिशियल लेवीज भी बना सकते हैं, तो वहां पे दीवार वगैरह कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जिससे आपके जो रिवर का वाटर है वो उस चैनल के अंदर ही लिमिटेड रहेगा और ज्यादा बाहर नहीं जाएगा। So these are called river natural levees, ठीक है। तो natural levees are the are found along the bank of the, bank का मतलब किनारा है ना, bank of the large river, bank of the large river. They are low और लीनियर होते हैं, मतलब देखिए कि लाइन में होते हैं ना, इस तरह से वो चल रहे थे। और जो कोर्स डिपॉजिट हैं, जो भारी वाले जो डिपॉजिट होते हैं वो पहले हो जाते हैं लार्ज वाले, और जो छोटे वाले होते हैं वो थोड़ा सा बाद में चले जाते हैं ना। तो this is called your natural levee, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। खैर आगे बढ़ते हैं। अब अगला जो फीचर था इसने क्या कहा था, that was the natural levee हो गया, फ्लड प्लेन हो गया। अब कहता है पॉइंट बार्स। देखिए पॉइंट बार क्या होता है दोस्तों, हमारी जो रिवर होती है ना वो सीधे रास्ते पे नहीं चलती है, स्ट्रेट लाइन में नहीं चलती है। हमारी रिवर ना ऐसे जैसे स्नेक होता है ना, स्नेक के जैसे चलती है, इठलाते हुए शर्माते हुए ना, वो अपने इस तरह से चलती है, यूं स्नेक की तरह चलती है। और ये स्नेक की तरह वहां चलती है जहां पे जो स्लोप है वो काफी जेंटल होता है। जितना ज्यादा स्लोप जेंटल होता जाएगा उतनी ही ज्यादा आपकी रिवर का पाथ वो जिगजैग होता चला जाता है, स्नेकी होता चला जाता है, जिसे हम लोग मिएंडर कहते हैं, ठीक है, समझ गए, मिएंडर। तो ये है हमारी रिवर का मिएंडर। देखिए आ रहा आपको नजर मिएंडर। अब इस रिवर के अंदर क्या है, रिवर के अंदर तो सेडिमेंट्स हैं। अब उसको वो कहीं पे डिपॉजिट करेगा। अब ये जो देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि अब ये, ये जो दोस्तों ये मैच्योर स्टेज है, मैच्योर से भी आप ये कह सकते हो कि ये एक ओल्ड स्टेज है।
ओल्ड स्टेज के अंदर डिपोजिशनल फीचर या फिर डिपोजिशन वो डोमिनेट करता है, लेकिन इरोजन कंपैरेटिवली कम होता है। तो यहां पे एक फीचर होता है जिसे पॉइंट बार कहते हैं। कहां होता है? देखिए ये है आपका पॉइंट बार। आपकी जो रिवर इस तरह से फ्लो करती है तो अपने साथ सेडिमेंट लेके आती है और over a period of time यहां पे सेडिमेंट धीरे धीरे डिपॉजिट करती रहती है। This is called point bar. ये जो है ना रेड कलर में जो मैं यहाँ पे दिखा रहा हूं, ये आपका पॉइंट बार होता है। तो जो कनकेव साइड होती है आपकी रिवर की मिएंडरिंग की, वहां पे आपको कुछ सेडिमेंट्स देखने को मिलते हैं। These sediments are called point bars. ठीक है, बस यही है और इससे ज्यादा कुछ है नहीं। और फालतू किसने बातें कुछ कुछ बोल रखी होंगी, वो कनकेव वाली साइड में, कनकेव कन्वेक्स वाली साइड में इतना ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है, बट इतना पता होना चाहिए जो थोड़ा सा इसको, अ, डिपोजिशन ऑफ सेडिमेंट्स होता है, that is called your point bars. अब बात करते हैं मिएंडरिंग। मिएंडरिंग के बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, जैसा कि आपके सामने पिक्चर में भी नजर आ रहा है ब्लैक एंड व्हाइट में, ये हमारे रिवर की मिएंडरिंग होती है। ठीक है, इस तरह से चलती है, अ, जो है लूप लाइक चैनल में चलती है। This is called meander. और कहाँ पे चलती है? And they and, uh, when the river flows further and further over in on, uh, low sloping areas और जेंटल एरियाज, तो वो फ्लड प्लेन्स बनाती है और बाद में जो है डेल्टा प्लेन्स बनाती है। तो this is called your meandering. अब कहता है meander is not a landform, meander is just a type of channel and in this channel your river flows. कहां पे बनता है, क्यों बनता है मिएंडर, इसके कुछ कारण यहाँ पे बता रखे हैं। देखिए ये एग्जांपल में मेरे ख्याल से एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। क्यों बनते हैं मिएंडर, क्या रीजन होते हैं? देखिए एक, एक लाइव एग्जांपल से आपको बताता हूं, मतलब एक प्रैक्टिकल एग्जांपल से। जब आप साइकिल चलाते हो और आपकी साइकिल की स्पीड काफी ज्यादा होती है तो आप साइकिल को स्ट्रेट लाइन में चलाते हो, लेकिन अब उस साइकिल की स्पीड जो है काफी कम करके देखना, आप कभी भी बहुत कम स्पीड वाली साइकिल को स्ट्रेट लाइन में नहीं चला सकते। आपको उसको बैलेंस करने के लिए हमेशा कभी लेफ्ट और कभी राइट जाना पड़ता है, जाना पड़ता है, यही है। तो पहली बात तो रिवर वहां पे मिएंडर क्यों करती है, लूप वाले चैनल में क्यों फ्लो करती है, क्योंकि वहां पे स्लोप जो है वो काफी जेंटल होता है, मतलब एकदम बिल्कुल प्लेन एरिया होता है। उस प्लेन एरिया की वजह से वहां का जो डाउनवर्ड यानी कि जो वर्टिकल इरोजन था वो ना के बराबर होता है, लेकिन जो लेटरल इरोजन होता है मतलब हॉरिजॉन्टल इरोजन होता है वो काफी ज्यादा होता है। तो एक तो इसकी वजह से मिएंडर बनता है। दूसरा, unconsolidated nature of the alluvial deposits making up the banks with many irregularities which can be used by water exerting pressure laterally. इसका मतलब क्या है? Unconsolidated nature of the deposits क्या होता है? कंसोलिडेट का मतलब होता है कि जब कोई सेडिमेंट्स आपके स्ट्रोंग हो जाते हैं, ये हम लोगों ने सेडिमेंट्री रॉक्स में भी पढ़ा था। सेडिमेंट्री रॉक्स कैसे बनती हैं? जब बहुत सारे सेडिमेंट जो है आके इकट्ठा हो जाता है over a million of period of time वो हार्ड हो जाता है। तो जब वो हार्ड होता है ना, उसे कहते हैं कंसोलिडेटेड डिपॉजिट्स। लेकिन जब वो मतलब होते तो हैं वहां पे, लेकिन अच्छे से मिक्स नहीं होते और सॉलिड नहीं होते हैं, उसे अनकंसोलिडेटेड डिपॉजिट्स कहा जाता है। तो आपके जो रिवर का जो चैनल होता है वहां पे अनकंसोलिडेटेड डिपॉजिट्स होते हैं, जिसकी वजह से इसका इरोजन करना काफी इजी होता है, और उस इरोजन की वजह से आपके रिवर जो है वो मिएंडरिंग पाथ बनाती है, ठीक है, इरेगुलरिटीज की वजह से, क्योंकि अनकंसोलिडेटेड डिपॉजिट होगा तो इरेगुलरिटी होती होगी वहां पे। फिर एक कहता है कोरियोलिस फोर्स। डिटेलिंग में जो है कोरियोलिस फोर्स हम लोग क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ेंगे डेफिनेटली, लेकिन हल्का सा आपको बता देता हूं, और I know कि आपको पहले से पता भी होगा कोरियोलिस फोर्स क्या होता है। कोरियोलिस फोर्स दोस्तों अर्थ की रोटेशन की वजह से होता है, अर्थ की रोटेशन की वजह से होता है। अब इसका थोड़ा सा मैं हमेशा क्लास में यही एग्जांपल देता हूं कोरियोलिस फोर्स का। आप ये मान के चलिए कि मेरा रूम है जहां पे बैठ के समय मैं क्लास कर रहा हूं, और मुझे इस दीवार से लेके सामने वाली दीवार में तक जाना है, तो मैं आसानी से जा सकता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्ट्रेट लाइन में जाऊंगा, उठूंगा और वहां तक आराम से मौज करता हुआ चला जाऊंगा। लेकिन अब आप इमेजिन करिए कि मेरा रूम जो है वो रोटेट कर रहा है, तो जब मेरा रूम रोटेट कर रहा होगा तो क्या ये मेरे लिए पॉसिबल होगा यहां से वहां पे स्ट्रेट लाइन में जाना? बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होगा। हाँ, मैं सुपरमैन हूं तो अलग बात है, लेकिन आम इंसान के लिए घूमते हुए रूम में स्ट्रेट लाइन में चलना आसान नहीं है। इसी तरह से तो क्या होगा, जब मैं यहां से वहां जाने की कोशिश करूंगा, या तो मैं लेफ्ट साइड की तरफ जाऊंगा या फिर मैं राइट राइट साइड की तरफ गिर जाऊंगा, स्ट्रेट तो नहीं जा पाऊंगा। अब आप पूरी अर्थ को जो है एक रोटेटिंग रूम समझ लीजिए। तो अर्थ जब रोटेट कर रही होती है तो डेफिनेटली यहाँ पे जो भी मूविंग ऑब्जेक्ट्स होंगे वो स्ट्रेट लाइन में नहीं जा पाएंगे। तो या तो वो लेफ्ट की तरफ डिफ्लेक्ट होंगे या फिर राइट की तरफ डिफ्लेक्ट होंगे। तो नदर्न हेमिस्फीयर में कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट हो, because of the rotation of earth, वो नदर्न हेमिस्फीयर में हमेशा राइट साइड की तरफ डिफ्लेक्ट होगा और सदर्न हेमिस्फीयर में हमेशा लेफ्ट साइड की तरफ डिफ्लेक्ट होगा। अभी फिलहाल इतना समझ लीजिए, थोड़ा ज्यादा डिटेलिंग क्लाइमेटोलॉजी में करेंगे। तो जो रिवर का जब वाटर फ्लो करता है, अब ये भी तो मूविंग ऑब्जेक्ट ही है ना, मूव कर रही है हमारी रिवर, तो क्या उसके ऊपर कोरियोलिस फोर्स नहीं लगेगा? 110% लगेगा। तो नदर्न हेमिस्फीयर में हमारी रिवर, हमारी रिवर राइट साइड की तरफ जाने की कोशिश करती है, और जब वो राइट साइड की तरफ फोर्स करेगी, मतलब आप ये समझ लीजिए कि ये कोई आपका रिवर चैनल है जहां से रिवर जो है इस तरह से फ्लो कर रही है, और लेकिन ये नदर्न हेमिस्फीयर में है, तो अगर ये नदर्न हेमिस्फीयर में है तो ये कौन सी साइड में ज्यादा फोर्स लगाएगी? इस साइड में ज्यादा फोर्स लगाएगी 110%, क्योंकि ये राइट साइड है और ये नदर्न हेमिस्फीयर है। तो इसका मतलब इस साइड में ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है। तो जब ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा तो इस साइड में ज्यादा इरोजन भी होगा, और जब इस साइड में ज्यादा इरोजन होगा तो रिवर जो है वो धीरे धीरे इस तरफ मुड़ना स्टार्ट कर देती है।
ठीक है। और फिर आपको ओवरऑल इस तरह से मिएंडरिंग नजर आती है। बस छोटी-छोटी चीजें हैं, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट हैं, उसके बारे में पूरा बात कर रहा है। तो ये जो है आपको पूरा इस तरह से आपकी मिएंडरिंग चलती है और कर्वेचर बनाती है, ठीक है। और धीरे-धीरे कर्वेचर जो है वो, आ, डीप होते रहते हैं और एक समय ऐसा आता है जब ये, ये जो कर्वेचर इतने डीप हो जाते हैं कि ये एक अलग से रास्ता निकाल देते हैं। अलग से रास्ता निकालने का मतलब देखिए मैं आपको कहीं और समझाता हूँ, <clears throat> हाँ, यहाँ पे, अ, कोशिश करता हूँ। देखिए तो ये जैसे हमारी जो रिवर होती है, अरे यार <clears throat> तो ये है भैया हमारी रिवर इस तरह से फ्लो करती है, ठीक है, इस तरह से ये जो है फ्लो कर रही है एकदम, जैसे हमारी आंत होती है ना हमारे पेट के अंदर। अब यहाँ से जो है वाटर फ्लो कर रहा है। अब धीरे धीरे इस पॉइंट के ऊपर यहाँ पे इरोजन होता रहता है, इरोजन होता रहेगा और ये धीरे धीरे डीप होता चला जाएगा और डीप होते होते एक दिन ऐसा आएगा कि यहाँ पे जाके टच हो जाएगा। तो जब ये यहाँ पे जाके टच होएगा इसका मतलब क्या है, यहाँ पे बन गया क्या, नया रास्ता बन गया भैया, और रिवर नए रास्ते से जाएगी ना, पुराने रास्ते से थोड़ी जाएगी। तो धीरे धीरे क्या होता है, ये वाला जो रास्ता है रिवर का वो हो जाता है इससे अलग, और रिवर एक इस तरह से नया रास्ता बना देती है। तो this is the new path of the river. और ये जो बच जाता है इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं ऑक्सबो लेक, ठीक है, ऑक्सबो लेक इसे कहते हैं। तो इनिशियली इस लेक के अंदर वाटर होता है क्योंकि definitely it was a part of the river, है ना, लेकिन धीरे धीरे ये रिवर, ये वाटर जो है इसका इवेपोरेशन होता रहता है। देखिए इसमें कोई एक्स्ट्रा वाटर तो कहीं से ऐड हो नहीं रहा है, वही वाटर था। Over a period of time there would be evaporation and whole this water is going to be evaporated. तो फिर वहां पे क्या बन जाएगा, स्वैम्प बन जाएगा, मतलब दलदली जमीन बन जाएगी, and it will turn into a, it will turn into a wetland, है ना। और धीरे धीरे वो भी ड्राई हो जाता है and then it will be complete part of the land, है ना। ये इसको कहते हैं ऑक्सबो लेक। तो देखिए यहाँ पे आपकी ऑक्सबो लेक बनी हुई है, ऑक्सबो लेक, ऑक्सबो लेक, है ना। तो समझ गए ऑक्सबो लेक। चलिए जी, ऑक्सबो लेक, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये रही आपकी ऑक्सबो लेक। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं हमारे पास ऑक्सबो लेक के, ये तो अलग है, ठीक है। ये देखिए तो इस तरह से फ्लो करती है, धीरे धीरे ये आपस में जुड़ जाते हैं और हमारे पास जो है इस तरह से ये एक ऑक्सबो लेक बन जाती है, ठीक है। तो ये अबेंडेंट चैनल है बेसिकली, ठीक है, दिस इज योर अबंडेंट। तो मेरे ख्याल से अब एक बार चीज़ को एक बार बार समझाने का मतलब नहीं है, एक बार आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। चलिए, तो इसमें इसने एक दो चीज़ें और बता रखी हैं, अगर आपको याद करना है तो कर सकते हो, नहीं तो ऐसा कोई इतना इंपॉर्टेंट है भी नहीं। <clears throat> कि ये जो आपका मिएंडर होता है, मिएंडर के हमेशा जो ये साइड होती है इसे कहते हैं पॉइंट बार, है ना, ये तो हम लोगों ने कर लिया था ऑलरेडी पॉइंट बार। इसके जो ये कनकेव साइड वाला जो साइड होती है इसे कहते हैं अंडर कट बैंक, और जो ये कन्वेक्स वाली साइड होती है इसे हम लोग कहते हैं स्लिप ऑफ बैंक। है तो दोनों किनारे, लेकिन इसे कहते हैं अंडरकट और इसे कहते हैं स्लिप, जो है स्लिप कट, ठीक है, स्लिप ऑफ बैंक। बस ये आपको थोड़ा सा याद रखना है, और तो कुछ इसमें खास है नहीं, ठीक है। अगला जो हम लोग डिपोजिशन फीचर करेंगे that is your braided channel. Braid का मतलब क्या होता है? ब्रेड का मतलब होता है चोटी, जो लड़कियां बनाती हैं ब्रेड। मेरे बाल भी काफी बड़े हैं, कभी-कभी मैं भी बना लेता हूं घर पे जब होता हूं। तो ये बेसिकली रिवर का पाथ होता है, लेकिन वो थोड़ा सा इस तरह से नजर आता है कि आपको देखने को लगा कि कोई चोटी है। देखिए नहीं, नहीं, नहीं नजर आ रहा क्या है ना, it, it looks like a braid. इसे ही बस हम लोग ब्रेडेड चैनल कहते हैं। चैनल का मतलब इसलिए रास्ता होता है, है ना। अब ये बनता कैसे है थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। पहले एक ब्लैंक पेज बता देता हूँ, फिर हम लोग थोड़ा सा अलग जाके देख लेंगे। देखिए होता क्या है, मान लो यहां से ये रिवर आपकी इस तरह से फ्लो कर रही है, तो जैसे ही रिवर कोस्टल एरियाज में पहुंचती है, अब कोस्टल एरियाज में क्या होता है ना, वहां पे जो आपका स्लोप होता है बहुत ही ज्यादा जेंटल होता है, बिल्कुल भी हाइट नहीं होती वहां पे। अब ये रिवर जो यहां से फ्लो कर रही है, अब भैया इस रिवर के पास क्या है, रिवर अपने साथ दुनिया भर का सेडिमेंट लेके आई है, और यहां पे रिवर की जो स्पीड है वो एक्सट्रीमली लो हो जाती है। और आपको ये पता है जब रिवर की स्पीड लो हो जाती है तो उसकी पावर भी कम हो जाती है, E is equal to M C square ना। और जब उसकी पावर कम हो जाएगी तो इसका मतलब वो सेडिमेंट्स को और ज्यादा होल्ड नहीं कर पाएगी। तो यहां पे जो सेडिमेंट होंगे जो थोड़े से हैवी वाले होते हैं, कोर्स होते हैं, जैसे आपका जो सैंड होता है, वो क्या कहेगा, सैंड बोलेगा मेरे बस की बात नहीं है। रिवर बोलेगी अब मैं तुम्हें और ज्यादा कैरी नहीं कर पाऊंगी। तो आपका जो सैंड होता है ना वो यहीं पे कहीं डिपॉजिट हो जाता है। अब सारा सैंड एक ही जगह पे तो डिपॉजिट नहीं होगा, थोड़ा बहुत सैंड आपका यहाँ पे भी डिपॉजिट हो जाता है, थोड़ा बहुत आपका यहाँ पे भी डिपॉजिट हो जाता है। तो ये रिवर्स के बीच में ही आपको आइलैंड टाइप के नजर आने लगते हैं, है ना, रिवर आइलैंड्स। लेकिन रिवर के अंदर पानी तो है ना, पानी कहां से फ्लो करेगा, पानी को क्या फर्क पड़ता है, वो यहां से फ्लो करना शुरू कर देगा, जहां से उसको रास्ता मिलेगा फ्लो करना शुरू कर दे देगा। तो ये जो वाटर के जो नए नए चैनल्स बने हैं, ये जो नए नए चैनल आपको नजर आ रहे हैं, ठीक है, इनको ही कहते हैं ब्रेडेड चैनल। तो ये चोटी टाइप के नजर आते हैं आपको, ठीक है। अगर आप सैटेलाइट से इसकी पिक्चर लोगे तो it looks like a braid, है ना, इसे ही कहते हैं ब्रेडेड चैनल, ठीक है। जब आपका डेल्टा बनता है तो आपको डेल्टा वाले रीजन में इस तरह के ब्रेडेड चैनल्स नजर आते हैं, ठीक है। गेटिंग दिस पॉइंट? चलिए जी, ये रहा देखिए आपका ब्रेडेड चैनल, ये एकदम सैटेलाइट की पिक्चर लिया हुआ है। तो ये जो बीच बीच में आपको नजर आ रहा है ये सारे आपके यहाँ पे आपकी सैंड डिपॉजिट हो गई है ना, ये पूरा सैंड डिपॉजिट हो गई है और यहाँ से ये जो है आपका वाटर अलग अलग चैनल से फ्लो कर रहा है। तो थोड़ा यहाँ से आएगा, थोड़ा यहाँ से आएगा, थोड़ा यहाँ से आएगा, इधर से आएगा। This is called your braided channel, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप इसकी क्लियरली पिक्चर। तो ये जो गंडक रिवर है आपकी, जो which is a tributary of Ganga, Son is also tributary of Ganga, Son is the right bank tributary of Ganga, है ना, and Gandak is the left bank tributary of Ganga. तो ये इसका छोटा सैटेलाइट पिक्चर है। So these are your braided channels, ठीक है। So these are the features of your running water and these are the depositional and the erosi और इरोजनल फीचर्स, ठीक है। यही प्रीलिम्स में कुछ ना कुछ पूछ सकता है, हालांकि कई सालों से उसने कुछ पूछा नहीं है, बट लेट्स होप कि शायद वो पूछ लेगा। अच्छे से हम लोगों ने डिटेलिंग में पढ़ा है, हालांकि क्लासरूम्स वगैरह में ये चीज़ें नहीं करवाई जाती क्योंकि ये बहुत बेसिक बेसिक ये कॉन्सेप्ट होते हैं, आपकी NCERT में जीसीएलयू में कवर हो जाते हैं, तो मोस्टली टीचर इसको कवर नहीं करवाते हैं। लेकिन हम लोग जब NCERT का कोर्स कर रहे हैं डेफिनेटली हम तो इसको सबको पढ़ेंगे ही। अभी एक बार समय दे दीजिए इन चीज़ों को, उसके बाद आपकी लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी। अगले साल, दो साल, तीन साल, जितने साल भी आप प्रिपेयर करोगे, your job is going to be very very easy. मजा भी आएगा क्योंकि आपने इसको अच्छे से पढ़ा हुआ है। एक बार कर लोगे फिर बार बार इसको रेफर करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। क्योंकि प्रीलिम्स के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है, तो प्रीलिम्स से हफ्ता दो हफ्ते पहले भी इसको पढ़ लोगे तो that would be sufficient for you, ठीक है। चलिए, so that is all for this. अभी हम लोग करेंगे ग्राउंड वाटर वाले फीचर्स के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बात करते हैं ग्राउंड वाटर के बारे में। देखिए ग्राउंड वाटर ना फीचर्स काफी इंटरेस्टिंग होते हैं, क्योंकि देखिए ग्राउंड वाटर की जब भी हम लोग बात करते हैं, देखिए हमें क्योंकि ग्राउंड वाटर विजिबल तो होता नहीं है, हमारे पैरों के नीचे होता है, इसलिए हमें पता नहीं चलता कि ग्राउंड वाटर भी एक्चुअली कोई फीचर बनाता है क्या। देखिए रिवर फीचर बनाता है वो तो हम लोगों ने अच्छे से देख लिया, लेकिन यस ग्राउंड वाटर भी कई सारे फीचर्स बनाता है, बनाता ही नहीं है बिगाड़ता भी है। इसका मतलब यह है कि वहां पे इरोजनल फीचर्स भी मिलते हैं, डिपोजिशनल फीचर्स भी मिलते हैं, जिसके बारे में आज हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। चलिए तो सीधा करते हैं ग्राउंड वाटर के बारे में। अब ग्राउंड वाटर कहाँ होता है, कैसे होता है, वो तो किसी को बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक चीज आपको समझनी पड़ेगी। कहता है our focus is on the work of the ground water in the erosion of the landforms and the evolution of the landforms. कहता है द सरफेस वाटर परकोलेट्स। अब ये चीज आपको यहाँ पे देखने की जरूरत है। परकोलेट का मतलब क्या होता है? परकोलेट का मतलब होता है कि देखिए, अगर मैं बिल्कुल हिंदी और देसी भाषा में बताऊं आपको, परकोलेट का मतलब होता है धीरे धीरे रिसना। रिसना मतलब जैसे बारिश का जब पानी होता है तो वो धीरे धीरे सोइल के थ्रू, या जो हमारी रॉक्स होती हैं, है ना, जो परमिएबल रॉक्स होती हैं, बेसिकली परमिएबल रॉक्स होती हैं जिसकी पोर्स के बीच में जगह होती है। तो ये जो पोर्स के बीच में जगह होती है ना, इनके बीच में से आपका पानी आसानी से जा सकता है। तो धीरे धीरे यह पानी नीचे परकुलेट होता रहता है और हमारे ग्राउंड वाटर का पार्ट बन जाता है। तो उसको क्या रहा है कि slowly slowly your surface water percolates well when the rocks are permeable. तो सिर्फ परमिएबल रॉक्स में से ही जा सकता है, इम्परमिएबल रॉक में से कभी भी नहीं जाएगा, ठीक है। एक तो ये बात हो गई। आगे कहता है तो ये जी जो रॉक्स की बात कर रहा है वो कैसी होती हैं, थिनली बेडेड होती हैं। इसका मतलब वो काफी थिन, उनके अंदर बहुत पतली पतली लेयर होती है जिसमें से पानी आसानी से निकल सकता है। हाईली जॉइंटेड होती है, मतलब उनके बीच में जॉइंट्स भी होते हैं, और जॉइंट्स होने का सीधा सीधा मतलब ये है कि वहाँ से पानी आराम से पार हो सकता है, और उनके अंदर क्रैक भी पड़े होते हैं, उसके बारे में ये बात करता है। ठीक है, तो आपके जो बेडिंग प्लेन्स होते हैं, जॉइंट्स होते हैं, उनके थ्रू आपका पानी जो है वो नीचे आराम से चला जाता है। अब देखिए क्या बात करता है, थोड़ा सा आपको एक अलग से बना के बताता हूं। जैसे ये हमारी जो है एक हमारी क्रस्टल रॉक्स होती हैं, ठीक है, तो ये हमारी होती है क्रस्टल रॉक्स, तो कुछ इस तरह से अलग अलग लेयर्स होती हैं क्रस्टल रॉक्स के अंदर। अब इसमें देखिए ऐसा होता है ना, जैसे मान लो ये जो नीचे वाली लेयर है ये हमारी जो है इम्परमिएबल रॉक है, मतलब इसमें से पानी पार नहीं हो सकता। लेकिन इसके ऊपर जो आपको वन टू थ्री और फोर ये जो चार लेयर आपको दिखाई दे रही हैं ये कंप्लीटली परमिएबल होती हैं, परवियस होती हैं। ठीक है, तो यहाँ से पानी आराम से जा सकता है। अब आप देखिए, मान लो कोई जो ऊपर से जो है बारिश का जब पानी आता है तो वह जमीन के ऊपर ही आएगा। अब यहाँ से क्योंकि ये रॉक जो है वो परमिएबल होती हैं तो यहाँ से आराम से पानी जो है वो नीचे इस तरह से आ सकता है। ठीक है, अब देखिए एक बार ब्रीफली आपको थोड़ा सा बता देता हूं। अब मान लो ये जो रॉक्स हैं, अब पानी क्या कर सकता है? पानी यहाँ पे दो चीज कर सकता है। एक तो अपनी फिजिकल फोर्स से वहाँ से कुछ ना कुछ इरोजन कर सकता है, लेकिन उसके चांसेस यहाँ पे बहुत कम है क्योंकि पानी की इतनी पावर नहीं है। दूसरी चीज, अगर इन रॉक्स के अंदर कोई ऐसा मिनरल है जो वाटर के अंदर सोल्यूबल होता है, तब आपका वाटर यहाँ पे जबरदस्त काम कर सकता है। जैसे हम बात कर रहे थे अगर कैल्शियम कार्बोनेट या लाइमस्टोन की अगर हम बात करें, ठीक है, लाइमस्टोन या डोलोमाइट, ठीक है, तो कैल्शियम कार्बोनेट आपको पता है कि सब वाटर के साथ ही रिएक्शन करते हैं। जब वाटर के अंदर जब कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स होती है तो कार्बन जो हमारा कैल्शियम कार्बोनेट हमारा जो है कार्बोनेटिक एसिड बनाती है। तो कार्बोनिक एसिड के अंदर ये लाइमस्टोन बहुत ही सोल्यूबल होता है। तो सपोज करो इन रॉक्स के अंदर जो है लाइमस्टोन पाया गया है, ये लाइमस्टोन क्या करेगा, ऊपर से जो आपका कार्बोनिक एसिड आ रहा है उसके साथ मिक्स हो जाएगा। मिक्स होने के बाद वहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो एक बार जब ये आपका ऊपर से वाटर परकुलेट होके यहाँ पहुँचता है, इस फोर्थ लेयर तक पहुँचता है, तो इससे आगे नहीं जा पाता। क्यों नहीं जा पाता? क्योंकि भैया ये इम्परवियस रॉक है। तो आपका जो फिर पहले तो वो वर्टिकली आ रहा था ऊपर से नीचे डाउनवर्ड, अभी वो क्या करेगा, यहाँ पे जाके इकट्ठा हो जाएगा और इकट्ठा होने के बाद वो कहीं फिर हॉरिजॉन्टली फ्लो करने लगेगा। तो जिस तरफ स्लोप होता है उस तरफ वो फ्लो करना शुरू कर देता है। तो इस तरह से दोस्तों हमारा तैयार होता है ग्राउंड वाटर। सिंपल सा मैकेनिज्म है सर। रेन होती है या रिवर या लेक्स के थ्रू नीचे पानी धीरे धीरे परकुलेट होता रहता है। अगर आपकी रॉक्स, जब तक आपकी रॉक्स इम्परवियस रॉक नहीं आती है तब तक वो नीचे परकुलेट होता रहता है। किसी भी डेप्थ पे हो सकता है, दो फीट, चार फीट, दस फीट, पचास फीट, दो सौ फीट, पांच सौ फीट, कहीं भी हो सकता है। लेकिन जैसे ही उसको इम्परवियस रॉक मिलती है वो वहाँ जाके रुक जाता है।
धीरे धीरे वो इकट्ठा होता रहता है और फिर वो किसी एक साइड में फ्लो करता है जहां पे वो उसको स्लोप मिलता है। इस तरह से आपका तैयार होता है ग्राउंड वाटर। उसके अलावा जो यहाँ पे आपकी सोइल मिलती है, जो रॉक्स मिलती हैं, ठीक है, तो वो सोइल भी over a period of time saturate हो जाती है। और देखिए यहाँ पे ये जो, जो स्पेस है अब ये अनलिमिटेड तो नहीं है, लेकिन एक बार जब ये भर जाएगा तो फिर पानी कहाँ जाएगा? तो फिर वो पानी जो है आपकी सोइल्स के अंदर जो पोर्स होते हैं, वैक्यूम होता है, उसको फिल करना शुरू कर देते हैं and over a period of time आपकी सोइल भी सैचुरेट हो जाती है। इसे कहते हैं ग्राउंड वाटर। ये ग्राउंड वाटर जो डाउनवर्ड ग्राउंड वाटर आ रहा है ये भी, और जो हॉरिजॉन्टली फ्लो कर रहा है ये भी, ये दोनों ग्राउंड वाटर हमारे, हमारे पास कुछ Landforms क्रिएट करते हैं because of erosion and because of deposition. ठीक है, वही हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। तो कहता है फिजिकल और mechanical removal of the material by the moving ground water is insignificant, क्योंकि उसके अंदर बहुत ज्यादा पावर तो होती नहीं है जैसे हमारे रिवर के अंदर होती है, तो that is insignificant. But the rocks like the limestone and the dolomite rich in calcium carbonate, ये जो रॉक्स होती हैं they can make solution with the water. तो ये सॉल्यूशन बनाएंगी, जब सॉल्यूशन बनाएंगी तो वहां पे प्रेसिपिटेशन होगा, मतलब वो डाउनवर्ड जाएगा, और इसी से हमारा क्या बनता है, हमारे Landforms बनते हैं। ठीक है, उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो ये देखिए एक ये डायग्राम खैर यहीं पे बना हुआ है, तो थोड़ा सा अच्छा डायग्राम में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है यहाँ पे, क्योंकि आ, कई सारे डायग्राम्स यहाँ पे मिक्स होते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत मैं आपको दिखाई देता हूँ, NCERT का ही दिखा देता हूँ। तो देखिए, तो ये है जो दोस्तों पूरे का पूरा खेल है। ठीक है, तो यहाँ से आपका वाटर जो है वो नीचे जाता है, नीचे जाने के बाद वो इस तरह से यहाँ पे फ्लो करने लगता है, और जब वो फ्लो करता है तो फिर कुछ ना कुछ फीचर्स बनाता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे केव वाला फीचर बनाया हुआ है, सिंक होल्स बनाया हुआ है ना, तो ये कुछ चीजें यहाँ पे बन जाती हैं। तो ये जो ग्राउंड वाटर के द्वारा जो Landforms बनते हैं इन्हें क्या कहते हैं, इन्हें कहते हैं karst topography, K A R S T, karst topography. क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो आपका बाल्कन रीजन है, बाल्कन रीजन जैसे आपका बुल्गारिया, युगोस्लाविया है ना, वो पार्ट पार्ट करके है, तो बाल्कन रीजन में वहां पे एक खास जगह है जिसे कहा जाता है कार्स्ट, उस रीजन के नाम पे ही इसका नाम पड़ा है कार्स्ट टोपोग्राफी, क्योंकि वहां पे बहुत ही, वहां की जो रॉक्स है ना उसके अंदर काफी ज्यादा लाइमस्टोन और डोलोमाइट पाया जाता है, जिसकी वजह से वहां पे इस एक पेक्यूलियर बड़ी अजीबो गरीब तरह की बहुत सारी केव्स आपको देखने को मिलती हैं, अंडरग्राउंड केव्स आपको देखने को मिलती हैं बहुत सारी, तो वो सारा कार्स्ट टोपोग्राफी आपकी होती है। अब देखते हैं कि ग्राउंड वाटर की वजह से इरोजनल फीचर कौन-कौन से बनते हैं। नाम यहाँ पे लिखा हुआ है pool, sink hole, lapis, limestone pavement etcetera etcetera. ठीक है, तो एक ही है ये सारा कुछ, थोड़ा थोड़ा नाम का फर्क है, थोड़ी थोड़ी लोकेशन का फर्क है, थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए होता क्या है, तो ये मान लो मैंने ये डायग्राम जो आपको दिखाया था, इसको हल्का सा एक बार दोबारा बना देता हूँ आपके लिए। <clears throat> अब ये देखिए थोड़ा सा होता क्या है, जैसे ये हमारी कोई रॉक है और ऊपर से जो है वाटर आता है, तो यहाँ से इस ये मटेरियल जो है धीरे धीरे, अब ये ऊपर से जो है वाटर आ रहा है धीरे धीरे यहाँ से, तो यहाँ पे अगर लाइमस्टोन है, कैल्शियम कार्बोनेट है, और अगर यहाँ पे डोलोमाइट है, तो वो क्या होगा, आपके ये जो वाटर है उसको सॉल्यूशन बना के धीरे धीरे नीचे लेके जाता रहेगा। तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा गड्ढा टाइप का बन जाता है इस तरह से, तो एक होल बन जाता है एक तरह से, ठीक है, सिंक बोलते हैं इसको। तो गड्ढा सा बन जाता है, धीरे धीरे ये गड्ढा जो है एकदम डीप होता रहता है और एक दिन ऐसा आता है ये पूरे का पूरा यहाँ पे सिंक होल बन जाता है। तो सीधी सी बात है, जब आपकी सोइल, आपकी रॉक का मटेरियल जब वो वाटर के साथ मिक्स होके नीचे जाता रहेगा तो ऊपर क्या बचेगा भैया, तो वो धीरे धीरे ऐसे सिंक क्रिएट होता रहता है ना। देखिए डायग्राम में यहाँ पे दिखाया हुआ है, तो ये देखिए, तो ये जो है वाटर यहाँ से जब जाता है तो धीरे धीरे किस तरह का शैलो होल क्रिएट हो जाता है, और जब ये शैलो होल थोड़ा सा बड़ा हो जाता है धीरे धीरे, तो ये किसका रूप ले लेता है, सिंक होल का रूप ले लेता है, सिंक होल है ना। ये देखिए, ये देखो, ये रहा सिंक होल, ये ना sink hole, sink hole, sink hole. तो कई बार ऐसा होता है जब ऊपर से आपका मटेरियल खत्म होने लगता है धीरे धीरे, और नीचे अगर कोई केव है, नीचे पहले से अगर कोई केव बना रखी है ग्राउंड वाटर ने, तो वो आपका बिल्कुल पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो सिंक होल बाद में जाके किसी केव से जाके मिक्स हो जाता है, है ना। इस डायग्राम में आपको ये समझ में आएगा ज्यादा। देखिए क्या कहता है, पहले ये रॉक ऐसी नहीं थी, पहले ये ऐसे जुड़ी हुई होगी पूरी तरह से, धीरे धीरे यहां से मटेरियल परकोलेट होता चला गया वाटर के साथ और यहां पे बन गया सिंक। लेकिन नीचे क्या था, नीचे केव थी, तो ये पूरे का पूरा सिंक हो गया और पूरे का पूरा जो है वो इम्प्लोड हो गया और वो केव का पार्ट बन गया। तो इस तरह से आपको यहाँ पे केव नजर आती है, ठीक है, केव नजर आती है। तो यही है आपका पूरा इरोजनल फीचर। तो आपके पहले ऐसे शैलो होल्स बनते हैं धीरे धीरे, फिर वो बड़ा सिंक होल बनता है, सिंक होल होने के बाद वो कोलैप्स हो जाता है ना। देखिए ये वाला पूरा पार्ट कोलैप्स हो गया और नीचे से केव पहले ही जा रही थी, तो वो पूरा केव का पार्ट बन जाता है। तो फ्यूचर में अगर कोई रेनफॉल होगा तो वो डायरेक्ट आपके जो है केव का पार्ट बन जाएगा, ठीक है। ये इस तरह से बनता है। तो खूब सारे सिंक होल आपको देखने को मिलते हैं। अभी देखिए एक एग्जांपल देखिए, ये रहा एक सिंक होल, ठीक है। देखिए कितना बड़ा सिंक होल है ये, यहाँ पे बल्कि इन्होंने सीढ़ियां भी लगा रखी हैं, कितना बड़ा सिंक होल है, है ना। ये देखिए सिंक होल, पिक्चर से आपको ज्यादा क्लियरिटी आ जाएगी, क्योंकि होता क्या है कि यहाँ पे जो रॉक्स हैं उनके अंदर कुछ ऐसा मिनरल है जो वाटर के अंदर सोल्यूबल होता है। यहाँ पे रेनफॉल कुछ एक्सेस में होती होगी जिसकी वजह से पूरे का पूरा वो सोल्यूशन हो गया और वो अंडरग्राउंड का पार्ट हो गया। एक चीज आपको और दिखाता हूँ, ये कोई भाई साहब है, पता नहीं जॉर्ज कुछ नाम है इनका, अमेरिका में थे, अपने घर में आराम से सो रहे थे रात को खाना वाना खा के।
जहां पे ये सो रहे थे इनके घर के अंदर पूरा पूरा जो सिंक होल हो गया और ये अपने बेड समेत जो है सिंक होल में चले गए और इतना ज्यादा नीचे चले गए, आज तक इनकी बॉडी रिकवर नहीं हो पाई क्योंकि ऊपर मिट्टी विट्टी आ गई पूरे का पूरा। तो ये अनफॉर्चुनेट डेथ इनकी होगी बिकॉज ऑफ द कैलिफोर्निया की, अ, न्यूज़ है, आप इसको गूगल जाके भी कर सकते हो कि American person died in sink hole. आपको पूरी कहानी पढ़नी है तो वो भी पढ़ सकते हो। तो सिंक होल बता के नहीं आते हैं, आपके पैरों के नीचे क्या हो रहा है आपको खुद नहीं पता है, कब वो जाके नीचे चला जाएगा। लेकिन आपको डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो वहीं पे होता है जहां पे आपके, अ, रॉक्स के अंदर अंडर, अंडर जो नीथ रॉक्स होती हैं वहां पे ऐसे मिनरल्स मिलते हैं जो वाटर के अंदर सोल्यूबल होते हैं, ठीक है। तो सिंक होल आपको समझ में आ गया। खैर, तो धीरे धीरे क्या होता है, जैसे मान लो यहाँ पे कोई एक सिंक होल है, अ, यहाँ पे कोई सिंक होल है, यहाँ पे सिंक होल है, यहाँ पे सिंक होल है, तो धीरे धीरे क्या होता है ये सिंक होल्स नीचे पूरा केव का पार्ट बन जाते हैं और ये आपस में मर्ज हो जाते हैं इस तरह से, ठीक है। तो ये सभी के सभी सिंक होल आपस में मर्ज हो जाते हैं, तो इसको कहा जाता है उवालास। क्या कहते हैं? उवाला कहते हैं। नीचे जब केव जा रही होती है ये सिंक होल उसका पार्ट बन जाते हैं, दिस इज कॉल्ड उवाला। और ये बीच में जो थोड़ा सा लैंडफॉर्म आपको नजर आ रहा है इनके बीच में, इसको कहते हैं लेपीज, ठीक है। यही पूरे का पूरा इसने यहाँ पे बता रखा है और इसमें कुछ एक्स्ट्रा इसने नहीं दिया है। इरोजनल फीचर में घुमा फिरा के बार बार वही बात कह रहा है, बस आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए, ठीक है। कहता है anybody stepping over such pools would go down like it happens quicksand. देखिए क्या कई बार ऐसा होता है ना कि हम लोग जैसे कहीं पे जा रहे होते हैं, बारिश का सीजन होता है, कोई गड्ढा वहां पे बना होता है, लेकिन उस गड्ढे के ऊपर पानी होता है, तो हमें लगता है यार ये गड्ढा बहुत ज्यादा गहरा नहीं है, और उसमें हम लोग बाइक वाइक डाल देते हैं पार करने के लिए, और पता लगता है गड्ढा बहुत गहरा था और आप सीधा नीचे चले जाते हो। तो कई बार ऊपर से देखने से नहीं पता लगता। तो ये जो आपके सिंक होल्स होते हैं ना, कई बार ये कुछ पानी वानी से या थोड़ी बहुत मिट्टी से ढके होते हैं, अंदर से पूरा खोखला होता है, लेकिन आपको देखने में ऐसा लगता है कुछ नहीं है, तो आप उसके बिल्कुल नीचे चले जाते हो। तो कहता है the term doline is sometimes used to reflect the collapsing, ठीक है। ये तो ये कोलैप्सिंग आपको बता दिया, ये रहे आपके कोलैप्सिंग, ठीक है। ये उवाला वाले पार्ट जो है ये भी कोलैप्सिंग का ही पार्ट है, तो इसे कभी-कभी जो है आप डोलाइन भी कह सकते हो। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें यहाँ पे बता रखी हैं और कोई, कोई ब-, बहुत खास चीज़ नहीं है, ठीक है। वही लैपीज के बारे में जो मैंने आपको बताया वही सब कुछ है। केव के बारे में भी आपको बता दिया मैंने कि जो अंडरग्राउंड जो वाटर होता है तो धीरे-धीरे वो, अ, जो ये लेयर्स होती हैं इनको काटना शुरू कर देता है, ठीक है। तो इन जैसे ये लेयर्स हैं इनको काटना शुरू कर देता है और यहाँ से जो वाटर हॉरिजॉन्टली फ्लो करता है, तो अब जब वो वर्टिकली, अ, मिनरल्स को अ, ले बाहर रिमूव कर देता है तो हॉरिजॉन्टली भी रिमूव करेगा। तो धीरे-धीरे यहाँ से जो है हॉरिजॉन्टली मटेरियल रिमूव होता रहता है वाटर के साथ और वो कहीं आगे चला जाता है। तो यहाँ पे बन जाती हैं आपकी केव्स, ठीक है। तो वो देखिए केव के बारे में ही, अ, डायग्राम ऊपर दिया हुआ केव का, तो आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है।
तो ये होती हैं आपकी इस तरह से केव, ये अंडरग्राउंड पाई जाती हैं सबकी सब, ठीक है, केव। अब तो वही सब कुछ बता रखा है, वाटर परकुलेट्स, हॉरिजॉन्टली मूव करता है, लॉन्ग नैरो गैप होता है केव्स के बीच में एंड ऑल दैट, है ना। Caves having openings at the both end are called tunnels. तो जब केव इस तरफ भी ओपनिंग होती है, दूसरी तरफ भी ओपनिंग होती है, तो बीच में जो केव होती है उसको क्या बोलते हैं, टनल बोलते हैं। सीधी सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। अब बात करता है डिपोजिशनल फीचर्स के बारे में कि अंडरग्राउंड वाटर कौन कौन से डिपोजिशनल फीचर्स बनाता है। तो अब वो कहीं से जब इरोजन करके लेके जाएगा तो कहीं ना कहीं उसको डिपॉजिट भी करेगा ग्राउंड वाटर, ऐसा तो नहीं हमेशा उसको अपने पास ही रखेगा, राइट। उसके बारे में ही पूरी बात करता है। तो deposition, evaporation and all that. अब देखिए, जब वो वाटर परकुलेट हुआ था वर्टिकली और जब वो हॉरिजॉन्टली वहां पे फ्लो कर रहा था अपनी रॉक्स के बीच में, तो वहां से जो मिनरल था जो उसके अंदर सॉल्यूशन बन गया था, वो मिनरल हमेशा वाटर के अंदर नहीं रहेगा, कहीं ना कहीं वो मिनरल को डिपॉजिट करेगा ही करेगा। अब उसके कई सारे तरीके हो सकते हैं। एक तरीका ये भी हो सकता है कि बिकॉज ऑफ इवेपोरेशन, अगर वो ग्राउंड वाटर कहीं चला जाएगा, उसको हम लोग वहां से एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, या किसी लेक के अंदर जाके वो डिपॉजिट होता है और बाद में जब इवेपोरेशन होता है तो इवेपोरेशन से पानी तो पूरे का पूरा इवेपोरेट हो जाता है, पीछे क्या बचता है, सॉल्यूशन मिनरल्स बचते हैं। तो पीछे आपका बचेगा वही कैल्शियम कार्बोनेट बचेगा, आपका जो है आ, आपका जो है एसिड बचेगा, कार्बोनिक एसिड पीछे से रह जाएगा, है ना, लाइमस्टोन आपका पीछे से रह जाएगा, तो वो पीछे चीजें आपकी रह जाती हैं। बात करता है कि इस केव के अंदर क्या होता है। अगर आप देखिए, डेफिनेटली आप कभी केव के अंदर नहीं गए होंगे। अगर अंडरग्राउंड वाटर की केव की अगर आपने यात्रा करनी है तो अंडमान निकोबार में शायद एक दो केव वहां पे पाई जाती हैं, अदरवाइज इंडिया में बहुत ज्यादा लाइमस्टोन वाली रॉक्स मिलती नहीं है, so that is why north east में कई जगह मिलती हैं, अंडमान निकोबार वगैरह में। खैर, अब हम थोड़ा सा उस केव के अंदर जाके देखते हैं वहां पे क्या है। देखिए, जब आप केव के अंदर जाते हो ना, तो जैसे ये एक केव है, ठीक है, तो जब इस केव के अंदर जाओगे ना, आपको कुछ इस तरह की चीजें नजर आएंगी। तो कुछ जो फीचर्स हैं ना, वो आपको ऊपर से नीचे की तरफ इस तरह से हैंगिंग पोजीशन में नजर आएंगे, ठीक है, हैंगिंग पोजीशन में। और कुछ फीचर्स ऐसे होंगे जो ग्राउंड से जो है ऊपर की तरफ इस तरह से उठे हुए होंगे। कुछ फीचर्स आपको इस तरह से नजर आते हैं, जैसे ये, ये भी एक केव है, ठीक है, तो ये तो पिलर है। तो जैसे जो बरगद का पेड़ नहीं होता है कि बरगद के पेड़ पे वो जो है लटके रहते हैं, वो उसकी टहनियाँ वगैरह कुछ लटकी रहती हैं ना, तो it is something like that. तो जब आप केव्स केव्स में जाते हो तो उसके रूफ से, सीलिंग से कुछ चीज ऐसे नीचे लटके रहते हैं फीचर्स, और कुछ उसके ग्राउंड से भी रेज्ड पोजीशन में होते हैं। तो ये जो ऊपर वाले ये वाले हैं ना, और जो नीचे वाले रहते हैं, इनका जो है अलग अलग नाम है। देखिए, जो कि ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं उन्हें कहते हैं स्टेलेक्टाइट्स। क्या कहते हैं? स्टेलेक्टाइट। ये आपको याद रखना है कि stalactites hang as icicles of the different diameters.
हैंग करते हैं, और जो स्टेलेगमाइट होते हैं वो फ्लोर से ऊपर की तरफ राइज करते हैं, ठीक है। फ्लोर से ऊपर की तरफ जो जाते हैं वो स्टेलेगमाइट होते हैं। देखिए इसको याद करने का तरीका क्या है, स्टेलेगमाइट में क्या आता है, लेग ना, ये आपने याद रख लेना है, लेग। तो लेग तो भैया नीचे से ऊपर की तरफ ही चलती है ना, इंसान की जो लेग्स होती हैं नीचे से ऊपर की तरफ होती हैं, तो बस ये आपने याद रख लेना है। तो स्टैलेगमाइट अगर आपके याद रहेगा तो स्टैलेक्टाइट तो अपने आप ही याद हो जाएगा। तो ये हमारे कुछ डिपोजिशनल फीचर्स होते हैं। अब आप बोलोगे सर ये डिपोजिशन कैसे होता है? देखिए वही जो सॉल्यूशन जो वाटर के अंदर मिक्स्ड होता है धीरे धीरे वही अक्यूमुलेट होने लगता है और उसी अक्यूमुलेशन से ये बनता है। कई बार ऐसा होता है कि ऊपर वाले जो स्टैलेक्टाइट थे और नीचे वाले जो स्टैलेगमाइट थे ये आपस में जुड़ जाते हैं, तब बन जाता है हमारा पिलर या फिर कॉलम, ठीक है। जैसे इस पिक्चर में आपको दिखाया था, तो ये देखिए ये रहा आपका इधर, देखिए ये है आपका पिलर या फिर कॉलम। और लोग यहाँ पे मस्ती करने आते हैं, देखो आराम से ऐश कर रहे हैं, फोटो वोटो क्लिक करेंगे। यहाँ पे गर्मी का, बाहर अगर गर्मी होगी तो अंदर एकदम ऐश करेंगे। रिस्क यहाँ पे है, रिस्क है, ये ऊपर वाला जो है सीलिंग कभी भी गिर सकती है, लेकिन रिस्क में और एडवेंचर में ही तो मजा है, है ना। ये थोड़ा सा फॉरेन कंट्री में लोग ज़्यादा ही थियरी की बात करते हैं, इंडिया में तो you know थोड़ा सा इतना ज़्यादा रिस्क टेकिंग हम लोग नहीं होते हैं, कुछ लोग होते होंगे। खैर, तो ये चीज़ पूरी की पूरी आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गई होगी कि ये जो परकुलेट होता है वाटर, बाद में वो अंडरग्राउंड वाटर का पार्ट बन जाता है और यहीं पे आपकी केव भी बन जाती है, ठीक है, केव, और पानी बाद में जो है पानी बाद में निकल जाता है, ठीक है। तो वही पूरी सी छोटी छोटी सी चीज़ें यहाँ पे थी और इससे ज़्यादा कुछ इसमें खास मुझे लगता नहीं है। आ, तो that was all about underground water. Now let's talk about the glaciers, ठीक है। ग्लेशियर्स तो जो हमारे एक्सोजेनिक एजेंट्स थे, जियोमॉर्फिक प्रोसेस वाले एजेंट्स, ठीक है, वाटर हम लोगों ने कर लिया, रिवर वाला है ना, अंडरग्राउंड वाटर भी हम लोगों ने कर लिया। अब हम लोग करेंगे ग्लेशियर के बारे में, ठीक है। ग्लेशियर कौन कौन से फीचर क्रिएट करते हैं? देखिए ग्लेशियर क्या होता है, you very well know, glacier is nothing but the river of ice, है ना। देखिए ये रही, it's a river of ice. Hundred and hundred of kilometre जो है वाइड और लेंथ में ग्लेशियर हो सकता है, बहुत बड़े बड़े ग्लेशियर होते हैं। तो ये आपको दिखता है यहाँ पे, देखिए ये माउंटेन्स हैं, माउंटेन के बीच में जो ये वैली है, इस पूरी वैली के अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको आइस दिखाई देता है। यही होता है हमारा ग्लेशियर। और जैसे आपकी रिवर फ्लो करती है वैसे ही आपका ग्लेशियर भी फ्लो करता है। रिवर जो है हमेशा हाई स्लोप से लो स्लोप की तरफ फ्लो करती है, इसी तरह से आपका ग्लेशियर भी ग्रेडियंट के ऊपर फ्लो करता है। लेकिन as compare to a river हमारे जो ग्लेशियर्स होते हैं इनकी जो वेलोसिटी होती है काफी कम होती है, ठीक है। एक आधा सेंटीमीटर, एक आधा मीटर, दो मीटर वो दिन भर में खिसकते हैं, अदरवाइज वो मोस्टली कांस्टेंट ही होते हैं। बट ग्लेशियर मेरे ख्याल से भी आपको समझ में आ गया होगा। तो जैसे ये ऊपर जो देख रहे हो आपको, ये आपका पूरा ग्लेशियर है और you know very well know कि ग्लेशियर का जो मास होता है वो बहुत ज्यादा होता है। और ये है आपका ग्लेशियर का बॉटम, ठीक है, और ये है आपकी ग्लेशियर की डायरेक्शन। तो ग्लेशियर के बॉटम पे जो रॉक्स होती हैं दोस्तों, यहाँ पे तो अब्रेशन की वजह से और प्लकिंग की वजह से, देखिए तोड़ देता है भैया, वजह से हथौड़ा होता है ना, जब आप रॉक के ऊपर हथौड़ा मारते हो तो उसमें से ऐसे टूट जाती है आपकी रॉक्स, है ना। यही होता है क्योंकि इसका भारी इतना ज्यादा होता है ना ग्लेशियर, इसका मास इतना ज्यादा होता है कि उसको तोड़ देता है। इसे कहते हैं प्लकिंग, ये हमने पहले भी किया था, है ना, प्लकिंग। तो अब्रेशन की वजह, अब्रेशन क्या होता है? अब्रेशन मतलब ये जब रॉक्स आपस में टकराती हैं, कोलाइड करती हैं, तो वो टूट जाती हैं फर्दर स्मॉलर फ्रेगमेंट्स में, that is called the abrasion. And plucking we very well know कि जो आपके ग्लेशियर होता है उनको तोड़ता है, दैट इज कॉल्ड प्लकिंग, ठीक है। तो थोड़ा सा तो यही हो गया। तो, अ, बताता है ग्लेशियर क्या होता है। अ, ग्लेशियर जो है masses of the ice, masses of the ice moving as the sheet over the land, continental glacier और the piedmont glacier if the worst resides और the linear flow down the slope of the mountain in a broad trough like valley is called glacier. तो आपकी जो वैली होती है उसमें से फ्लो करता है, it is river of ice. आपके NCERT में जो है वो ब्लैक एंड व्हाइट डायग्राम दिया हुआ तो इतना अच्छे से दिखेगा नहीं, तो मैंने आपको वैसे बता दिया। बहुत स्लो होता है, ठीक है, ग्रेविटी की वजह से फ्लो करता है, ठीक है, तो you very well know that. Erosion by glacier is tremendous, बहुत ज्यादा इरोजन होता है। Why? Because of the weight, weight बहुत ज्यादा था। प्लकिंग के बारे में आपको मैंने बता दिया है, अब्रेजन और प्लकिंग दोबारा से बता रखा है इसने, ठीक है, तो वही छोटी छोटी चीजें ये बोल रहा है, तो रिपीटेड होता है सब कुछ। तो कहता है as glacier continue to move, जैसे जैसे ग्लेशियर कंटिन्यू करता रहता है, debris gets removed, divides get lowered and eventually the slope is reduced. तो धीरे धीरे देखिए, जो काम विंड का होता है, जो काम हमारी रिवर का होता है, वही काम आपके ग्लेशियर का होता है। तो धीरे धीरे because of the erosion, because of the plucking, आपका जो जो लेवल है ना ग्राउंड वाटर ये वाला, ये स्मूथ होने लगता है, है ना। और एक दिन ऐसा आएगा जब ये पूरी तरह से इसके बराबर में लेवल हो जाता है, जब इसकी पूरी प्लकिंग हो जाती है, अब्रेजन, इरोजन सब कुछ हो जाता है, है ना, उसके बारे में बात कर रहा है। Now let's talk about the erosional features which are created by the glaciers. कौन कौन से फीचर होते हैं जो इरोजन की वजह से बनते हैं, फिर हम लोग डिपोजिशन वाले भी करेंगे। तो इरोजन की वजह से जो पहला फीचर बनता है वो होता है, उसे बोलते हैं cirque, C I R Q U E, cirque बोलते हैं। देखिए सबसे कॉमन फीचर होता है कर्क। तो आपकी जो माउंटेन रेंज होती है, तो माउंटेन रेंज के नीचे वाला जो पोर्शन होता है, बेसिकली जैसे आपका माउंटेन रेंज है और ये आपके बीच में क्या नजर आ रही है, ये व्हाइट कलर वाला, ये आपका पूरा ग्लेशियर, ग्लेशियर है, ठीक है। तो कई बार जो विंटर के सीजन में ये पूरा भर जाता है, तो ये ऊपर वाला जो पार्ट होता है ना, ये आपका पूरे, इसको कर्क बोलते हैं, ठीक है। जो हेडवर्ड होता है पीक की तरफ, this is called your cirque, ठीक है, याद रहेगा आपको। देखिए NCERT में भी यहाँ पे दिखा रखा है, ये देखिए, तो ये आपकी वैली होती है यहाँ पे, और यहाँ पे वैली के अंदर से जो है वो आपका ग्लेशियर यहाँ से फ्लो कर रहा है इस तरह से, और ये जो पार्ट होता है आपका ऊपर वाला, इसे बोलते हैं कर्क, ठीक है।
This is called your cirque. तो वही है बस। द अब देखिए समझ में आपको आ गया, थोड़ा सा बता देता हूँ बस NCERT में क्या लिखा हुआ है। कहता है द मोस्ट कॉमन लैंडफॉर्म होता है, अगर एग्जाम में पूछ ले तो बता सकते हो कहाँ होता है। It is found at the head of the glacier valley. तो ग्लेशियर वैली के बिल्कुल ऊपर की तरफ आपको देखने को मिलता है। And, uh, the accumulated ice cut these cirque while moving down. तो जैसे जैसे वो नीचे की तरफ मूव करता रहता है तो हमारी वैली को कट करता रहता है और हमारी वैली जो है वो डीप हो जाती है, लॉन्ग हो जाती है और वाइड हो जाती है, ठीक है। और इसके दोनों तरफ क्या होता है, दोनों तरफ दीवारें होती हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ना, दीवारें देखो तो बीच में वैली होती है, दोनों तरफ दीवारें होती हैं। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। कई बार जो है यहाँ पे कुछ लेक्स वगैरह भी आपको देखने को मिल सकती हैं। देखिए जब क्लाइमेट चेंज की वजह से समझ लीजिए जब ये पूरे का पूरा जो ग्लेशियर जो खाली हो जाता है तो कई बार इस कर्क में आपको लेक्स भी देखने को मिलती हैं। अब तो देखिए आइस तो सारा मेल्ट हो गया तो पीछे से क्या बचेगा, वाटर ही बचेगा, है ना। तो वहाँ पे आपको कुछ लेक्स भी आप देख सकते हो, जैसे यहाँ पे ये कुछ लेक्स आपको दिख रही होंगी आपके डायग्राम में, है ना। इस तरह से आप वो बात कर रहा है। अब कहता है horns and the serrated ridge, ठीक है। हॉर्न क्या है, ये रहा आपका हॉर्न। तो जो हॉर्न क्या होता है, जब आपके जो ग्लेशियर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा जब इरोजन कर देते हैं तो फाइनली आपकी जो माउंटेन होती है जो बिल्कुल पीक पे होती है, है ना, वही बच जाता है, इसे कहते हैं हॉर्न। जैसे माउंट एवरेस्ट का हॉर्न होता है, जितनी भी बड़ी बड़ी जो माउंटेन्स होती है जहाँ पे ग्लेशियर्स प्रेजेंट होते हैं वहां पे आपको हॉर्न्स देखने को मिलेंगे। तो horn is actually nothing but this is the highest point of a mountain, ठीक है, ये आपको वहां पे देखने को मिलता है। तो उसके बारे में ही यहाँ पे पूरी इसने बात बता रखी है कि मतलब ऐसा है ना कि जैसे एक माउंटेन ये है, कहाँ इसको मैं कहीं आपको ऐसे बना के दिखा सकता हूँ, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से रहता है कि देखो ये कुछ इस तरह से रहता है। तो जैसे एक वैली हमारी यहाँ पे, तो एक कर्क हमारा ये हो गया इधर, ठीक है, एक कर्क हमारा यहाँ पे ग्लेशियर ये हो गया और एक ग्लेशियर हमारा यहाँ पे ये हो गया। तो ये ग्लेशियर क्या करता है, धीरे धीरे इसकी जो वॉल्स होती हैं उनको इरोड करता रहता है और फिर फाइनली आपको इस तरह से पीक नजर आता है ना, इसे हम लोग क्या कहते हैं, हॉर्न कहते हैं, ठीक है। तो हाईएस्ट माउंटेन पीक जो एल्प्स में आपको मिलेंगे, हिमालयज में भी आपको देखने को मिलते हैं ना, उसके बारे में ये पूरी बात कर रहा है। फिर कहता है glacier valleys and the troughs. देखिए वैली के बारे में कोई बताने की आपको जरूरत नहीं है, ग्लेशियर वैली हमारे सामने ही है बिल्कुल, है ना, जहाँ से ग्लेशियर फ्लो करते हैं। ये भी देखो पूरा ये ग्लेशियर वैली है, ये भी आज आपको नजर आ रही है ना, ये वाला बीच वाला पार्ट, ये भी आपकी ग्लेशियर वैली है, ये भी आपकी ग्लेशियर वैली है, इसको हैंगिंग वैली बोलते हैं, ठीक है। इसे जो है हम लोग हैंगिंग वैली कहते हैं बेसिकली। आगे करेंगे, लेकिन आप देख ही गए होंगे तो ये आपका पूरे का पूरा वैली होता है, ठीक है। तो उसके बारे में बात कर रहा है। कहता है ग्लेशिएटेड वैली ज्यादा ट्रफ लाइक और the U shape with broad floor and the relatively smooth and the steep side. तो देख सकते हो आप जैसा कि वैली में तो कंपैरेटिवली स्मूथ साइड होती हैं, ठीक है, और ये जो बेस होता है काफी ज्यादा ब्रॉड होता है। देखिए पिक्चर में शायद आपको इतना नजर ना आए, लेकिन एक्चुअल में ये बहुत बड़ा होता है, बहुत बहुत बड़ा होता है। इंसान अगर यहाँ पे खड़ा होगा ना आपको दिखाई भी नहीं देगा, इतना छोटा सा आपको नजर आएगा, ठीक है, बहुत बड़ा होता है।
तो फिर ये कुछ हैंगिंग वैली की बात करता है। देखिए हैंगिंग वैली का मतलब ये होता है कि जब आपकी वैली एकदम से एब्रप्टली खत्म हो जाती है और एकदम से लो लैंड आ जाता है तो वहां पे आपको हैंगिंग वैली नजर आती है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कंप्लीटली, ये देखिए आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये ऊपर वाली जो ये वैली है, यहाँ पे ये जो वैली आपको दिख रही है जहां से ग्लेशियर आता है, ये वैली एकदम से ऐसे हैंग कर रही है क्योंकि नीचे जो है एकदम से कोई लेक आ सकती है, कोई ओशियन आ सकता है, है ना। तो हाइयर जो लैटिट्यूड्स होते हैं, आर्कटिक, अंटार्कटिका, उधर आप नॉर्वे वाले रीजन में, है ना, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में, वहां पे आपको इस तरह की हैंगिंग वैलीज देखने को मिलती हैं। तो सम, विंटर में ये पूरे का पूरा यहाँ पे स्नो होता है, ये वैली पूरी भरी होती है, लेकिन समर वाले, समर के टाइम पे थोड़ा मेल्ट हो जाता होगा और ये आपको वैली इस तरह से हैंगिंग वैली होती है, ठीक है। तो this is called your hanging valley, तो वो थोड़ा समझ जाओगे। और कई बार ऐसा होता है कि हैंगिंग वैली जो होती हैं या फिर जो हमारी वैलीज होती हैं, इनके अंदर जो है वो ओशियन का वाटर आ जाता है, ठीक है, जिसे हम लोग फ्योर्ड कहते हैं। देखिए ये दिखा देता हूँ आपको यहाँ पे, तो देख सकते हो आप कम्प्लीटली ये हमारा ग्लेशियर है, ठीक है, ग्लेशियर है और ये जो है वैली बॉटम है। तो जब ये ग्लेशियर जो है डिस्ट्रॉय हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो आपके जो सी है, सी का पानी जो है इस वैली के अंदर घुस जाता है, ठीक है। और ये जब इस पानी, पानी घुस जाता है तो इसे हम लोग फ्योर्ड बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, फ्योर्ड्स। चलिए, तो ये हो गया हमारे कुछ इरोजनल फीचर्स, ठीक है। कौन कौन से किए हम लोगों ने, हमने ग्लेशियर वैली के बारे में पढ़ा, ठीक है, हम लोगों ने हॉर्न्स के बारे में पढ़ा, कर्क के बारे में पढ़ा, ठीक है, कुछ कुछ चीजें हैं ये। Now let's talk about the depositional feature. अब ग्लेशियर ने इरोजन तो कर दिया, अब वो मसाला मटेरियल जो लेके जाएगा भैया कहीं तो उसको डिपॉजिट भी करेगा। Now let's talk about that. कहता है the unassorted coarse and the fine debris. Unsorted का मतलब ये होता है कि यहाँ पे जो मोटे ऑब्जेक्ट्स होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं, जो बारीक वाले होते हैं, मतलब जो फाइन पार्टिकल्स होते हैं, दोनों का मिक्सचर होता है, सॉर्टेड नहीं होते हैं, अनसॉर्टेड होते हैं, है ना। Fine debris by the melting glacier is called the glacial till. तो आपका जो ग्लेशियर होता है ना, जैसे यही है आपका ग्लेशियर, मान लो, वही मान लो कि है ग्लेशियर ये, तो यह हमारा जो प्यारा सा ग्लेशियर होता है ना, ये देखिए इस ग्लेशियर के अंदर प्लकिंग से या अब्रेशन से जो भी मिक्स हुआ है वो अनसॉर्टेड होता है। लेकिन जब ये ग्लेशियर का पानी, आइस जो है वो मेल्ट हो जाता है, पीछे क्या रह जाता है, पीछे ये पार्टिकल्स रह जाते हैं, इसको ही हम लोग कहते हैं ग्लेशियल टिल। क्या कहते हैं, ग्लेशियल टिल। एंगुलर शेप के होते हैं, ठीक है, एंगुलर शेप के होते हैं बिकॉज लगातार इनको बहुत भारी भरकम इरोजन होता रहता है उसकी वजह से। कहता है streams form by melting ice at bottom sides और द लोअर एंड्स। कई बार यहाँ पे आपको आ, कुछ रिवर्स वगैरह भी नजर आती हैं क्योंकि जब पानी मेल्ट हो जाता है, ठीक है, तो एज अ रिवर भी फ्लो करने लगता है, उसके बारे में बात कर रहा है। फिर कहता है कि such glacier fluvial deposits are called the outwash deposits. तो धीरे धीरे वो जो डिपॉजिट्स, जो सेडिमेंट्स होते हैं, जो रॉक्स पार्टिकल्स होते हैं, वो वहां से रिमूव हो जाते हैं बिकॉज जो वाटर होता है, जो मेल्टेड वाटर होता है, उसके अंदर काफी पावर होती है, तो मेल्ट वाटर उसको बहा के ले जाता है और उसको डिपॉजिट कर देता है, जिसे कहते हैं आउटवॉश डिपॉजिट। डायग्राम में आपको देखोगे तो ज्यादा समझ में आएगा, ठीक है। देखिए हम्म, कहाँ दिखाऊं आपको, कई सारे डायग्राम थे अपने पास, वो दिक्कत नहीं है। हाँ, ये देख सकते हो आप, देखिए, ठीक है। तो ये जो हमारा ऊपर जो व्हाइट कलर का आपको नजर आ रहा है, ये आपका पूरा ग्लेशियर है। अब ग्लेशियर से जो वाटर मेल्ट होगा वो अपने साथ क्या लेके आएगा, ग्लेशियर टिल लेके आएगा, और उसको जो है वो बाद में जाके डिपॉजिट कर देता है। देखिए यहाँ पे उसने डिपॉजिट कर दिया, ठीक है, इधर डिपॉजिट कर दिया, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, आउट वॉश बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आउट वॉश, ठीक है। चलिए चलिए, तो ये देखिए आउट वॉश प्लेन यहाँ पे लिखा हुआ है, आउट वॉश प्लेन। तो ये यहाँ पे आपका आउट वॉश, तो यहाँ से बह के जो पार्टिकल्स आए थे वो यहाँ के डिपॉजिट हो गए। So this is called your outwash deposits, ठीक है। तो रफली स्ट्रेटिफाइड होते हैं, मतलब कोई ऐसा फिक्स नहीं होता, मिक्स मिक्स होते हैं, कोर्स वाले, फाइन वाले, मीडियम साइज वाले, सब मिक्स होते हैं, ठीक है। फिर कहता है बात मोरेन्स की बात करता है, कहता है they are the long ridges of the deposits of the glacial till. जब ग्लेशियल टिल डिपॉजिट हो जाते हैं कहीं पे तो एक रिज टाइप का बना देते हैं। The terminal moraines are long ridges of the debris deposited at the end of the glacier. Basically moraine क्या होता है, जो वो सॉलिड पार्टिकल्स की मैं बात करूँ तो जो बड़ी बड़ी रॉक्स होती हैं, कंपैरेटिवली जो बड़ी रॉक्स होती हैं उनको मोरेन कहा जाता है। Moraine is nothing but the deposits which are done by the glaciers as a part of sediment, ठीक है, तो उसे कहा जाता है मोरेन। फिर कहता है lateral moraines form along the side. देखिए थोड़ा सा डायग्राम से समझाऊंगा ज्यादा समझ में आएगा, यहाँ से मतलब नहीं है कोई ज्यादा। देखिए कौन सा डायग्राम लूँ आपके लिए, आपके ये ले लेता हूँ, देखिए, ठीक है। तो ये है, देखो जो ब्लू कलर से मैं थोड़ा आपको नजर आ रहा है, ये हमारा ग्लेशियर है, तो ये है आपका ग्लेशियर फ्लो। तो इस साइड में जो है ग्लेशियर फ्लो कर रहा है। अब ये इस ग्लेशियर के अंदर बहुत सारे ग्लेशियर टिल होगा। जब वो ग्लेशियल टिल बिल्कुल एंड में जाके यहाँ पे देखिए डिपॉजिट हो जाता है तो इसे कहते हैं टर्मिनल मोरेन। जब वो इसके साइड में जाके डिपॉजिट होता है, यहाँ पे ये देखिए साइड में, ठीक है, यहाँ पे और यहाँ पे, इसे कहते हैं लेटरल मोरेन। और जब वो दोनों के बीच में डिपॉजिट होता है यहाँ पे, इसे कहते हैं मीडियल मोरेन। तो डायग्राम से आपको याद रहेगा, ठीक है, डायग्राम से आपको याद रहेगा। तो एक हो गया आपका लेटरल, एक हो गया आपका टर्मिनल, एक आपका मीडियल। नाम से ही समझ में आ गया होगा। टर्मिनल मतलब जो बिल्कुल एंड में होता है, मीडियल मतलब जो बीच में होता है, लेटरल मतलब जो साइड्स में होता है, क्योंकि लेटरल का मतलब होता है साइड्स, ठीक है। तो ये पूरे का पूरा उसके बारे में इसने बता रखा है। ये आपका जो है ग्राउंड मोरेन्स हैं, सेंटर के अंदर जो होता है वो आपका जो है मीडियल मोरेन होता है। तो वही सारे के सारे चीजें इसने एक्सप्लेन की हैं जो मैंने अभी आपको डायग्राम से बताई हैं, ठीक है। फिर एक बात करता है कि इसके बारे में, एस्कर्स के बारे में बात करता है। एस्कर क्या होता है? When glaciers melt in summer the water flows on the surface of the ice और the seeps down along the margins or even move through the holes in the ice. These water accumulates beneath the glacier and flow like streams in the channel beneath the ice. These are called eskers. देखिए एस्कर्स आपको सच में बताऊं तो ग्राउंड पे एज सच नजर नहीं आते हैं, ग्राउंड पे एज सच नजर नहीं आते हैं। देखिए इसने तो शायद यहाँ पे नहीं दिखाया होगा एस्कर्स के बारे में। देखिए ऊपर इसने लिखा हुआ है, लेकिन एक्चुअली होता क्या है, जब आपका ग्लेशियर, देखिए वही डायग्राम मैं आपको लेके चलता हूँ, हम्म, ये वाला नहीं, ये वाला, तो होता क्या है समर के टाइम में क्या होता है कि आपके ग्लेशियर का बहुत सारा वाटर मोस्ट प्रोबेबली जो ऊपर वाला होता है जहां पे सनलाइट डायरेक्ट हिट करती है, ये मेल्ट हो जाता है। अब ये मेल्ट होने के बाद कहाँ जाएगा, इसके पास दो ही रास्ते हैं। एक रास्ता तो ये है कि इस ग्लेशियर के ऊपर जो है वो आराम से चुपचाप फ्लो करता रहे। दूसरा एक तरीका ये होता है इसके पास कि अगर इस ग्लेशियर के अंदर कुछ क्रैक्स वगैरह पड़े होते हैं तो उन क्रैक्स में से वो नीचे परकुलेट हो जाता है, मतलब नीचे आके डाउनवर्ड मूवमेंट होती है। एक बार जो वो नीचे आ गया तो आपके जो ग्लेशियर का जो बॉटम होता है वो यहां पे फ्लो करना शुरू कर देता है and it looks like a river. This is called esker. ठीक है, तो esker is nothing but some kind of river which is flowing at the bottom of a particular glacier. ठीक है, जिसे हम लोग एस्कर कहते हैं। ठीक है, बस ये पूरे का पूरा जो इसने बातें बता रखी हैं आ, ये वही है जो मैंने आपको बताया है। ठीक है, फिर कहता है आउटवॉश प्लेन। आउटवॉश प्लेन क्योंकि आपको आउट आउटवॉश जो है डिपॉजिट्स के बारे में पता है तो आउटवॉश प्लेन भी वही होते हैं। मैंने आपको अभी दिखाया था डायग्राम में आउटवॉश प्लेन, बार बार आपको देखिए ये रहा आपका आउटवॉश प्लेन, है ना, आउटवॉश प्लेन। तो आपके जो ये इधर जो ग्लेशियर से जो टिल आती है, धीरे धीरे जो आपका जो वाटर होता है वो उनको नीचे आके डिपॉजिट कर देता है, और यहाँ पे जब डिपॉजिट करता है these are called outwash plains. ठीक है, आउटवॉश प्लेन। तो कहता है the plain at the foot of the glacier mountain, है ना, which is called outwash plain. Generally क्या होता है, समर के महीने में बनते हैं या ये तो, या फिर जब ग्लेशियल पीरियड हुआ करता था मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले, अभी तो वो खत्म हो गया है, अभी तो वार्मिंग पीरियड चल रहा है, तो उस समय में जो ग्लेशियर हुआ करते थे they melted and they melted almost permanently, so now they do not exist. तो व्हाट हैपेंस, उनका जो डिपॉजिट था now that deposit make the outwash plain at the bottom of the glacier mountain. ठीक है, now let's talk about the drumlins. अब ये ड्रमलिन क्या होता है, कहता है drumlins are the smooth oval shape ridge like features composed mainly of the glacial till. अब ग्लेशियल टिल मतलब आप समझ ही गए होंगे, जो वाटर के अंदर सेडिमेंट्स होते हैं बेसिकली। जैसे जैसे वो आगे बढ़ते रहते हैं तो कई बार ऐसा होता है वो बीच में ही कहीं जाके डिपॉजिट हो जाते हैं। ठीक है, जैसे ये आपको ऊपर ग्लेशियर है ये वाला, तो यहां से टिल आया और वो बीच में कहीं जाके डिपॉजिट हो गया। जैसे हमारे रिवर के अंदर नहीं होते क्या रिवर आइलैंड्स, है ना, अभी तो हम लोगों ने देखा था, तो जब आपकी डिस्ट्रीब्यूटरीज बनती हैं इस तरह से जो है कई बार वो ड्रमलिन्स इस तरह से डिपॉजिट हो जाते हैं। ठीक है, जिन्हें कहते हैं ड्रमलिन्स। तो ये थोड़ा सा उसी जैसा है जैसा रिवर के अंदर बना था। ठीक है, तो ड्रमलिन समझ में आ गया आपको। और ये जो ड्रमलिन की लेंथ है वो वेरी कर सकती है, एक किलोमीटर भी हो सकती है भैया, इसकी जो हाइट है वो थर्टी मीटर तक भी हो सकती है। इसका जो एक एंड होता है, जो शुरुआत वाला एंड होता है उसे उसे स्टोस कहते हैं, और जो एंड वाला होता है उसे टेल कहते हैं। ठीक है, और ड्रमलिन की जो you know, अ, ड्रा-, अ, जो इसका स्लोप होता है, इसकी जो डायरेक्शन होती है वो हमेशा ग्लेशियर के साथ साथ ही होती है। तो इसके डायरेक्शन से आप ग्लेशियर के डायरेक्शन का पता लगा सकते हो। अगर आपके ड्रमलिन्स इस तरह से बने हुए हैं, इसका मतलब आपके ग्लेशियर की डायरेक्शन भी ये है, और अगर वो इस तरह से बने हुए हैं तो मतलब ग्लेशियर की डायरेक्शन ये है। तो क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग अपने आप को एडजस्ट करते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया हमारा ग्लेशियर। आगे हम लोग करने वाले हैं वेव्स एंड करंट्स, ठीक है, वेव्स एंड करंट्स। तो ये भी दो हमारे, अ, एक्सोजेनिक फोर्सेस वाले, अ, एजेंट थे। तो हम लोगों ने देखे विंड, विंड के बारे में अभी पढ़ा नहीं है, विंड थोड़ी देर में देखेंगे। तो हमारा हो गया ग्राउंड वाटर हो गया, हमारा जो है वो ग्लेशियर हो गया, ठीक है। तो अब करेंगे हम लोग वेव्स के बारे में। चलिए, now let's talk about the landforms which are made by waves and currents. हालांकि हमारे NCERT में करंट्स के बारे में कुछ भी नहीं बताया, क्योंकि करंट्स का मोर और लेस आपके लैंडफॉर्म पे बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं होता है। अगर हम लोग क्लाइमेट के हिसाब से देखें फिर काफी ज्यादा फर्क होता है, लेकिन क्लाइमेट की हम यहाँ पे बात कर ही नहीं रहे हैं, वो हम लोग क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ेंगे कि करंट्स का लोकल, अ, क्लाइमेट के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है। लेकिन NCERT में क्योंकि हमारा वेव्स के बारे में ही बताया गया है, तो ज्यादातर हमारा फोकस भी मेन्स के ऊपर ही रह-, अ, वेव्स के ऊपर ही रहने वाला है। तो कहता है पहली लाइन में, the coastal processes are the most dynamic and hence most destructive. Dynamic का मतलब होता है जो चीजें बहुत जल्दी चेंज होती रहती हैं, और क्योंकि वो चेंज होती रहती हैं तो इसीलिए काफी डिस्ट्रक्टिव भी होती हैं। अल्फ्रेड वेगनर को याद करो, जिसने जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी दी थी, उसने कहा था कि ये कॉन्टिनेंट्स इसलिए ड्रिफ्ट हो रहे हैं क्योंकि टाइड्स इनके ऊपर बहुत ज्यादा इंपैक्ट डाल रही है। इसका मतलब उनको भी पता था कि जो ये आपके कोस्टल एरिया में जो डायनेमिक मूवमेंट होती है उसका काफी ज्यादा फर्क पड़ता है, उसके बारे में ही ये बात कर रहा है। देखिए अब कहता है कि देखिए यहाँ पे कुछ डिपोजिशनल, अ, फीचर्स होते हैं और यहाँ पे कुछ इरोजनल फीचर्स भी होते हैं। कौन-कौन से होते हैं वही हम थोड़ा सा देखेंगे। ये इस चीज को आप कंप्लीटली छोड़ सकते हो क्योंकि यही सेम चीज इसने आगे भी रिपीट कर रखी है, तो ये पॉइंट जो है इसमें काफी रिपीटेड है, तो इसको हम लोग यहाँ पे छोड़ देंगे। तो हमारे जो कोस्ट होती हैं दोस्तों, यहाँ पे जो वेव्स हैं वो अलग अलग तरीके से एक्शंस करती हैं। बेसिकली हमारे यहाँ पे दो तरह की कोस्ट पाई जाती हैं। पहली जो कोस्ट हमारे पास होती है उसको बोलते हैं हाई रॉकी कोस्ट, मतलब कोस्टल एरिया में आपको माउंटेन्स देखने को मिलेंगी, आपको रॉक्स देखने को मिलेंगी। जैसा कि आपको इंडिया में अगर हम लोग बात करें तो वेस्टर्न घाट्स पे आपको देखने को मिलता है। वेस्टर्न घाट में भी स्पेशली जो महाराष्ट्र और जो गोवा वाला रीजन है ना, मालाबार वाले जो कोस्ट की बात कर रहा हूं, वो काफी ज्यादा रॉकी है। लेकिन जब आप ईस्टर्न घाट्स की तरफ जाते हो तो वहां पे आपको जो कोस्टल एरिया है ना काफी स्मूथ देखने को मिलता है, जिसे हम लोग कोस्टल प्लेन की बात भी करते हैं। तो कोस्टल प्लेन में हमारा जो ईस्टर्न कोस्टल प्लेन होते हैं वो काफ़ी वाइड होते हैं और जो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन होते हैं इंडिया के वेस्ट कोस्ट पे वो काफ़ी नैरो होते हैं। तो जो दूसरे हमारे होते हैं they are your low level and the gently sloping sedimentary coast. तो यहाँ पे आपको को-, अ, जो है कोस्टल प्लेन्स मिलते हैं। यहाँ पे इसने थोड़ा सा ये गलत बता रखा है कि जो हाई रॉकी रॉक्स होती हैं बेसिकली आपका एमर्ज होती हैं और जो सेडिमेंट्री वाली होती है ये बेसिकली आपकी सबमर्ज रॉक होती हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पे इसने गलती कर दी है, तो इसको थोड़ा सा आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि हाई रॉकी कोस्ट कौन सी होती हैं। अगर आप किसी कोस्टल एरिया से बिलोंग करते हो और आपने किसी ने कभी, अ, कोस्टल एरिया को विजिट किया है तो आपको पता चल गया होगा कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। अ, कई बार कोस्ट में जो है आपको बिल्कुल ग्राउंड टाइप का नजर आता है, वहां पे सेडिमेंट्स नजर आते हैं, एकदम प्लेन टाइप का एरिया नजर आता है। कई बार आपको हा-, रॉकी रॉक्स नजर आती हैं। तो जो हाई रॉकी कोस्ट होती हैं इसे ये एमर्जेंट कोस्ट कहते हैं। एमर्जेंट कोस्ट का मतलब ये है कि यहाँ पे आपकी जो लैंड होती है, जो कॉन्टिनेंट होता है, वो समंदर से ऊपर की उप-, तरफ जो है उठा हुआ होता है। अब इसके दो रीजन हो सकते हैं। पहला रीजन तो ये हो सकता है कि या तो आपके ओशन का जो वाटर लेवल है वो डिप हो गया हो, जैसे मान लो अगर हम इसकी बात करें, ठीक है, तो अभी जो है आपके ओशन का लेवल यहां तक है और यहां पे जो है आपको रॉक्स देखने को मिलती हैं। तो ये जो रॉक्स जो है दोस्तों दो तरीके से देखने को मिल सकती हैं, या तो आपके कॉन्टिनेंट का अपलिफ्ट हो गया हो और यहां वाला ये वाला जो पार्ट था ये ऊपर की तरफ आ गया होगा, या फिर आपके जो ओशियन का लेवल जो है वो नीचे चला गया होगा और जो यहाँ पे रॉक्स हैं वो एक्सपोज हो गई होंगी। तो एमर्जेंट कोस्ट में एक्चुअली ये दो चीजें होती हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको हैंगिंग वैलीज वाला कॉन्सेप्ट आपको मैंने बताया था, और हैंगिंग वैली के साथ जो है फियोर्ड वाला कॉन्सेप्ट भी आपको बताया था, है ना। जब समंदर का वाटर वैली के अंदर घुस जाता है तो फियोर्ड्स बनते हैं। तो हाई रो की जो, अ, कोस्ट होती है वहां पे आपको फियोर्ड्स भी देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पे वेव कट प्लेटफॉर्म होता है, यहाँ पे कुछ इसने, हाँ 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 ठीक है, हाँ तो देखिए यहाँ पे मैं आपको ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाऊंगा क्योंकि यही सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे भी करने वाले हैं, तो हल्का फुल्का बता देता हूँ। तो यहाँ पे कौन-कौन से फीचर आपको देखने को मिलते हैं हाई रॉकी वाले में आपको यहाँ पे वेव कट कट प्लेटफॉर्म मिलेगा। वेव कट प्लेटफॉर्म क्या होता है थोड़ी देर में बताऊंगा इस वाले पोर्शन में यहाँ पे। उसके अलावा आपको और यहाँ पे और भी कई सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। आपको यहाँ पे बैरियर बार देखने को मिलता है, लगून देखने को मिलता है, स्पिट देखने को मिलता है। ये होता क्या है ये हम लोग इस वाले पार्ट में करेंगे, तो यहाँ करने का कोई फायदा है नहीं। दूसरा होता है हमारी जो सबमर्जेंस कोस्ट होती है, यानी कि लो सेडिमेंट्री कोस्ट होती है, जिसके बारे में अभी आपको मैंने बताया कि जो इंडिया की ईस्ट कोस्ट होती है बेसिकली, यहाँ पे भी आपको लगून देखने को मिलेंगे, टाइडल क्रीक देखने को मिलेंगे, lagoon, bars, barrier, spits etcetera etcetera. तो बेसिकली वो फीचर आपको वहां पे भी देखने को मिलते हैं। एक एक फीचर के बारे में अगर आपको जानना है तो आप सिर्फ एक मिनट का वेट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम लोग उसको करने वाले हैं। So let's talk about the erosional features first. तो NCERT में इन्होंने खासकर सिक्स्थ और सेवन्थ चैप्टर में ऐसा कई बार कर रखा है कि वही चीज़ बार बार रिपीट इन्होंने कर रखी है। आ, तो थोड़ा सा मुझे यहाँ पे आ, गलत लगता है, इसका नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप कम स्पेस लीजिए, ज़्यादा स्पेस लेती है नहीं तो चीज़ें। चलिए बात करते हैं इरोजनल Landforms के बारे में कि वेव्स किस तरह से कौन-कौन सी चीजें बनाती है। तो पहले हम लोग देखेंगे क्लिफ, फिर देखेंगे टेरेस, केव्स और स्टैक्स। ठीक है, एक बार आपको डायग्राम से समझा देता हूं, फिर NCERT के ऊपर आते हैं, क्योंकि एक बार यहां से कर लेंगे तो हमारे लिए थोड़ा ज्यादा इजी रहेगा। हाँ जी, ये रहा, देखिए यहां से जो है आपकी वेव्स आती हैं और वेव्स जो है वो लगातार, टाइड तो आपको पता ही है, हाई टाइड आती है, लो टाइड आती है, वेव्स आती हैं। ये वेव्स जो है ये लगातार, अब ये जो माउंटेन है ना पहले यहां तक हुआ करती थी, पूरी यहां तक हुआ करती थी इस तरह से, लेकिन धीरे धीरे इन वेव्स ने क्या किया, ये जो आपकी, अ, रॉक्स थी इनको तोड़ना शुरू किया, और जब धीरे धीरे तोड़ना शुरू किया तो ये पीछे की तरफ हटने लगे, और क्योंकि ये लग, एकदम से रॉक के ऊपर फोर्स डाल रही हैं, इसीलिए यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है, इसे कहते हैं क्लिफ। क्लिफ का मतलब होता है कि एकदम वर्टिकली, ये आपके यहाँ पे वेव्स होती हैं और एकदम वर्टिकल जो है वो इस तरह से वॉल होती है, vertical wall, this is called your cliff. ठीक है, तो क्लिफ से कई लोग जंप करके सुसाइड भी कर लेते हैं। खैर, ये होती है क्लिफ। अब क्लिफ के पास जो है आपको एक इस तरह का थोड़ा सा रेज्ड प्लेटफॉर्म भी देखने को मिलता है, जो थोड़ा सा आपके सी वाटर लेवल से ऊपर की तरफ होता है ना, दिख रहा होगा आपको मेरे ख्याल से सभी को। ये जो होता है ना इसे कहते हैं टेरेस। क्या कहते हैं? टेरेस। और यहां से हमारी जो है वेव्स आती हैं, धीरे धीरे ये वेव्स इस टेरेस को भी कंप्लीटली खत्म कर देंगी। धीरे धीरे आपका जो ये क्लिफ है ये भी बैकवर्ड होने लगेगा। बैकवर्ड तो होगा ही ना, क्योंकि लगातार वेव्स तो आ ही रही हैं भैया। आप ये सोच के देखिए, एक बार जब ये टेरेस खत्म हो गया तो ये वेव्स क्या करेंगे, यहाँ पे टकराएंगी, फिर धीरे धीरे बैकवर्ड जो है इसको डिस्ट्रॉय करती रहेंगी और ये कंप्लीटली एक दिन डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो ये होता है आपका क्लिफ। देखिए यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये हमारा क्लिफ है, ठीक है, और ये हमारा जो है ये इधर टेरेस आपको देखने को मिलता है, और ये बहुत सारे सेडिमेंट्स यहाँ पे इकट्ठा हो जाते हैं ना, ये देख सकते हो क्लिफ है यहाँ पे, ये इरोजनल पॉइंट है, वो सारी सारी चीजें हैं, कुछ खास नहीं है इसमें, बस इतना ही है, थोड़ा डायग्राम से आपको समझ में आ गया होगा। Now let's talk about the cliff. ये वही बात बोल रहा है कि ये जो एक इरोजनल फीचर होता है, sea cliffs are very steep, है ना, देखा भी हम लोगों ने डायग्राम में, it is very steep. At the foot of the such cliff there may be flat और द जेंटली स्लोपिंग प्लेटफॉर्म्स, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, वेव कट टेरेस कहते हैं। तो आपकी जो क्लिफ होती है उसके बॉटम में एक जेंटली स्लोपिंग प्लेटफॉर्म होता है, जो भी हमने डायग्राम में देखा था, which is called your wave cut terrace. ठीक है, वेव कट टेरेस। अब देखिए होता क्या है, ये जो वेव्स होती है ना, ये हमारे क्लिफ को या रॉक को लगातार फोर्स करती रहती हैं, उसको तोड़ती रहती हैं। अब धीरे धीरे एकदम तोड़ने से क्या होता है भैया, तोड़ने से जो है वहां पे केव्स बन जाती हैं। क्या बन जाती हैं? केव्स। दिखा देता हूं डायग्राम में। हम्म, हाँ यहीं पे देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसी। हाँ ये देख सकते हो, देखिए आई होप आपको नजर आ रहा होगा। तो जैसे ये हमारी रॉक थी, है ना, इधर ये रॉक आपको नजर आ रही है, तो इस रॉक के अंदर अगर कहीं पे उसको कमजोर पार्ट मिलता है, ठीक है, जहां पे थोड़ी सी वीक होती है या फिर वहां पे कहीं ऐसी मिनरल्स होते हैं जो वाटर के अंदर सोल्यूबल होते हैं, तो इससे होता क्या है, यहाँ पे देखिए ये रही आपकी केव, तो धीरे धीरे जो वेव है ना उसको तोड़ने लगती है और वो वहां पे गड्ढा सा बना देती है और धीरे धीरे वो डीप होता रहता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, केव कहते हैं। तो छोटी सी केव बन जाती है, इस तरह से केव बन जाती है, ठीक है। अब केव तो बन गया, अब वो केव जो है इस रॉक के आर पार भी हो सकती है। एक केव जो है इस साइड से बन रही है, दूसरी केव दूसरी साइड से बन रही है, फाइनली वो आपस में मिल जाएंगी, इसे कहते हैं आर्क, ठीक है। तो ये जो है एक इस तरह से आर्क बन जाती है। तो आप यहां से आराम से बोटिंग बोट लेके जा सकते हो और इस पार यहां से आराम से निकल सकते हो। This is called arc. धीरे धीरे क्या होता है, ये आर्क का जो ऊपर रूफ होता है ये कोलैप्स हो जाता है, क्योंकि ग्रेविटी की वजह से या फिर धीरे धीरे वो वीक होता रहता है ना, कोलैप्स हो जाता है। तो कोलैप्स होने से ये बच जाता है। यहाँ पे पहले आर्क थी, रूफ जो है कोलैप्स हो गया तो ये बच गया, जिसे कहते हैं स्टैक कहते हैं, स्टैक, ठीक है। बस यही चीज जो इसने बता रखे थे कि डायग्राम इसमें ऐसा सच नहीं दिया था, हम लोग सिर्फ अपने हिसाब से कर लेते हैं। तो आई होप अभी आपको वेव का, अ, टेरेस समझ में आ गया होगा, आपको केव समझ में आ गई होगी। और जब केव का रूफ कोलैप्स हो जाता है तो रेमिनेंट बच जाते हैं, उसे हम लोग सी स्टैक कहते हैं, ठीक है। और धीरे धीरे ये स्टैक भी पूरी तरह से डिसअपियर हो जाता है। छोटा सा पॉइंट था, इसमें कुछ खास है नहीं। जैसे ये कोई हमारी रॉक है, यहाँ से वेव्स आ रही हैं, तो धीरे धीरे यहाँ पे केव्स बननी शुरू हो जाती हैं। अब एक केव जो है इस तरफ बनेगी, एक केव जो है इसके पीछे वाली तरफ बनेगी, तो धीरे धीरे फिर आर्क का रूप ले लेती है, आर्क। अब ये जब आर्क का ऊपर वाला पार्ट कोलैप्स हो जाता है तो ये स्टैक बन जाता है ना। सिंपल सिंपल सी चीजें हैं, कोई ज्यादा इसमें है नहीं करने लायक। Now let's talk about the depositional landforms. तो सबसे पहले बात करेंगे बीच एंड ड्यून्स के बारे में बात करेंगे। बीच जो है ना वो एक डिपोजिशनल फीचर होता है। कई लोगों को ऐसा लगता है कि वो इरोजनल फीचर है और जो आपकी वेव्स होती हैं वो इरोड, इरोड करते रहते हैं मटेरियल को, लेकिन नहीं, वो एक डिपोजिशनल फीचर है। तो, तो आपकी जो देखिए होता क्या है यहाँ पे, देखिए वही आपको दिखा देता हूँ एक बार। हाँ, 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 देखिए इसकी बजाय ये देख लेते हैं, ठीक है। देखिए वैसे यहाँ पे बीच नहीं है, लेकिन सिर्फ मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ। जैसे यहाँ पे ये बीच है, ठीक है। तो होता क्या है, जो आपकी लैंड होती है इस तरफ से, इस तरफ से, ठीक है, पीछे वाली साइड से या तो कोई रिवर आ रही होती है, या फिर वहां पे जो है, अ, रेनफॉल होता है तो वहां पे वाटर आता है, शीट इरोजन होता है, या फिर वहां पे, अ, यू नो, अ, जो है विंड चल रही होती है तो वो क्या करती हैं, बहुत सारे सेडिमेंट जो है वो यहाँ पे आके डिपॉजिट कर देती हैं, जिसकी वजह से डिपोजिशनल फीचर आपका बनता है। कई बार ऐसा होता है कि हल्का फुल्का जो वेव्स होती हैं वो सेडिमेंट्स कुछ लेके आती हैं जो यहाँ से इरोजन करती हैं और यहाँ पे जाके उसको डिपॉजिट कर देती हैं। So this is called your beach area, है ना। तो this is called your beach area. आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, ये जो है आपका इधर लैंड है और ये जो आपको यहाँ पे नजर आ रहा है भैया <clears throat> ये है आपका बीच, ठीक है। तो कुछ मिट्टी विट्टी सेडिमेंट जो है लैंड की तरफ से आते हैं, वो यहाँ से बीच बना देते हैं, ठीक है। So beach is a depositional feature, beaches are the temporary features, ठीक है, ये आपने याद रखना है। उसके अलावा कहता है कि beach, beaches called shingle beaches contain excessively small pebbles and the cobbles. देखिए मोस्टली आपने देखा होगा कि जो आपके बीच होते हैं वो सैंड डोमिनेट करता है वहां पे, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। कई बार बीच वगैरह के ऊपर आपको हल्की फुल्की पेबल्स वगैरह भी नजर आते होंगे, है ना, इस तरह के। अगर आपने कभी गए होंगे, देखिए इस तरह का आपको नजर आता होगा, ये भी बीच होता है, ठीक है। इसे हम लोग शिंगल बीच कहते हैं, शिंगल, सिंगल नहीं शिंगल, ठीक है, एस एच I N G है यहाँ पे, तो इसको शिंगल बीच कहते हैं। Now let's talk about the bars. Bars, barriers और स्पिट्स क्या होता है, थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ एक बार डायग्राम में, फिर यहीं से आगे कर लेंगे, ठीक है। बार का मतलब होता है बैरियर, है ना, जब कोई चीज किसी को रोकती है उसे हम लोग बैरियर कहते हैं। तो होता क्या है कि जो आपकी वेव्स होती हैं, जो इरोडेड मटेरियल होता है आपका कोस्टल एरिया से, उसको जाके जो है डिपॉजिट कर देती है ना। डिपॉजिट करने के बाद अब वो कहाँ डिपॉजिट करती है, वो उसको ऑफशोर डिपॉजिट करती है, पानी के अंदर डिपॉजिट करती है। और धीरे धीरे जब उसको डिपॉजिट करती रहती है तो वहां पे एक प्लेटफॉर्म सा बन जाता है, और वो प्लेटफॉर्म आपके कोस्ट के पैरेलल होता है, जैसे ये रहा, है ना, ये प्लेटफॉर्म आप देख सकते हो। तो धीरे धीरे वो इस तरह से जमा होने लगता है आपकी कोस्ट के पास में, जिसे हम लोग बार कहते हैं। ये बार जब थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो इसे बैरियर बार कहते हैं, ठीक है, बैरियर बार भी कह सकते हो, कुछ लोग इसको बैरियर आइलैंड भी बोल सकते हैं। ये जब बार का जो है एक हिस्सा आपकी बे के अंदर घुस जाता है तो इसे सैंड स्पिट कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, सैंड स्पिट। और धीरे धीरे क्या होता है, ये जो बैरियर बार होता है ये आपके जो बे के अंदर जाने वाला रास्ता होता है इसको कंप्लीटली ब्लॉक कर देता है। तो ये जब कंप्लीटली इसको ब्लॉक कर देता है तो यहाँ पे लगून बनता है। Lagoon is nothing but a lake, है ना, एक वाटर बॉडी होती है जिसका रास्ता बंद कर दिया गया है बाय द बार्स, ठीक है। तो यही कुछ थोड़े छोटे फीचर्स थे यहाँ पे, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। डायग्राम देने देखने से आपको समझ में आएगा, ठीक है। आई होप जो है ये थोड़ा सा दिख गया होगा आपको, खैर ठीक है। तो bar spits and all that, तो कहता है कि जो बार होते हैं भैया ऑफशोर जोन में होते हैं, ऑफशोर बार इसको बोलते हैं। ऑफशोर, शोर का मतलब होता है शोर लाइन, आपका जो कोस्टल एरिया होता है। ऑफ मतलब उससे थोड़ा सा दूर, तो समंदर से जो आपकी कोस्ट लाइन होती है समंदर की तरफ थोड़ा सा दूर जाके एक बार बनता है जिसे बैरियर बार भी कहा जाता है। वो बैरियर बार की जब एक ब्रांच आपकी बे की तरफ आने लगती है तो उसे हम लोग स्पिट कहते हैं, जैसा कि हमने डायग्राम में भी देखा था, है ना, स्पिट कहते हैं।
अब बस यही है, और इसके बारे में कोई लगून के बारे में बता रखा है। तो these are the depositional and the erosional features by the waves. Now let's talk about the last agent which is our wind. तो wind, ground water, underground water, glacier, ठीक है, वेव्स, ये हमारा हो गया, बच गया हमारा सिर्फ और सिर्फ विंड। तो सभी एजेंट में विंड वाला बच गया, इसको भी एक बार देख लेते हैं। विंड बेसिकली वैसे तो हर जगह विंड चलती है, लेकिन जो विंड के कारण जो Landforms बनते हैं वो ज्यादातर आपके डेजर्ट एरिया में ही डोमिनेट करते हैं, क्योंकि डेजर्ट एरिया में टेम्परेचर होता है काफी ज्यादा, और जब टेम्परेचर ज्यादा होता है तो एयर जो है वो राइज करती है, और जब एयर राइज करती है तो वहां पे डिस्ट्रक्शन क्रिएट करती है, डिस्टर्बेंस क्रिएट करती है, कभी वो स्टॉर्म्स की फॉर्म में, कभी वर्ल्ड विंड की फॉर्म में, एडीज, अपड्राफ्ट, डाउनड्राफ्ट। तो ये सारे के सारे एक्चुअली टर्बुलेंस होती है, डिस्टर्बेंस होती है, uh, which is created by the rising air. And why is, uh, your air is rising? Because your surface is very very hot. Desert area की बात हम लोग कर रहे हैं तो स्टॉर्म विंड भी आती है भैया, तूफान भी चलते हैं वहां पे, ये तो सारी सारी चीजें हो गई। तो बेसिकली आपको ये समझना है कि भैया जो डेजर्ट एरिया में है यहाँ पे विंड डोमिनेट करती है, ठीक है। जो ह्यूमिड रीजन्स होते हैं वहां पे आपका, अ, रिवर्स डोमिनेट करती हैं। तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग एजेंट डोमिनेट करते हैं। कोस्टल एरिया में आपकी वेव्स डोमिनेट करती हैं। चलिए आगे बात करता है कि विंड जो है वो कौन-कौन से तरीके से डिस्ट्रक्शन क्रिएट करती है। जैसे डिफ्लेशन होता है। डिफ्लेशन का मतलब क्या होता है? देखिए जब विंड चल रही होती है ना, तो अपने रास्ते में जो भी मिट्टी, पत्थर, सैंड वगैरह आती है वो उसको वहां से उठा के ले जाती है, उसको ट्रांसपोर्ट कर देती है, इसी को कहते हैं डिफ्लेशन। तो एक जगह की सैंड, मिट्टी विट्टी उड़ के जो है कहीं और चली जाती है, तो जिस जगह से वो गई है वहां पे क्या हुआ, डिफ्लेशन हुआ। और जहां पे जाके वो डिपॉजिट होगी वहां पे डिपो, डिपो, डिपोजिशन होता है ना, एज सिंपल एज दैट। तो डिफ्लेशन इंक्लूड्स लिफ्टिंग, पहले उसको उठाएगा और फिर उसको वो रिमूव करेगा, किसको, डस्ट पार्टिकल या स्मॉल पार्टिकल्स को, और ट्रांसपोर्टेशन कर देता है, ठीक है। अब्रेजन भी होता है, अब्रेजन को ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, जब छोटे-छोटे स्मॉल पार्टिकल्स आपस में टकराते हैं तो वो और ज्यादा छोटे हो जाते हैं, जिसे हम लोग अब्रेजन कहते हैं। ये पिछले चैप्टर में भी आपको करवाया था, ठीक है। चलिए, तो इट इज, और आपकी विंड का जो है, अब ये जो सैंड है, अब विंड मान लो बहुत स्पीड में विंड चल रही है और इस विंड के अंदर काफी ज्यादा सैंड है बाई चांस। अब आपको ये पता है कि E is equal to M C square. अब वहां पे जब स्पीड ज्यादा होगी तो डेफिनेटली उसके अंदर एनर्जी ज्यादा होगी, और जब एनर्जी ज्यादा होगी तो वो फर्दर इरोजन भी ज्यादा करेगा, है ना। तो उसके बारे में ही बता रखा है इसने, जिसे कहते हैं शीयर फोर्स, ठीक है। और ये सैंड ब्लास्टिंग जैसा होता है, बेसिकली सैंड ब्लास्ट कर देते हैं हम लोग। मतलब सैंड ब्लास्ट का मतलब ये होता है कि जब सैंड को आप किसी हाई प्रेशर पे किसी चीज के ऊपर डालते हो तो वो चीज टूट जाती है। रॉक्स वगैरह को तोड़ने में सैंड ब्लास्टिंग का यूज किया जाता है।
ठीक है, चलिए now let's talk about the features. ये तो इसने अब देखिए जनरली हमें ऐसा लगता है कि जो डेजर्ट एरिया में जो फीचर्स पाए जाते हैं वो सिर्फ वहाँ पे लैंड ही, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ विंड की वजह से पाए जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ फीचर्स डेजर्ट एरिया में वाटर की वजह से भी होते हैं, रिवर की वजह से नहीं, शीट इरोजन की वजह से होते हैं। शीट इरोजन यू नो कि जब बहुत ज्यादा पानी बहता है बड़े एरिया में। अब आप बोलोगे सर ऐसा कैसे पॉसिबल है, वहां पे तो पानी होता ही नहीं है। देखिए डेजर्ट एरिया मोस्टली ड्राई होता है, लेकिन कभी-कभी मानसून के टाइम पे या रेनी सीजन में वहां पे टोरेंशियल रेनफॉल होता है। और दोस्तों टोरेंशियल रेनफॉल का मतलब ये होता है कि जो बहुत छोटे पीरियड के लिए होता है लेकिन बहुत भारी होता है। तो जब इतना ज्यादा पानी अचानक से वहां पे आ जाएगा तो आउटर सरफेस का क्या होगा, और डेजर्ट एरिया पहले ही वहां की सोइल जो है बहुत कमजोर है, तो वो उसको बह के ले जाता है वहां से, ठीक है। तो शीट इरोजन भी एक काफी मिलता है आपको डेजर्ट एरिया में, स्पेशली तब होता है जब वहां पे मानसून सीजन होता है। तो राजस्थान के जैसे एग्जांपल लेते हैं तो राजस्थान में मोर और लेस वहां पे रेनफॉल होता नहीं, लेकिन मानसून के टाइम पे कभी-कभी जब रेनफॉल होता है तो कम समय में काफी ज्यादा रेनफॉल होता है, जिसकी वजह से वहां पे शीट इरोजन हो जाता है, which is called sheet wash also, ठीक है। अब बात करते हैं कि विंड की वजह से इरोजनल फीचर्स कौन-कौन से बनते हैं। इरोजनल फीचर देखिए, जब आप क्या होता है, जब आप डेजर्ट एरिया में जाते हो और डेजर्ट एरिया में आपको जो माउंटेन्स वगैरह मिलती हैं, माउंटेन के कभी बॉटम पे देखना, माउंटेन्स का जो बॉटम होता है वो काफी स्मूथ होता है और उसका एलिवेशन भी बहुत ज्यादा नहीं होता, इसे कहते हैं पेडिमेंट्स। देखिए मेरे पास शायद इसका एक डायग्राम पड़ा था, डायग्राम मेरे पास सब हैं, पिक्चर्स वगैरह रखता हूं मैं अपने पास, ठीक है। देखिए ये इस तरह से, तो इसे कहते हैं पेडिमेंट्स, ठीक है। तो मतलब एक बेसिकली रेज्ड प्लेटफॉर्म होता है और आपकी जो माउंटेन होती है उसके जो बॉटम होता है यहाँ पे हल्का फुल्का इरोजन होता है, विच इज कॉल्ड पेडिमेंट्स, ठीक है, इरोजन की वजह से बनता है, ठीक है। अब होता क्या है, ये जो पेडिमेंट्स वगैरह होते हैं, यहाँ पे जो माउंटेन्स वगैरह होती हैं, over a period of time वो बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो जाती है, उनका साइज बहुत कम रह जाता है, जिसे हम लोग इंसलबर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं? इंसलबर्ग। देखिए दिखाता हूँ आपको डायग्राम, थोड़ा देखते रहोगे ना साथ के साथ तो बात बनती रहेगी, ठीक है। देखिए ये जो आपका यहाँ पे नजर आ रहा है, ये इसके माउंटेन के बॉटम में, ठीक है, ये है आपका पेडिमेंट, ये बॉटम वाला है पेडिमेंट। लेकिन जब ये पेडिमेंट को के ये जो माउंटेन बिल्कुल छोटी सी रह जाती है तो इसे कहते हैं इंसलबर्ग, ठीक है। आइसबर्ग तो आपने सुना होगा, तो इसी तरह से इंसलबर्ग भी है, तो वही है बस। कहता है this is how the high relief in desert area are reduced to low features plain called the pediplains. धीरे धीरे वहां पे पूरा प्लेन एरिया हो जाता है, आपकी डिस्ट्रॉय हो जाती है इंसलबर्ग भी पूरी। उस प्लेन को कहते हैं पैडी प्लेन। पैडी प्लेन का मतलब होता है ऑलमोस्ट प्लेन, ठीक है। तो प्लेन एरिया, तो डेजर्ट एरिया में आपने देखा ही होगा, जैसे यहाँ पे आप ये देख सकते हो, ये पूरा पैडी, ये देख सकते हो, ये आपका जो है पैडी प्लेन है, ये आपका पैडी प्लेन है, इस तरह से भी है ना, तो वही है। फिर आती है बात पलाया की। अब देखिए प्लाया क्या होता है? प्लाया बेसिकली एक वैसे आपको समझा देता हूँ, जैसे डेजर्ट एरिया में क्या होता है, वहां पे फ्लैट सरफेस है कोई, लेकिन मान के चलो कि उस फ्लैट सरफेस के दो तीन चारों तरफ अगर छोटी छोटी माउंटेन है या बड़ी माउंटेन भी हो सकती हैं, तो होगा क्या, उन माउंटेन से जो मटेरियल इरोजन हुआ है वो वो मटेरियल जो है वहां बीच में जाके डिपॉजिट हो जाता है। और कभी-कभी जब बारिश वारिश होती है तो पानी वानी वहां पे जाके जमा हो जाता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, पलाया कहते हैं। पलाया का डायग्राम आपको दिखा देता हूं। देखिए ये रहा पलाया, ठीक है, ये रहा पलाया। तो ऐसे इस तरह माउंटेन है तो यहाँ से कुछ जो सेडिमेंट आते हैं वहाँ पे जमा हो जाते हैं, लेकिन जब बारिश वारिश हो जाती है तो यहाँ पे पानी जमा हो जाता है, विच इज कॉल्ड पलाया। पलाया का मतलब यहाँ पे जो वाटर होता है, पहली बात तो वो कैसा होगा, सोल्टी वाटर होगा, है ना। देखिए यहाँ पे ये है, इस तरह भी माउंटेन है, इस तरह भी माउंटेन है, तो बीच में ये जो आपको यहाँ पे नजर आ रहा है ये आपका पलाया है, ठीक है। यहाँ पे ये आप देख सकते हो, दिस इज योर पलाया। तो basically it's like a very low lying area जहां पे कभी-कभी वाटर आ जाता है, विच इज कॉल्ड पलाया। और ये यहाँ पे सैंड मिल, सोल्ट मिलता है आपको, है ना, क्योंकि होता क्या है, जैसे यहाँ पे वाटर है और वाटर तो धीरे-धीरे इवेपोरेट हो जाएगा एक दिन के, है ना, पीछे क्या बचेगा, सोल्ट बचता है आपका, ठीक है। तो दिस इज योर पलाया, तो उसके बारे में ही बात कर रहा है ये। और देखो low, low plain forms the centre of the basin, उस बेसिन में जो है वो पानी वानी इकट्ठा हो जाता है, लेक्स टाइप की क्रिएट हो जाती है, विच इज कॉल्ड पलाया, ठीक है। और चलिए, which is called alkali flat. Alkali flat का मतलब वही है कि जब वाटर इवेपोरेट हो जाता है तो नीचे सोल्ट वहां पे इकट्ठा हो जाता है, that is why it is called alkali flats, ठीक है। डिफ्लेशन होलोज एंड केव्स क्या होती हैं, देखिए लगातार जब विंड, विंड आपकी चल रही होती है बहुत हाई एक्सेलरेशन के साथ, स्पीड के साथ, तो आपकी जो रॉक्स होती हैं उनके अंदर उनको तोड़ने लगता है, तो किसी खास जगह से उसको अगर वो तोड़ देता है तो वहां पे केव्स टाइप की बन जाती हैं, ठीक है। These are called the caves और द होलो और द डिफ्लेशन होलो, ठीक है। ये देखिए ये यहाँ पे जो है केव क्रिएट हो गई, लेकिन ये तो केव तो बाद में आई ना, पहले तो थोड़ा बहुत छोटा होल होगा, धीरे धीरे इसका साइज इंक्रीज होता रहा होगा और ये बाद में जो है वो केव बन जाती है, है ना। छोटी छोटी केव आपको देखने को मिलती है वहां पे, तो वो ये इसने पूरा बताया हुआ है। Now what is this mushroom table and the pedestal rocks. Mushroom देखा होगा नहीं, मशरूम की शेप ऐसी होती है ना, आपने कभी खाया भी होगा खरीद के मार्केट से, तो this is called mushroom shape. अब होता क्या है, मान लो आ, ये जो है आपकी कोई माउंटेन है, अब इस, अब होता क्या है, डेजर्ट में विंड कहाँ से चलती है, बॉटम पे चलेगी ना, तो ऊपर तो विंड की डेंसिटी कम हो जाती है, तो क्योंकि बॉटम पे विंड सबसे ज्यादा इंपैक्ट होता है, क्योंकि बॉटम पे विंड जो है डेंस होती है, जिसकी वजह से बॉटम के ऊपर जो है ज्यादा इरोजन होता है as compare to the top. तो धीरे धीरे इसका जो बॉटम है वो इरोड होने लगता है और आपकी जो है वो मशरूम टाइप की माउंटेन शेप बन जाती है, जिसे हम लोग जो है मशरूम, अ, हिल्स भी कहते हैं, ठीक है। देखिए दिखा देता हूँ आपको डायग्राम, ये देखो, ठीक है, मशरूम टाइप की हिल्स आपकी ये बन जाती हैं, क्योंकि नीचे इरोजन ज़्यादा होता है, ऊपर इरोजन कम होता है, तो इसे कहते हैं मशरूम। ठीक है, ये भी आपको देखने को मिलेंगी इस तरह से, जिसे हम लोग टेबल कहते हैं। ठीक है, क्योंकि आपकी जो जनरली माउंटेन होती है, अब यहाँ वो जनरली उन जगह पे होती है जहाँ पे आपकी जो विंड्स हैं वो चारों तरफ से चलती हैं और कांस्टेंट चलती हैं, जिसकी वजह से वो चारों तरफ से इरोजन होता है उसका, और ये टेबल टाइप का स्ट्रक्चर आपका बन जाता है in in between the desert. ठीक है, that is that is about it. Now what is the depositional features? Wind की वजह से जो है कौन कौन से डिपोजिशनल फीचर्स बनते हैं, लेट्स टॉक अबाउट दैट. पहला होता है हमारा सैंड ड्यून्स। देखिए सैंड ड्यून्स आपने कभी फिल्मों वगैरह में देखा होगा, अगर आपने रियल में नहीं देखा होगा, अगर आपने कभी जैसलमेर वगैरह की उस तरफ यात्रा की होगी तो आपने फिर वहाँ पे एक्चुअल में भी देखा होगा, है ना। सैंड ड्यून्स तो आपको पता ही है, जिसे हम लोग रेत के टीले कहते हैं बेसिकली, है ना। देखिए इस तरह के रेत के टीले होते हैं। तो कई बार बॉलीवुड में जो है वो हीरो यहाँ पे चढ़ के गाना गाता है, इस तरफ से हीरोइन आती है, वो स्लो मोशन में एक दूसरे के पास आते हैं और फिर झगड़ा हो जाता है। तो ये सब आपने देखा होगा। तो होता क्या है, विंड जब एक तरफ से चलती है ये ऐसे, तो सैंड को धकेलती है, ट्रांसपोर्ट करती है और वो इस तरह की शेप बन जाती है, which is called your which are called your sand dunes. अब ये सैंड ड्यून्स जो है कई तरह के होते हैं, जो ये यहाँ पे आपको डायग्राम में दिखा रखा है, इसका नाम है बर्चन्स। ठीक है, याद रहेगा आपका बर्चन्स। ये देखो बर्चन्स। तो बर्चन आपने ये देखना पड़ेगा कि विंड जो है इस तरफ से चल रही होती है और वो इस तरह से बनते हैं, यहाँ से विंड चलती है। ठीक है, कई बार ऐसा होता है जब बर्चन्स जो होते हैं आ, इनकी सिर्फ एक ही साइड होती है, दूसरी साइड होती नहीं है। जब इनकी सिर्फ एक साइड होती है तो उसे उसे जो है क्या कहते हैं, सीफ कहते हैं, एस ई आई एफ। ठीक है, ये इसीलिए होती है क्योंकि यहाँ पे बेसिकली जो विंड की जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट नहीं होती है, तो इसीलिए यहाँ पे सीफ बन जाती हैं। ठीक है, दैट इज दिस. एक हमारे जो है यहाँ पे पैराबोलिक टाइप के भी ड्यून्स होते हैं, तो जिस तरह से विंड चल रही होती है वो इस तरफ बनते हैं पैराबोलिक टाइप के, है ना, और इनकी जो कर्व होता है वो भी ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू बर्चन्स। तो ये आपने थोड़ा ध्यान रखना है कि बर्चन जो है वो विंड के अपोजिट बनते हैं। जो क्रिसेंट बनता है, क्रिसेंट मतलब ऐसे जो तारा टाइप का बनता है, ये चांद बनता है, वो विंड के पैराबोलिक में विंड की साइड में बनता है और बर्चन में विंड के अपोजिट बनता है। ठीक है, this is about your parabolic dunes. तो यहाँ पे भी दिया हुआ है। सीफ का मैंने आपको बता ही दिया, इसका एक विंग होता है, दूसरा विंग होता नहीं है। Now we have the longitudinal dunes as well. ये देखिए यहाँ पे होते हैं लॉन्गिट्यूडनल विंड्स। तो ये आपकी यहाँ पे विंड इस तरह से चल रही होती है। तो आप बोलोगे सर विंड जब इस तरह से चल रही होती है तो यहाँ पे फिर बर्चन क्यों नहीं बनता या फिर यहाँ पे पैराबोलिक क्यों नहीं बनता? उसका देखिए रीजन है। उसका रीजन ये होता है कि जब लैंड, जब सैंड की सप्लाई कम होती है, सैंड जब कम मात्रा में होती है और विंड की डायरेक्शन कांस्टेंट होती है, तो because of the lack of the supply of the sand वहां पे बर्चन्स बनने की बजाय लॉन्गिट्यूडनल ड्यून्स बन जाते हैं।
ठीक है। एक हमारे पास होते हैं ट्रांसवर्स ड्यून्स होते हैं। ट्रांसवर्स ड्यून जो है वो विंड की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होते हैं, ठीक है। ऐसा क्यों होता है? These dunes are form when the wind direction is constant, जब विंड की डायरेक्शन कांस्टेंट होती है, and the source of the sand is in the elongated feature. भैया जिस लैंड को वो ट्रांसपोर्ट करके लेके जा रहा है वो लॉन्गिट्यूडनल, मतलब एक वो लंबाई में है, जिसकी वजह से वो पूरे के पूरे सैंड को इस तरह से धकेलता है, और यहाँ पे बर्चन्स बनने की बजाय ट्रांसवर्स टाइप के, अ, ड्यून्स बन जाते हैं, ठीक है। उसके बारे में बात कर रहा है, मतलब वही बात कर रहा है, जैसे मान लो ये आपका यहाँ पे सैंड डिपॉजिट है और यहाँ से विंड चल रही है इस तरह से कांस्टेंट, और डेफिनेटली वो पूरे के पूरे सैंड को धकेलेगा, थोड़े हिस्से को थोड़ी धकेलेगा। हाँ, अगर थो-, सिर्फ यहाँ पे विंड चल रही होती बीच में फिर तो वो बर्चन बना देता, लेकिन अभी विंड जो है कांस्टेंट चल रही है, तो इसी वजह से पूरे के पूरे इस सैंड की सप्लाई को पीछे धकेल देता है। And this is how we find the transverse type of dunes, ठीक है। तो वही है, इसके बारे में पूरा यहाँ पे बता रखा है। तो यही था आज के इस पूरे पूरे चैप्टर में, सेवन्थ चैप्टर में, जिसमें हम लोगों ने अपने हर एजेंट के बारे में पढ़ा, हम लोगों ने ग्राउंड वाटर यानी कि रिवर के बारे में पढ़ा, हम लोगों ने यहाँ पे, अ, उस, अ, सॉरी ग्राउंड वाटर नहीं, अ, रनिंग वाटर है ना, फिर हम लोगों ने ग्राउंड वाटर के बारे में पढ़ा, जिसमें we have also covered the, uh, karst topography, caves, cliffs, sink holes वगैरह, वो सब हम लोगों ने किया था, है ना। रिवर वाले में हम लोगों ने यंग एज, मैच्योर एज और वो सब हम लोगों ने देखा। डिपोजिशनल फीचर कौन कौन से होते हैं, रि-, अम, ऑक्सबो लेक और वो सारी सारी चीज़ें हम लोगों ने करी। फिर हम लोगों ने यहाँ पे विंड के बारे में किया, अभी अभी यहाँ करके हटे हैं ना, ये ड्यून्स वगैरह वो सब हम लोगों ने कर लिया। फिर हम लोगों ने ग्लेशियर के बारे में किया, वो किर्क हो गया, होन्स हो गया आपका, मोरेन्स है ना, वो सब हम लोगों ने आउटवॉश प्लेन्स वगैरह वो सब हम लोगों ने ग्लेशियर वाले, आ, आ, जो है वो चैप्टर में किया, ठीक है। फिर हमारे पास बच, बच गया था वेव, तो वेव में भी हम लोगों ने डिपोजिशनल फीचर्स और इरोजनल फीचर में देखे, जिसमें हम लोगों ने बीच वगैरह के बारे में पढ़ा, क्लिफ के बारे में पढ़ा, टेरेस के बारे में पढ़ा, तो वो सारे के सारे एजेंट हमारे हो गए। हालाँकि करंट इसने मेंशन किया है, लेकिन करंट के बारे में कोई फीचर इसने नहीं बताया, बिकॉज वो नेग-, मतलब इनसिग्निफिकेंट होते हैं, दैट इज वाई हम उस चीज़ को नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर को हम लोग करते हैं यहीं पे कवर। लेकिन एंड में जाने से पहले अगर किसी बच्चे ने एंड तक क्लास देखी है तो उसको बोलना चाहूँगा कि यहाँ पे इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है रट्टा मारने के लिए, लेकिन एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं कई सालों से, इसीलिए ज़्यादा समय इसको मत देना, ठीक है। कुछ कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें कर सकते हो। कौन सी चीज़ें? एक तो आप जो है रिवर वा-, रिवर वाला पार्ट कर सकते हो, ठीक है, वो आप थोड़ा बहुत देख सकते हो, स्पेशली जो यंग और मैच्योर और वो वाला एज है वो वाला पार्ट आप यहाँ पे कर सकते हो। ज़्यादा तो एक्चुअली आपका वहीं पे वो इंपॉर्टेंट है। ग्लेशियर वाला part I don't think so ये इंपॉर्टेंट है। वेव्स वाले पार्ट भी कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपको करना है तो सिर्फ और सिर्फ आप जो है डिपोजिशनल फीचर कर सकते हो, ठीक है।
विंड वाले में जो है थोड़ा बहुत ड्यून्स वगैरह के बारे में पढ़ सकते हो, अगर पूछना चाहे तो पूछ सकता है। बाकी ग्राउंड वाटर के बारे में कोई ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे नहीं गए हैं। अगर आपको फिर भी पढ़ना है तो स्टैलेगमाइट और स्टैलेक्टाइट वगैरह थोड़ा सा आप वो देख सकते हो, ठीक है। तो यही है इस चैप्टर के बारे में। अगले चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, करेंगे क्लाइमेट के बारे में बात करेंगे, which is going to be very very interesting. चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you very much, all the best, जय हिंद।